हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? बढ़िया, फर्स्ट क्लास चल रहे हैं टेस्ट आपके Math-Chem के। सेवेंटी सेवनटीन टेस्ट है आज और सोलह टेस्ट आप दे चुके हैं अच्छे से, है ना। तो इसमें आपका टॉपिक है डेफिनेट इंटीग्रेशन। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। तो देखो क्या है इसका solution. Question number one, yes, the value of definite integral this. इसका अपने को इंटीग्रेशन करना है। चलो करते हैं। सबसे पहली बात तो अंदर क्या है, e की power x plus one plus e to the power three minus x. तो सबसे पहले एक बात समझ में आती है अपने को, जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है e की पावर x को यदि आप t रख दोगे तो e की पावर x उसका डेरिवेटिव होगा, तो उसको वो क्या बन जाएगा, dt। चलो तो करते हैं शुरू ऐसा कुछ। पहली बात तो इस होल टू the power क्या है, माइनस वन। तो एक काम करो आप e की पावर माइनस एक्स कॉमन लो इसमें से। तो जब e की पावर माइनस एक्स कॉमन लोगे तो क्या बाहर क्या आएगा, e की पावर प्लस एक्स। क्यों? क्योंकि होल टू the power क्या है, माइनस वन। नेक्स्ट अंदर क्या बचेगा, e की पावर यहाँ पे कितना हो जाएगा बोलो, टू एक्स हो जाएगा, ठीक है, plus e cube whole to the power minus one. चलो इसको हटा दें, dx। Limit भी चेंज होगी। आपने क्या पुट किया है, e की पावर x को, e की पावर x को t put किया है आपने, ठीक है। क्या करें अपन, e की पावर x को t put कर दें। तो e की पावर x को t put करेंगे तो क्या हो जाएगा, e की power x into D x क्या बन जाएगा, dt हो जाएगा। तो लिमिट भी चेंज हो जाएगी। लिमिट चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो यहाँ लिमिट क्या थी, लिमिट थी आपकी वन से इनफाइनाइट, ठीक है। चलो तो लिमिट चेंज कर लेते हैं। वन रखोगे तो क्या आएगा, e, infinite पे क्या होगा, इनफाइनाइट। तो लिमिट होगी आपकी e से इनफाइनाइट। और यहाँ पर क्या बन गया, ये तो बन गया dt, ठीक है ना, e की power x into D x. और e की पावर टू एक्स का मतलब क्या हो गया, t square. अब ध्यान से देखो, e की पावर क्या है यहाँ पे प्लस वन और यहाँ पे क्या है e cube. तो आप इसमें से एक e common ले लो। तो जब e common लोगे तो e common नहीं आएगा, क्या कॉमन आएगा, e की पावर माइनस वन, क्योंकि होल टू the power क्या है, माइनस वन। प्लस में क्या बचेगा आप सिर्फ e square. तो ये फॉर्मेट तैयार हो गया आपके पास एक, है ना, कौन सा तैयार हो गया, x square plus a square वाला। बट ये पावर क्या है, माइनस वन है, तो इसको आप डिनोमिनेटर में ले आओ नीचे, ठीक है ना। तो ये क्या बन जाएगा आपका, वन अपॉन ई को बाहर निकाल लो और ये हो गया one upon t square plus e square d t, ठीक है। अब तो आ गया वो समझ में क्या करना है, क्या बन रहा है ये, one upon a tan inverse x upon a. तो क्या हो गया अपना answer, one upon a tan inverse x upon a, one upon a, ठीक है ना, वन अपॉन ई। अच्छा लिमिट क्या आएगी अपनी, ई से इनफाइनाइट। कर लोगे सॉल्व आप, वन अपॉन ई स्क्वायर तो बाहर आ गया और इसमें रखो आप, तो टेन इनवर्स इनफाइनाइट का मतलब कितना हो गया, pi by two. E upon e क्या हो जाएगा, वन, तो टेन इनवर्स वन कितना हो गया, पाई बाई फोर। आपको पता है ना टेन इनवर्स की pi by four, tan inverse की रेंज क्या होती है, माइनस पाई बाई टू से plus pi by two open interval में, है ना। तो ये कितना आ गया आंसर अपना, ई स्क्वायर, और ये कितना बचेगा, पाई बाई फोर। तो इसका आंसर आ रहा है one upon e square into pi by four, one upon e square into pi by four. Option number one is correct. चलें आगे, समझ में आ गई बात। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना question number two, value of the definite integral this. इस इंटीग्रल की अपने को वैल्यू फाइंड करनी है। तो पहली बात तो ये हो गई कि जो लिमिट है वो क्या दे रखी है। अच्छा, डेफिनेट इंटीग्रेशन जब भी आता है ना, सबसे पहले आप लिमिट चेक करें कि लिमिट किस फॉर्म की है। तो यहाँ पे जो लिमिट है वो माइनस ए से प्लस ए फॉर्मेट की है। तो इसका मतलब ये हो गया, सबसे पहले अपन फंक्शन को चेक कर लें इवन है कि ऑड है, है ना, इस तरीके से। तो आपने क्या किया, सबसे पहले क्या करो, इसको आई मान लो, ठीक है। तो बताओ जरा, जब एक a plus b minus x, यानी कि x को माइनस एक्स से रिप्लेस करोगे तो क्या बन जाएगा ये, ये हो जाएगा आपका माइनस हाफ से प्लस हाफ। देखो minus x minus x odd power है तो माइनस आ जाएगा बाहर, sine inverse of minus x क्या होता है, माइनस साइन इनवर्स एक्स, तो यहाँ पे लिख दूंगा माइनस साइन इनवर्स जो भी है ये, है ना, three x minus four x cube. चलो आगे चलो, अब यहाँ पे भी आप एक्स की जगह माइनस एक्स रखोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस का फोर एक्स क्यूब और प्लस का थ्री एक्स, तो माइनस साइन कॉमन लोगे तो cos inverse of minus x क्या होता है, pi minus cos inverse x, तो यहाँ पे आ जाएगा पाई माइनस, यानी कि माइनस का पाई हो जाएगा और प्लस का कॉस इनवर्स हो जाएगा, ठीक है ना, कॉस इनवर्स में जो भी है four x cube minus three x था डी एक्स, ठीक है। आप उससे भी कर सकते हो, एक्स की जगह कॉस थीटा और एक्स की जगह साइन थीटा रख के, है ना। चलो बट ये आसान है ना। अब दोनों को ऐड कर दो आप, जो आपके पास दे रखा था ये आई और ये आई, तो दोनों को ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा बोलो, टू आई बराबर, देखो ध्यान से, ये माइनस पाई है, इसको अलग कर लेना, माइनस पाई माइनस हाफ से plus half one d x, और जो बच गया कौन सा वाला, minus of sine inverse this plus of cos inverse this, cos inverse this, ये क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा किससे, प्रीवियस वाले जो अपने का अपने को गिवन था, ठीक है ना। तो बाकी क्या हो गया, जीरो। तो क्या आ गया अपने पास, माइनस पाई, इसका लिमिट बताइए कितना हो जाएगा आपका, हाफ प्लस हाफ, तो कितना आ गया, माइनस पाई। ये किसकी वैल्यू आ गई, टू आई की, तो आई की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस पाई बाई टू, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा बताओ, सेकंड। तो कुछ नहीं करना, x की जगह माइनस एक्स रिप्लेस किया, वहां से जो इंटीग्रल आया अपने पास उसमें से माइनस पाई को अलग कर लिया और जो गिवन इंटीग्रल था उसके फॉर्मेट में चेंज कर लिया मैंने ना, माइनस साइन कॉमन ले लेना आप, तो दोनों को ऐड करेंगे आई प्लस आई तो कितना हो जाएगा टू आई, और ये अपना जो पूरा पार्ट है वो सेम हो जाएगा तो कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। चलें आगे, चलो next question number third, yes, the value of definite integral this. Definite integral की वैल्यू फाइंड करनी है। जैसे ही देखिए आपको one plus a square, one plus x square, तुरंत दिमाग में आता है क्या कि x की जगह पुट कर देते अपन टेन थीटा, तो रख दो पुट x बराबर टेन थीटा, तो बताओ क्या आ जाएगा, dx equals to sec square theta d theta, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। तो बताओ क्या बन गया ये, one upon one plus tan theta की पावर ए सही है, into one plus x square बोले तो one plus tan square theta, और टेन थीटा का डेरिवेटिव क्या आया था अभी, सेक स्क्वायर थीटा, तो डी एक्स रिप्लेस हो जाएगा sec square theta into d theta, d theta से, ठीक है। तो देखो ये तो सेक स्क्वायर थीटा है, ये वन प्लस टेन स्क्वायर है, तो ये तो कैंसिल आउट हो गया। अब बात किसकी रहेगी, लिमिट की, तो लिमिट भी चेंज कर लेते हैं। जब जीरो होगा एक्स तो टेन थीटा क्या आएगा, जीरो, तो थीटा बराबर जीरो। जब इन्फिनाइट होगा तो थीटा कितना आ जाएगा, पाई बाई टू, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या आ गया अपना कुल मिला के, अपना आ गया जीरो से pi by two, one upon में क्या आ गया, वन अपॉन में आ गया one plus tan to the power a theta. अब कुछ नहीं करना आपको, दो तरीके हैं, या तो क्या करो आप इसमें से टेन थीटा को टी पुट करो दोबारा से, या फिर एक काम करो ना छोटा सा, साइन कॉस में चेंज कर लो इसको। साइन कॉस में चेंज करोगे तो बताओ क्या बन जाएगा, ये ये आएगा साइन अपॉन कॉस, कॉस चला जाएगा ऊपर, तो ऊपर तो आ गया कॉस की पावर ए थीटा और नीचे आ गया साइन की power a theta plus cos की पावर ए थीटा, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर दोगे आप आराम से, कैसे बताओ, जीरो से ए वाली प्रॉपर्टी लगा दो आप इसमें, तो जीरो से ए में क्या करोगे आप, जहां जहां थीटा है वहां वहां pi by two minus theta, तो कॉस किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, pi by two minus theta, यानी कि साइन थीटा में, ये भी ये कन्वर्ट हो जाएगा कॉस में, ये हो जाएगा साइन में। तो कुल मिला के इस प्रॉपर्टी की बहुत ज्यादा अपने को क्या रहता है, फायदा मिलता है ना, क्या कि बहुत ज्यादा यूज होता है, सबसे ज्यादा किंग प्रॉपर्टी बोलते हो वैसे आप इसको। बाकी किंग क्यों है, क्योंकि ये काफी ज्यादा क्वेश्चन में लगती है और साथ में अपन इसको बहुत ही शॉर्टकट में अपना आंसर आ जाता है ना। तो इसका जो आंसर आता है, वैसे आप याद कर लो, इसका आंसर जो आता है वो आता है पाई बाई फोर है ना, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आ गया। यूज करने के बाद दोनों को ऐड करना है, तो आई और आई कितना हो जाएगा, टू आई हो जाएगा, यहाँ अंदर आ जाएगा वन, और वन का मतलब कितना हो गया पाई बाई टू, तो आई बराबर कितना आ जाएगा पाई बाई फोर, ठीक है ना। इंटीग्रेशन में सारा खेल किसका है, प्रैक्टिस का, तो आप अच्छे से करें। तो क्या आंसर आ गया इसका, तो पाई बाई फोर आ गया इसका मतलब इसका आंसर। चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे देखो, फोर्थ में क्या कह रहा है, चलो the value of the definite integral this. चलो करें शुरू। तो सबसे पहले क्या करेंगे, देखो अलग अलग कर लें, किसको, एक्स को अलग और साइन कॉस को अलग, है ना। तो साइन को पहले वन में मल्टीप्लाई करो, इस कॉस को वन में मल्टीप्लाई करो, तो क्या आ गया, साइन प्लस कॉस आ गया। अब देखो यहाँ भी एक्स आ रहा है, यहाँ भी एक्स आ रहा है, दोनों में से एक्स कॉमन ले लो, तो अंदर क्या बचेगा बोलो, साइन माइनस कॉस बचेगा dx। बोलो इसमें तो कोई दिक्कत है ही नहीं, ठीक है। अब चलते हैं आगे। अब आप क्या करो, देखो इसको तो अलग कर लो, जीरो से three pi by two, three pi by two four था ये ना, three pi by four sine plus cos d x, और ये वाला जो पार्ट है ना इसको अलग अलग आप इंटीग्रेट कर लो, x into sine minus cos d x, ठीक है, जीरो से थ्री पाई बाई फोर। अब कुछ नहीं करना आपको, इंटीग्रेशन बाई पार्ट से इसको फर्स्ट मान लो, इसको सेकंड मान लो, इंटीग्रेट हो गया, खत्म कहानी। तो कितना आ गया, जीरो से थ्री पाई बाई फोर, ये तो इंटीग्रेबल है, आराम से कर लोगे इंटीग्रेट इसको आप।
बात करूं मैं इसकी तो क्या होता है इंटीग्रेशन बाई पार्ट में आईबीपी क्या पढ़ा है आप लोगों ने, first function into integration of second minus integration of first का डिफरेंशिएशन इंटू सेकंड का इंटीग्रेशन होल डीएक्स, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, फर्स्ट इंटू सेकंड का इंटीग्रेशन क्या आ जाएगा बोलो, ये आ जाएगा माइनस कॉस और माइनस का साइन, यानी कि माइनस साइन के साथ आ जाएगा साइन प्लस कॉस, ठीक है, माइनस माइनस आ जाएगा क्या, एक्स का डिफरेंशिएशन वन और इसका अगेन वही साइन प्लस कॉस और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, लिमिट आ जाएगी जीरो से three by four d x, ठीक है, ये आ गया। अब वो कुछ नहीं करना, अच्छा इसमें तो लिमिट लगाई दोगे आप जीरो से थ्री बाई बाई फोर, अब वो कुछ नहीं करना, देखो जीरो से three by four sine plus cos, zero से three by four sine plus cos, तो उसको सॉल्व कर लोगे आप आराम से, है ना। और ये ध्यान रखो ये क्या आएगा, साइन का हो जाएगा माइनस कॉस और कॉस का हो जाएगा साइन, जीरो से थ्री बाई फोर, ठीक है। और इसकी जो वैल्यू आएगी वो क्या आ जाएगी जीरो, उसको इंटीग्रेट कर लिया, ये भी सेम ही है ना दोनों, तो इसको ट्वाइस कर दो सीधे आप, ठीक है ना, इसको क्या कर देना ट्वाइस, सही है ना। साइन प्लस कॉस का इंटीग्रेशन वहां भी कर रहे हो यहाँ भी कर रहे हो, सेम है बिल्कुल, है ना। तो साइन माइनस कॉस में वैल्यू रखनी है थ्री बाई फोर और फिर zero, upper limit minus lower limit, कितना आ जाएगा आंसर बताओ, ये आंसर आ जाएगा आपका ट्वाइस ऑफ रखो कॉस थ्री बाई फोर, ऐसा करो उल्टा कर दो पहले इसको ना, साइन माइनस कॉस की पावर जीरो से थ्री बाई फोर लिमिट। चलो बताओ साइन थ्री फाइव फोर कितना होगा, सेकंड क्वाड्रेंट में साइन की वैल्यू क्या होती है plus one by root two, और कॉस की वैल्यू क्या होती है minus one by root two, लेकिन आगे साइन कैसा है माइनस का, तो क्या हो जाएगा plus minus lower limit, sine zero क्या होता है जीरो, कॉस जीरो क्या होता है वन, समझ गए ना, माइनस किया है मैंने इसलिए वो क्या हो गया प्लस हो गया वन, और ये कितना आ गया ऐड हो गया बताओ, ये तो हो गया रूट टू, ये हो गया वन, तो आंसर आया two into root two plus one. Option है क्या कोई? अच्छा टेन की फॉर्म में है, तो बताओ जरा root two plus one value किसकी होती है, देखो टू तो आगे लिख ही रहा है सब में, तीन ऑप्शन में टू तो है, लेकिन अब अपने को ये चेक करना है कि root two plus one value किसकी होती है, तो रूट टू प्लस वन किसकी वैल्यू होती है साढ़े टेन पाई बाई एट डिग्री, कितना होता है रूट टू माइनस वन, ठीक है, तो किसकी होगी टेन थ्री बाई एट की, तो क्या हो जाएगा two tan three by eight, सही है ना। Root two minus one value होती है टेन साढ़े बाईस डिग्री की, है ना, ध्यान रखें आप लोग। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है, if x satisfies the equation this one, एक इक्वेशन दे रखी है अपने को x में और ये इसको सेटिस्फाई कर रहा है कौन, x, तो कह रहा है अल्फा यदि जीरो से पाई के बीच में तो x की वैल्यू क्या होगी। तो क्या करोगे देखो सबसे पहले, सबसे पहले तो आप देखो यहाँ पे लिमिट क्या है जीरो से वन और यहाँ लिमिट क्या है माइनस थ्री से प्लस थ्री। तो अभी थोड़ी देर पहले मैं बात कर रहा था तो क्वेश्चन में मैंने आपसे बोला था जब भी लिमिट, जब भी डेफिनेट इंटीग्रेशन का क्वेश्चन सॉल्व करोगे सबसे पहले क्या चेक करनी है लिमिट। तो लिमिट क्या है माइनस ए से प्लस ए की फॉर्मेट में है, तो क्या करोगे आप पहले फंक्शन को चेक करोगे कि इवन है या ऑड है। तो अंदर जो एफ टी है, एफ टी मतलब ये जो लिखा हुआ है, तो ये जो एफ टी है वो इवन है ऑड है, ये चेक करेंगे। तो उसके लिए क्या तरीका होता है, जहां जहां टी है वहां वहां मैं क्या रख दूंगा माइनस टी। तो यदि एफ ऑफ माइनस टी लौट के क्या जाए एफ ऑफ टी के बराबर तो तो इवन होगा, और माइनस एफ टी के बराबर लौट के आता है तो क्या हो जाएगा ये ऑड। तो चेक कर लो, तो देखो टी स्क्वायर है, यहाँ भी टी स्क्वायर है, तो इवन पावर है, तो ये तो पॉजिटिव रहेगा, लेकिन यहाँ पे टी रखोगे तो साइन ऑफ माइनस टी क्या हो जाएगा, माइनस साइन टी, यानी कि ये क्या है ऑड। तो इसकी वजह से क्या होगा, ये ऑड फंक्शन है, तो ये तो कंप्लीट क्या हो जाएगा बेटा जीरो। तो इसके लिए अपने को सोचने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है ना, ये पता है ना, sine of minus two T क्या हो जाएगा, माइनस का साइन टू टी, सही है ना। तो ये तो क्या हो गया जीरो। अब आ जाओ इस पर, इसमें क्या करोगे आप, जीरो से वन लिमिट है, वन अपॉन क्वाड्रेटिक लिखा हुआ है टी में, तो वन अपॉन टी में क्वाड्रेटिक है, तो इसको आप सॉल्व करो अलग से। जीरो से वन, इसको हटा दूं, यस आ जाओ, जीरो से one, one upon T square plus two T cos alpha minus one, check कर लेंगे, और माइनस वन है plus one, plus one D T, है ना। इसको मेरे को इंटीग्रेट करना है। तो ये बताओ, ये जो नीचे क्वाड्रेटिक है इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, परफेक्ट स्क्वायर की फॉर्म में क्या लिख सकते हैं, t plus coefficient of t का हाफ, यानी क्या हो गया टू कॉस अल्फा का हाफ कॉस अल्फा हो गया, और इसके स्क्वायर को इसमें से घटा देंगे तो माइनस का cos cos square alpha plus का क्या है वन, आगे क्या है डी टी। अब देखो one minus cos square alpha, ये तो क्या बन गया बताओ, ये तो बन गया आपका साइन स्क्वायर अल्फा, और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है टी प्लस कॉस अल्फा का होल स्क्वायर, और लिमिट क्या है अपनी जीरो से वन डी टी, ठीक है। अब देखो ध्यान से, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दिखा हुआ है, लिखा हुआ है क्या, टी प्लस कॉस अल्फा, यानी कि एक्स लीनियर है टी में, ठीक है ना, तो एक्स स्क्वायर प्लस बीच में प्लस आएगा, x square plus a square का फॉर्मूला बन गया वन अपॉन में, तो one upon x square plus a square का इंटीग्रेशन क्या होता है, tan inverse x upon a into one upon a, तो क्या आ जाएगा इसका आंसर, वन अपॉन ए यानी कि वन अपॉन साइन अल्फा, ठीक है, into tan inverse x upon a यानी कि t plus cos alpha upon sine alpha, ठीक है। अब बताओ इसके बाद क्या होगा, लिमिट लगा दें अपन, कहां से कहां तक बताओ, जीरो से वन, तो लगाओ लिमिट, वन अपॉन में साइन अल्फा तो बाहर है ही एज it is, अंदर क्या बचेगा टेन इनवर्स वन रखोगे तो क्या आ जाएगा one plus cos alpha upon sine alpha minus lower limit, तो लोअर लिमिट के लिए क्या हो जाएगा tan inverse cos alpha upon sine alpha, क्यों, क्योंकि जीरो है लोअर लिमिट, ठीक है। आगे बात समझे, तो बताओ tan inverse one plus cos alpha upon sine alpha क्या बन जाएगा, two cos square alpha by two upon में two sine alpha by two cos alpha by two, half angle formula लगाना है। उसके बाद ये कन्वर्ट हो गया किसमें, cot alpha cot alpha by two में। बाकी आप याद रखो वन माइनस कॉस अल्फा होता तो किसमें कन्वर्ट हो जाता था, टू साइन स्क्वायर में, तो ये बन जाता tan alpha tan square alpha by two, है ना, sorry tan alpha by two. अभी क्या बन रहा है कॉट अल्फा बाई टू, क्यों, क्योंकि ऊपर प्लस है। तो ये आपके सामने कुछ ऐसा आ रहा है, वन अपॉन में साइन अल्फा, ये आ गया tan inverse of cot alpha by two, और माइनस में क्या आ गया बताओ, टेन इनवर्स कॉट अल्फा। दोबारा लिख दूं इसको ऊपर यहाँ पर, चलो आ जाओ यहाँ लिख दूं मैं दोबारा से, one upon sine alpha tan inverse cot alpha by two minus tan inverse cot alpha, ठीक है। तो बताओ क्या हो जाएगा ये, इसको ये तो क्या हो जाएगा, इसको लिख दो आप one upon sine alpha into pi by two minus cot inverse, तो cot inverse of cot alpha by two क्या आ जाएगा, अल्फा बाई टू आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। और बताओ यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस, माइनस में टेन इनवर्स ऑफ कॉट, इसको भी लिख दो pi by two minus pi by two minus क्या, कॉट इनवर्स, तो cot inverse of cot alpha क्या आएगा, अल्फा आ जाएगा। अल्फा कॉट कॉट इनवर्स की रेंज क्या होती है, जीरो से पाई होती है, इसलिए तो क्या हो गया, पाई बाई टू से पाई बाई टू कट हो गया, alpha minus alpha by two क्या बचेगा बोलो, अल्फा बाई टू, और आगे क्या है वन अपॉन में साइन अल्फा। अब ये किसकी वैल्यू आ गई अपने इंटीग्रल की, यानी कि इसकी, इस वाले पार्ट की। अब ये इंटू क्या है एक्स स्क्वायर और इक्वल टू में क्या है, ये माइनस टू है, माइनस टू कहाँ चला जाएगा राइट साइड में, तो इसको थोड़ा सा अपन रब कर लें, इसको रब कर दूं मैं, ठीक है, इसको बैठा दूं, ठीक है, आ जाओ। अब देखो, देखो ये तो जीरो हो गया था, है ना, ये तो जीरो हो गया, तो यहां से एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई, एक्स स्क्वायर की वैल्यू की टू को उधर ले जाओ, तो टू अपॉन में जीरो से one integration of this D T, सही है, ये था। तो इसको मैंने क्या किया, इसकी वैल्यू रख दो यहाँ पर, कितनी आई है ये, ये वाली वैल्यू आई है, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई बताओ, एक्स स्क्वायर की वैल्यू आ गई टू अपॉन में ये सब, तो कितना ये alpha upon two into sine alpha, two sine alpha ऊपर चला जाएगा, तो क्या बन जाएगा ये फोर साइन अल्फा अपॉन में अल्फा, इसका आप स्क्वायर रूट ले लो, तो आंसर क्या आएगा बताओ, two under root sine alpha upon alpha, तो plus minus two under root sine alpha upon alpha, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका सही होगा। चेक कर लेना एक बार अच्छे से, है ना, साइन अल्फा अपॉन अल्फा, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर सही है बेटा, है ना। चलो चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए। क्या कह रहा है, इफ एफ एक्स बराबर e to the power g x and g x equal to this, then f dash two क्या होगा। सबसे पहला काम क्या करोगे आप, एफ एक्स अपने को गिवन है तो इसका डेरिवेटिव निकालना है अपने को, तो डेरिवेटिव निकाल लो, तो एफ डैश एक्स बराबर क्या हो गया बताओ, e to the power g x into g dash x, बोलो इसमें तो कोई डाउट नहीं है। चलो ई की power g x into g dash x आ गया, और इसमें जी एक्स कौन है ये, तो जी डैश एक्स निकालना है तो क्या करोगे बताओ, जी डैश, जी डैश एक्स निकालने के लिए अपन क्या करेंगे बताओ, इंटीग्रेट डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको, तो लेबनिज रूल क्या कहता है अपने को, पहले अपर लिमिट इसमें रखोगे तो x अपॉन में क्या आ गया one plus x to the power four into x का डेरिवेटिव कितना हो गया वन, और नीचे लिमिट क्या है कांस्टेंट, तो उसका डेरिवेटिव क्या आएगा जीरो, तो उसको रखने की जरूरत नहीं है। तो जी डैश एक्स मिल गया आपको। अब देखो यहाँ पर क्या पूछ रहा है ये आपसे एफ डैश टू पूछ रहा है, तो इसका मतलब क्या हो गया ई की पावर जी टू, into g dash two, सही है। तो बताओ जी टू की वैल्यू क्या होगी, आप जी टू की वैल्यू निकालोगे तो टू से टू हो गई लिमिट, यानी कि lower limit upper limit same हो गई, तो इसकी वैल्यू तो क्या आ जाएगी जीरो, तो ई की पावर तो क्या हो गया जीरो। अब जी डैश टू कितना आएगा, तो उसको रख दो आप यहाँ पे टू, तो टू रखोगे तो कितना आएगा टू अपॉन में सेवनटीन। कर लोगे सॉल्व आराम से, कैसे, वन प्लस टू की पावर फोर यानी कि सेवनटीन हो जाएगा, तो क्या आ गया ये two upon seventeen, one into two upon seventeen, answer क्या आएगा टू अपॉन सेवनटीन। तो कौन सा ऑप्शन सही है बताओ, ऑप्शन नंबर वन सही होगा। चलें आगे, चलो हाँ भाई देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन क्या पूछ रहा है आपसे, जीरो से वन टेन इनवर्स का इंटीग्रेशन दे रखा है अपने को, pi by four minus half L N two, और इसका वैल्यू पूछ रहा है। तो आप क्या करो, पहले तो देखो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, tan inverse of one minus x into one minus x, x common ले लिया अपन ने, ये लिख लिया, ठीक है, जीरो से वन। अब देखो अब मैंने क्या किया, इसको ना चेंज कर लिया किसमें, कॉट इनवर्स में। ऐसा क्यों कर रहा हूं मैं, क्योंकि ये जो फॉर्मेट है मेरे सामने वो कौन सा है, one upon a plus b upon one minus a into b वाला, तो इसलिए मैंने क्या है कॉट इनवर्स में चेंज कर लिया। अब कॉट इनवर्स चेंज करने के बाद अपने को जो वैल्यू गिवन है वो किसमें है, टेन इनवर्स में, तो again I am going to convert it into tan inverse. तो कॉट इनवर्स को क्या लिख सकते हो आप, pi by two minus tan inverse x, यानी कि one upon one minus x into one minus x, ठीक लिया। अब आप क्या करो, देखो आपको दिख रहा है दोनों का जो डिफरेंस है वो कितना है, वन है। तो सबसे आपको मैंने बताया हुआ है पहले भी है ना कई क्वेश्चंस में कि जब भी अपने पास टेन इनवर्स की सीरीज होगी ना, उसमें क्या करते हैं वन वन माइनस इसको चेंज इस फॉर्मेट में करना है कि दोनों का जो डिफरेंस है वो कितना आ जाए, वन आ जाए, यानी कि जो न्यूमरेटर में है वो आ जाए। तो यहाँ वन है तो वन का क्या हो जाएगा, x plus one minus x, इसको अपन क्या लिख सकते हैं, वन को x plus one minus x, x x cancel out हो जाएगा, वन आ जाएगा लौट कर, ठीक है। अब बताओ आगे क्या करेंगे अपन, अब तो समझ आ गया हो क्या करना है, क्या बन गया ये pi by two minus tan inverse a plus b upon one minus a b, क्या हो जाएगा tan inverse a plus tan inverse b, तो जीरो से one pi by two minus क्या हो गया tan inverse a plus tan inverse b, यानी कि वन माइनस एक्स, ठीक है, डी एक्स, ये आ गया। अब पाई बाई टू तो क्या है अपना अलग है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। तो एक काम करते हैं अपन, इस टेन इनवर्स एक्स को मैं अलग कर रहा हूँ, ठीक है ना, तो माइनस ऑफ क्या आ जाएगा बताओ, minus of tan inverse x d x, limit क्या है अपनी जीरो से वन, और इसको अलग है ना, किसको, पाई बाई टू प्लस नहीं माइनस आएगा, minus tan inverse one minus x, ठीक है, डी एक्स। तो देखो इसका तो वैल्यू पता है अपने को, क्या पता था value, pi by four minus half L N two, इसकी वैल्यू आप रख लोगे आराम से। अब बात इसकी आ रही है तो tan inverse one minus x है, तो टेन इनवर्स इसको मैं लिख दूं साफ सा थोड़ा सा, Tan inverse one minus x, इसमें क्या करो आप पी फोर का यूज कर लो, यानी प्रॉपर्टी नंबर फोर क्या है, जीरो से ए लिमिट है तो क्या लिख देंगे इसको एफ एक्स में, जहां जहां एक्स वहां पर वन माइनस एक्स, तो यहाँ पे लिखोगे आप वन माइनस एक्स, तो वन से वन कैंसिल आउट हो जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो टेन इनवर्स एक्स आ जाएगा। इसकी भी वैल्यू क्या रख दोगे आप pi by four minus half L N two, और जो पाई बाई टू है उसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा pi by two into x, तो एक्स की लिमिट क्या हो जाएगी जीरो से वन, तो वन आ जाएगा। तो उसको सिंप्लीफाई कर लोगे आगे आप लोग, आराम से कर लोगे। चलें आगे, चलो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर वन, है ना। चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर एट पर, क्या कह रहा है, पाई बाई टू से पाई अपनी लिमिट है, x to the power sine x, x to the power sine x into one plus x cos x into L N x plus sine x d x. तो ये किसके इक्वल होगा, सबसे पहली बात तो ये आ गई कि लिमिट क्या है अपनी पाई बाई टू से पाई है। दूसरी बात x to the power sine x, ये कैसा फंक्शन है अपना, लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन याद आ रहा है आपको, जब वेरिएबल की पावर वेरिएबल होगी तो उसमें क्या करते हैं हम लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन का यूज करते हैं। और आप ध्यान से देखो ना तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जब इसका लॉग लोगे आप तो साइन एक्स तो आगे आ जाएगा और साथ में क्या आ जाएगा एल एन एक्स। तो आपको ये समझ आ रहा होगा इसका जो डेरिवेटिव बनता हुआ नजर आ रहा होगा अंदर वाला फंक्शन, तो आप क्या करो इसमें x की पावर साइन एक्स और साथ में क्या आ रहा है साइन एक्स भी आ रहा है इंटू एक्स, इसको रख दो t, तो क्या हो जाएगा अपने पास x का differentiation one into second function plus x into x की पावर साइन एक्स का डेरिवेटिव। इसको आप आराम से क्या करोगे t मानकर या y मानकर करोगे, तो क्या करना पड़ेगा लॉग लेना पड़ेगा पहले, तो क्या आता है इसका डेरिवेटिव याद है आपको नहीं है, क्या हो जाता है x की पावर साइन एक्स इंटू बोलो क्या आ जाएगा sine x into L N x का one upon x plus sine x का cos x into L N x. ये आप आराम से कर लोगे अलग से, इसको वाई मान के कर लोगे आराम से ना, तो ये आ जाएगा। ये आ गया आपका क्या इसका डेरिवेटिव। तो अब आप चेक करो क्या आ रहा है आपके पास फाइनली, x की पावर साइन एक्स यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो कॉमन ले लें x की पावर साइन एक्स पूरा, बताओ अंदर क्या बच जाएगा, यहाँ पर वन प्लस ये क्या हो गया x इंटू this, तो x से x cut जाएगा तो क्या बचेगा sine x, clear, plus cos x into L N x into x, तो क्या आ गया x into cos x into L N x, ठीक है। तो अपने को ये समझ में आ रहा है कि x to the power sine x into x का जो डेरिवेटिव है वो कौन है, ये पूरा कंप्लीट है, यानी कि x to the power sine x into this complete, ये जो है डेरिवेटिव है किसका, x की power sine x into x का, यानी कि क्या हो गया इसका जो इंटीग्रल है वो क्या हो जाएगा ये, तो सीधे क्या लिख सकते हो आप x की power sine x into x, limit क्या है अपनी पाई बाई टू से पाई, तो इसको आप आराम सॉल्व कर लोगे आप, पाई पर क्या हो जाएगा ये, तो साइन पाई जीरो हो गया, तो क्या हो गया पाई का पावर जीरो यानी कि वन, वन इंटू पाई, तो अपर लिमिट रखने पे आ रहा है पाई, लोअर लिमिट रखोगे तो क्या आएगा देखो साइन पाई बाई टू की value one, pi by two की power one into pi by two, तो क्या हो गया माइनस का पाई स्क्वायर बाई टू, सही है, जीरो था ना पावर, ठीक है, तो ये कितना आ गया ये, तो pi minus pi square by two आ रहा है इसका आंसर। अच्छा एलसीएम ले लेते हैं एक बार, देखते हैं क्या आता है, तो ये आ गया two pi minus pi square upon two, two pi minus pi square upon two आ रहा है, चेक कर लो कौन सा ऑप्शन सही है।
अच्छा यहाँ पे फोर आ रहा है, इसमें टू आ रहा है, लेकिन ऑप्शन नहीं है। चेक कर लो कहाँ ऑप्शन है ना, कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक हो रही है क्या। एक्स की पावर साइन एक्स प्लस इसको मैंने टी पुट किया था तो ये आ गया, इसका डेरिवेटिव आ गया ये, इसमें पाई रखोगे तो साइन पाई का वैल्यू हो गया जीरो, तो पाई का पावर जीरो हो गया वन, ठीक है, इंटू आ गया pi, pi minus lower limit, lower limit रखोगे तो पाई बाई टू की power one into pi by two, तो पाई स्क्वायर बाई टू आएगा, pi minus pi square by two आ रहा है, थोड़ा कॉमन लो, क्या आ रहा है देखो, अपॉन फोर तो नहीं आ रहा इसमें, है ना, चेक कर लें एक बार, कर लिए चेक। पाई बाई टू रखेंगे तो कितना आ गया ये, pi by two into pi by two, pi by pi square by four होगा ना, pi by two into pi by two pi square by four, तो कितना आ रहा है four pi minus pi square upon four, तो फोर पाई माइनस कौन सा ऑप्शन आएगा, ऑप्शन नंबर थ्री आएगा। ठीक है बच्चों, चलते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन। देखो क्या करना है, अपने को समझ में आ रही है बात, है ना, लिमिट, लिमिट को चेंज करना किसमें, इंटीग्रल में, याद आ रहा है। सबसे पहली बात आपको क्या चाहिए होता है, याद है, सिग्मा चेंज होता है किसमें, इंटीग्रेशन में, under root R upon N, आ रहा है नहीं आ रहा, तो इसमें आपको पता है आर अपॉन एन को अपन रिप्लेस करते हैं किससे, एक्स से, उसके बाद वन अपॉन एन को क्या किससे करते हैं, डी एक्स से, और लिमिट अपन ले लेते हैं कहाँ से, वन से फोर एन है, तो लिमिट अपन रिप्लेस कर लेंगे अकॉर्डिंग टू this. ठीक है, चलें शुरू करें, चलो आ जाओ। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, इसमें से क्या कॉमन ले लें बताओ, एन ऊपर है तो ऐसा करते हैं अपन एन ही कॉमन ले लें पहले, इसमें से एन कॉमन ले लें तो क्या आ जाएगा, रूट एन कॉमन लोगे तो बाहर क्या आएगा, स्क्वायर होके एन आएगा बाहर, तो क्या बन जाएगा आपके पास, sigma root N upon root R into N तो बाहर आ गया, अंदर क्या बच गया, under root R upon N plus four, इसका क्या हो रहा है होल स्क्वायर। ठीक है, और आर की रेंज क्या है, वन से लेकर four N, where N tending to क्या है अपना इनफाइनाइट। तो कुछ नहीं करना, बस एक लाइन में आपका आंसर आ जाएगा। देखो ध्यान से, सबसे पहली बात तो आर अपॉन एन को तो क्या लेते हैं अपन, एक्स पुट करते हैं, और यहाँ पर वन, यहाँ पे कुछ नहीं है तो क्या है one upon N, one upon N को क्या लिखोगे आप, डी एक्स, और ये जो रूट एन है इसको इस आर रूट आर के नीचे ले जाओ, तो क्या हो जाएगा फाइनली वन अपॉन में यहाँ पे तो क्या आ जाएगा रूट एक्स, अंदर क्या हो जाएगा three root x plus four का होल स्क्वायर, और जो वन अपॉन एन है उसको क्या लिख दोगे आप डी एक्स, और इस पूरे का सिग्मा की जगह इंटीग्रल। इंटीग्रल में देखो लिमिट क्या आएगी, जब आर की वैल्यू वन है, मैंने क्या करा आर अपॉन एन को लिखा है एक्स, तो आर की वैल्यू जब वन है तो वन अपॉन एन आ जाएगा, और एन किसको टेंड कर रहा है इनफाइनाइट को, तो वन अपॉन में इनफाइनाइट कितना हो जाएगा जीरो, तो लोअर लिमिट तो क्या आ गई अपनी जीरो। उसके बाद कहाँ है आर की मैक्सिमम वैल्यू कितनी है फोर एन, जब यहाँ फोर एन रखोगे तो एन से एन कट गया, क्या बचा फोर, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई फोर, तो अपर लिमिट क्या आ जाएगी फोर। अब इसको आप सॉल्व कर लोगे आराम से, आपको कुछ नहीं करना, इसमें इसको आप टी रख दो, इसको टी पुट करोगे तो वन अपॉन में root x d x d t में कन्वर्ट हो जाएगा, कांस्टेंट भी आएगा, कांस्टेंट को बाहर निकाल लेना आप, तो कर लोगे आराम से इंटीग्रेट। चलें आगे, चलो करके बताऊंगा इसको पूरा मैं कंप्लीट कर दें, बोलो। देखो क्या आएगा, root x, three root x plus four को आप टी पुट कर देना, तो three upon two root x into d x क्या बन जाएगा, डी टी बन जाएगा, ठीक है। तो कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा आपका d t into two upon three, सही है ना, समझ गए बात को। टू अपॉन थ्री बाहर ले गया और इसमें क्या हो गया टी स्क्वायर, और लिमिट क्या हो जाएगी बताओ, तो जीरो रखेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा, और जब फोर रखोगे तो कितना आ जाएगा, फोर का मतलब कितना हो गया टू थ्री या सिक्स, सिक्स और फोर टेन, ठीक है। तो लिमिट क्या, इसका इंटीग्रल क्या आ गया, इंटीग्रल आ गया minus one upon t, limit क्या है फोर से टेन। अब तो सिंप्लीफाई कर लोगे आराम से, चलें आगे, चलो टेंथ क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, let f x equal to this and h x equal to this, where g x is defined for all x, ठीक है, g dash x exist for all x, ठीक है, यानी कि जी का g is differential function and g x जो है वो कैसा है, नेगेटिव आएगा g x but for x greater than zero, x जब पॉजिटिव होगा तो। तो कह रहा है if H dash one अपना ई है और जी डैश वन भी वन है, then possible values of g one, यानी कि अपने को जी एक्स निकालना है। तो देखो जी एक्स कैसे निकालेंगे, सबसे पहली बात तो क्या हो गई, जो एच एक्स है वो क्या है one plus g f of one plus g x, तो f of one plus g x का मतलब क्या हो गया, यहाँ पे एफ एक्स है उसमें क्या रखते हैं अपन वन प्लस जी एक्स, तो f of one plus g x बताओ क्या आ जाएगा, f of one plus g x, जहां जहां एक्स वहां पर वहां वहां पर वन प्लस जी एक्स, तो लिमिट क्या होगी माइनस वन से वन प्लस जी एक्स, और यहाँ पे क्या जाएगा ई की power t square into d t, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब अपने को क्या करना है, ये ये क्या हो गया एच एक्स, ये क्या बन गया एच एक्स, क्लियर होगी बात। अच्छा अब इसमें किसकी बात हो रही है, एच डैश एक्स की, तो अपन क्या करें इसको डिफरेंशिएट कर लें लिबनिज रूल से, तो क्या हो जाएगा बताओ, एच डैश एक्स बराबर आ जाएगा, क्या तरीका होता है, एक्स के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं तो अपर लिमिट रख दो इसमें, तो क्या हो जाएगा one e to the power one plus g x का होल स्क्वायर हो गया, और वन प्लस जी एक्स का डेरिवेटिव क्या आएगा बताओ, जी डैश एक्स आ जाएगा सीधे, वन का डिफरेंशिएशन जीरो इंटू क्या आ गया जी डैश एक्स, और एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा वन हो जाएगा, ठीक है। अब अपने को क्या चाहिए इसमें, एच डैश एक्स आ गया अपने पास, तो एच डैश एक्स में ये कह रहा है आपसे कि x इक्वल टू वन पर एच डैश की वैल्यू कितनी है ई, चलो तो यहाँ पर x की वैल्यू वन रख दो आप, तो x की वैल्यू वन रखोगे तो एच डैश वन कितना हो जाएगा ई इक्वल्स टू, यहाँ पे कितना हो जाएगा ये जी वन, और जी वन की वैल्यू अपने को दे रखी है क्या, जी वन की वैल्यू अपने को नहीं दे रखी, कोई बात नहीं, तो जी वन की वैल्यू नहीं दे रखी तो इसको एज it लिख दो वन प्लस जी वन का होल स्क्वायर, ठीक है।
Into g dash one, g dash one कितना आ जाएगा बताओ, ये वन दे रखा है तो ये वन हो जाएगा, ठीक है। तो कुल मिला के क्या आ गया अपने पास, इक्वेशन आ गई क्या, e to the power one बराबर e to the power this. जब बेस सेम है तो पावर भी क्या होंगी, सेम होंगी, इक्वल होंगी। तो वन प्लस जी वन का जो होल स्क्वायर है वो इक्वल हो जाएगा किसके, वन के। तो यहाँ से अपने को समझ में आ गई बात कि जी वन की जो वैल्यू है वो क्या आ जाएगी, इसका स्क्वायर रूट लोगे तो क्या आ गया, प्लस माइनस वन, और इस वन को आप उधर लेके जाओगे तो क्या हो गया, माइनस वन। तो जी वन की दो वैल्यू आ रही है, ये वन है, ठीक है। जी वन की दो वैल्यू आ रही है, एक आ रही है जीरो और एक आ रही है माइनस टू। बट अब वो क्या कह रहा है कि जब x positive होगा तो जी एक्स कैसा होगा, नेगेटिव होगा। तो ये x जब पॉजिटिव है तो जी एक्स कैसा होगा, नेगेटिव, यानी कि क्या आएगा, माइनस टू आएगा। तो आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर थ्री आएगा। समझ में आई बात। सबसे पहले अपन ने क्या करा, f of one plus g x निकाला और वहां से उसको डिफ्रेंशिएट करके लिबनिज रूल का है ना यूज करा है अपन ने, ठीक है। तो वहां से अपन ने क्या निकाला है फिर उसका एच डैश एक्स, उसमें वन वैल्यू रख दी एक्स की, तो वहां से आंसर आ गया, ठीक है। चलते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कह रहा है, लिमिट ऑफ दिस। तो देखो क्या करेंगे, सबसे पहले एक काम करते हैं, ये देखो कि वेरी क्या कर रहा है, है ना, सीरीज का क्वेश्चन आ रहा है, तो आप पहले ही चेक करो कि इसको सिग्मा की फॉर्म में अपन कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये बताओ वेरी क्या कर रहा है, बेस, तो इसका मतलब क्या हो गया, वन को लिख लो आप वन की पावर टू थाउजेंड एट। तो इसको मैं प्यार से, एकदम प्यार से क्या लिख सकता हूँ, सिग्मा सम हो रहा है, समेशन ऑफ सीरीज है ना, सिग्मा आर, आर क्या है पर बेस, आर की वैल्यू वन से लेकर कहां तक जा रही है, एन तक, तो आर की वैल्यू चलेगी वन से लेकर एन तक। पावर क्या है सबकी टू थाउजेंड एट, तो आर की पावर आ गई टू थाउजेंड एट, सही है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां पर एन की पावर क्या है, माइनस का टू थाउजेंड नाइन, तो इसको नीचे ले आओ, एन की पावर टू थाउजेंड नाइन, सही है। आगे क्या है, लिमिट एन किसको टेंड कर रहा है, इनफाइनाइट को। अब देखो ये है ना चेंज हो गया किसमें, इंटीग्रेशन में चेंज हो जाएगा, कैसे, बड़े आराम से। सबसे पहली बात तो आर की पावर क्या है टू थाउजेंड एट, एन की पावर क्या है टू थाउजेंड नाइन। जब एक का डिफरेंस है तो एक एन को तो अलग कर लो, तो r upon n whole to the power कितना हो जाएगा टू थाउजेंड एट, तो r upon n whole to the power two thousand eight into one upon n अलग बच गया, सिग्मा में एन आर इक्वल टू क्या है वन से एन तक, और एन किसको टेंड कर रहा है इनफाइनाइट को, ठीक है। तो कर लोगे चेंज अब आराम से, क्वेश्चन हो जाएगा सॉल्व। क्या हो जाएगा बताओ, इंटीग्रेशन आर अपॉन एन की जगह क्या आ जाएगा एक्स, तो एक्स का पावर कितना हो गया two thousand eight, one upon n की जगह क्या आ जाएगा डी एक्स। लिमिट क्या होगी बोलो, कैसे करते हैं चेंज लिमिट को, आर अपॉन एन को मैंने एक्स रखा है तो आर की वैल्यू जब वन रखोगे तो एन किसको टेंड कर रहा है इनफाइनाइट को, तो वन अपॉन इनफाइनाइट क्या आ जाएगा जीरो, और आर जब एन को टेंड करेगा तो एन अपॉन एन कितना हो गया वन, कांस्टेंट बच गया, तो एन की जरूरत ही नहीं है तो वन, तो जीरो से वन लिमिट आ गई, इसका आंसर आप निकाल लोगे। एक्स की पावर क्या आ गया two thousand nine upon two thousand nine, इसमें अपने को लिमिट रखनी है जीरो से वन, तो रख लोगे आराम से, one upon two thousand nine answer आ गया, बाकी दूसरा लोअर लिमिट जीरो हो गई, तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। चलें आगे, चलो हाँ भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है, let j equals to this और k equal to this, then find the value of j plus k। तो देखो कैसे करेंगे। सबसे पहली बात तो देखो यहाँ पर क्या आ रहा है x plus one, और यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ये x plus one का होल स्क्वायर माइनस वन लिखा जा सकता है, जो कि माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। तो आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर ना x square minus two upon two, यहाँ x plus one का whole square minus two upon two, तो ये दोनों एक्सपोनेंशियल फंक्शन सेम हो सकते हैं ना। तो अपन ने क्या किया, यहाँ पर x plus one जो दिखाई दे रहा है उसको ना t put कर दिया, तो उससे फायदा क्या होगा, dx तो dt में चेंज हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, डेरिवेटिव। अच्छा तो सब्स्टिट्यूट करो, बताओ वन अपॉन में क्या आ गया, t into exponential क्या बन गया बताओ, t square minus two upon में टू इंटू डी टी। अच्छा लिमिट भी चेंज कर लेते हैं, तो जीरो पुट करोगे तो क्या आएगा वन, और e minus वन पुट करोगे तो वन से वन कैंसिल आउट हो गया और बच गया अपना e, सही है। अब ये कौन आ गया अपना j। अब k की बात करूं मैं तो k के लिए क्या हो जाएगा, ऐसा करो इसमें भी x की जगह क्या पुट कर दो आप, t put कर दो, तो ये दोनों वेरिएबल चेंज करने से इंटीग्रल के वैल्यू में कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया t l n t exponential t square minus two upon में टू, ठीक है, dt। अब चलो आगे, j plus k करोगे आप तो क्या मिलेगा आपको, इसको हटा दूं, आ जाओ, j plus k, j plus k किया मैंने तो ये आ गया इंटीग्रेशन ऑफ, लिमिट दोनों सेम है और दोनों में से एक्सपोनेंशियल कॉमन भी आ रहा है, तो कॉमन आ गया e की power t square minus two upon two. अंदर क्या बचेगा बताओ, एक तो वन अपॉन टी बच गया और एक बच गया अपना t l n t d t, सही है, ठीक है, t l n t d t. अब एक काम करो, देखो अब आपको पता है e की power x into f x plus f dash x वाली फॉर्मेट में अपन क्या करते हैं, उसका आंसर आता है e की power x into f x. But यहाँ पर क्या है ना, e की पावर x की जगह क्या है t square minus two upon two है और अंदर से ये इसका डेरिवेटिव भी नहीं बन रहा है फिलहाल, है ना। तो अपन क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें चेंज करेंगे, अपन क्या करेंगे इसको अलग अलग कर लेंगे। क्या करेंगे, अलग अलग। कैसे, आप क्या करो वन से e, e की power t square minus two upon two into one upon t को अलग कर लो और बाकी जो भी है as it is this into t l n t, है ना। अब इसको आप इंटीग्रेट करो, इसको मैंने मान लिया फर्स्ट फंक्शन और वन अपॉन टी का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा एल एन टी, तो ये उस फॉर्मेट में कन्वर्ट हो सकता है ना, इसलिए मैंने इसको ऐसे किया। तो क्या हो जाएगा j plus k equals to क्या आ जाएगा बताओ, फर्स्ट फंक्शन यानी कि e की power t square minus two upon two into integration of second यानी कि एल एन टी, लिमिट क्या लगेगी बताओ, वन से e minus integration of इंटीग्रेशन ऑफ फर्स्ट का डिफरेंशिएशन, तो बताओ कितना हो जाएगा, e की power t square minus two upon two, e की पावर x का e की power x into chain rule से इसकी पावर का, तो वो क्या हो जाएगा, टी आ जाएगा। क्यों, क्योंकि टू टी अपॉन टू तो टी बचेगा। इंटू सेकंड का इंटीग्रेशन तो क्या हो जाएगा, L N T minus sorry plus जो भी है it is, है ना, क्या आएगा इंटीग्रेशन ऑफ वन से ई, और क्या बचा था T L N T, same e की पावर है ना। तो देखो ये तो क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया इससे कंप्लीट, बच गया अपने पास क्या, ये इसमें आप रख दो लिमिट, तो ई रखोगे तो क्या हो जाएगा e square minus two upon two, L N E की वैल्यू कितनी होगी वन, और लोअर लिमिट रखोगे तो एल एन वन की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो, तो अपने पास जो अपर लिमिट रखने पे आंसर आएगा बस वही उसका क्या होगा फाइनल आंसर। तो ई की power e square minus two upon two, यानी कि रूट ई की power t square minus two जैसा आंसर आ रहा है, रूट ई की power e square minus two, तो इसका ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट लग रहा है ना, तो देख लेंगे आराम से अपना। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है ये कि इंटीग्रल अपने को फाइंड करना है, ये डेफिनेट इंटीग्रल फाइंड करना है ये, जहां पर where this denotes fractional part function. तो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है ना, फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन आ गया और मॉडुलस आ गया, तो ध्यान रखना है कि इंटीग्रल जो देखा है अपने को उसकी लिमिट क्या होगी, ब्रेक होगी, है ना, इंटरवल को ब्रेक करना पड़ेगा। तो चलो करते हैं अपन शुरू इसको। सबसे पहली बात तो इसको मैं एक बार और लिख लूं, ये क्या लिखा हुआ है एक्स माइनस वन, इस वन माइनस एक्स को लिख लो आप एक्स माइनस वन, अच्छा लगेगा, है ना, माइनस फोर और यहाँ पर एक्स माइनस थ्री मोड के साथ, है ना। चलो तो शुरू करते हैं अपन इंटीग्रेशन, और इस पूरे का क्या है फ्रैक्शनल पार्ट अपॉन में है टू, अपॉन में टू था, यस, लिमिट है वन बाई टू से सेवन बाई टू, ठीक है ना, three two one by two मतलब सेवन अपॉन टू, साढ़े तीन। चलो तो शुरू करते हैं। सबसे पहले बताओ इसका मॉडुलस कहां पर ब्रेक होगा, इसके क्रिटिकल पॉइंट पर। क्रिटिकल पॉइंट क्या क्या आ गए, वन और थ्री। तो आप क्या करो, पहले इसको ब्रेक कर लेते हैं, वन अपॉन टू से वन और वन से थ्री और थ्री से थ्री एंड हाफ, यानी कि सेवन अपॉन टू, सही है। चलो तो अब ये बताओ हाफ से वन में ये वाला मोड कैसा खुलेगा, नेगेटिव, और ये मोड भी कैसा खुलेगा, नेगेटिव। तो कुल मिला के आपके पास क्या क्या आएगा बताओ, ये माइनस का एक्स और ये भी माइनस का एक्स, तो माइनस का तो कितना हो गया टू एक्स, ये हो जाएगा प्लस थ्री, ये हो जाएगा प्लस वन, तो कितना हो गया प्लस फोर, यहाँ क्या है माइनस फोर, तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो नीचे क्या बचेगा सिर्फ टू। चलें आगे, चलो dx plus second inter में बताओ वन से थ्री में क्या होगा, ये तो पॉजिटिव बट ये नेगेटिव, तो ये तो माइनस एक्स और ये प्लस एक्स, तो एक्स एक्स क्या हो जाएगा कैंसिल आउट, क्या बचेगा प्लस का थ्री माइनस का वन, तो कितना बच गया टू, प्लस टू माइनस फोर कितना हो गया माइनस का टू, अपॉन में क्या है प्लस का टू, इसका क्या है फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन। समझ आ रही है बात, आराम से चलेंगे अपन, जल्दी नहीं करेंगे, है ना। लास्ट क्या इंटरवल है थ्री से थ्री एंड हाफ, तो उस केस में तो दोनों के दोनों पॉजिटिव होंगे, क्योंकि x जो है क्या है थ्री से भी बड़ा है और वन से भी बड़ा है, तो दोनों में कैसा खुलेगा पॉजिटिव, तो x और x तो कितना हो जाएगा आपका टू एक्स, और माइनस थ्री माइनस वन कितना हो गया माइनस का फोर, और माइनस फोर माइनस फोर कितना हो जाएगा माइनस का एट, अपॉन में क्या है टू, और इस पूरे का क्या है फ्रैक्शनल पार्ट।
सही है, हो गया क्वेश्चन खत्म। देखो ये तो क्या हो गया माइनस टू अपॉइंट टू, तो कितना हो गया वन, और वन इंटीजर का फ्रैक्शनल पार्ट कितना होता है जीरो, तो ये तो हो गया अपना जीरो, तो इसकी तो बात ही खत्म हो गई। ये बच गए ना, तो इनको अपन लिख लेते हैं। ये कितना है हाफ से one integration fractional part of minus x d x, और यहाँ पर क्या आ रहा है इंटीग्रेशन ऑफ थ्री से थ्री एंड हाफ, और यहाँ पर फ्रैक्शनल पार्ट आ रहा है अपना एक्स माइनस फोर, ठीक है, डी एक्स। चलो तो देखो ध्यान से आप, मैंने क्या किया, इसको फोर यूनिट लेफ्ट में शिफ्ट कर लिया ना, तो क्या हो जाएगा, जब अपन फोर माइनस करेंगे, फोर कम करेंगे तो क्या हो जाएगा, लिमिट तो चेंज हो गई अपनी क्या माइनस वन, और यहाँ पर फोर कम करेंगे तो ये आ जाएगी माइनस हाफ। तो ये तो अपन ने सीधे सीधे इसको चेंज कर लिया इसमें fractional part x d x में। यहाँ आ जाओ तो यहाँ पर आप क्या करो, देखो माइनस एक्स आ रहा है तो सोचने में दिक्कत होती है अपने को, तो आप क्या करो इस x को t माइनस टी पुट कर दो, तो x को माइनस टी पुट करोगे तो ये क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा कन्वर्ट, तो ये तो हो गया t, और लिमिट किसमें चेंज हो जाएगी बताओ, माइनस साइन लगाना है बस, तो माइनस हाफ से माइनस वन। अब माइनस एक्स को आपने टी पुट किया था तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस का डी टी, तो माइनस साइन को बाहर निकाल लेते हैं। अब देखो लिमिट क्या आ रही है अपनी माइनस हाफ से माइनस वन, तो लिमिट को इंटरचेंज करके माइनस साइन को एडजस्ट कर देते हैं, तो ये फाइनली क्या आने वाला है आपका, ये आने वाला है माइनस हाफ, माइनस वन से minus half fractional part t d t plus यहां पर आने वाला है माइनस वन से, अच्छा लिमिट क्या आ रही है दोनों सेम आ रही है, fractional part x d x, ठीक है, तो दोनों दोनों क्या है सेम है, आप इसको टी को दोबारा से एक्स पुट कर दो तो वेरिएबल चेंज करने से वैल्यू ऑफ इंटीग्रेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो दोनों क्या हो जाएंगे ट्वाइस हो जाएंगे, तो ट्वाइस ऑफ क्या हो गया ये बताओ, माइनस वन से minus half fractional part x d x. अब कर लोगे आप आराम से, क्या करना है बताओ, मैं थोड़ा सा इसको रब कर दूं, आ जाओ। Fractional part x minus one से माइनस हाफ में क्या होगा बताओ, माइनस वन से जीरो में फ्रैक्शनल पार्ट एक्स की क्या होता है ग्राफ, ये होता है, इसका इक्वेशन क्या बनता है y equal to x plus one, slope क्या है प्लस वन, कहां से पास हो रहा है माइनस वन से, तो एक्स प्लस वन, तो फ्रैक्शनल पार्ट एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे एक्स प्लस वन आ जाएगी, तो ट्वाइस ऑफ क्या हो जाएगा x plus one minus one से माइनस हाफ डी एक्स। कर लोगे सॉल्व आगे, x square upon two plus x, तो टू इंटू क्या आ गया x square upon two plus x, limit क्या है माइनस वन से माइनस हाफ, पुट करके आप आंसर निकाल लोगे। चलें आगे, चलो ठीक है, चलो नेक्स्ट आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कह रहा है, जी एक्स गिवन है अपने को और जी एक्स प्लस वाई निकालना है, आसान है, तो क्या करोगे बताओ, जी एक्स प्लस वाई निकाल दो। अच्छा अपने को जो ऑप्शंस दे रखे हैं वो भी किसमें, एक्स और पाई में, तो इसका मतलब क्वेश्चन में ज्यादा कुछ करना नहीं है ना। जीरो से क्या हो गया x plus pi cos to the power four t d t. तो क्या किया जाए बताओ, जीरो से x प्लस पाई है लिमिट, तो पहले इसको ब्रेक कर लेते हैं जीरो से x में और फिर x से x प्लस पाई में। बोलो कोई टेंशन थोड़ी ना है, ये हो गया। तो ये क्या हो गया cos to power four x four t d t plus यहाँ पे क्या हो गया cos to power four t d t. अब एक काम करते हैं अपन, क्या काम करते हैं बताओ, ये तो क्या आ रहा है अपना जी एक्स प्लस पाई आ रहा है। अब इसकी जो वैल्यू है ना वो पूछ रहा है किसके टर्म्स में, जी एक्स और जी पाई के। तो देखो जीरो से x cos to the power four t, ये तो कन्वर्ट हो गया ऑलरेडी किसमें, दोबारा से लौट के जी एक्स में हो गया, तो ये तो बन गया जी एक्स प्लस। अब आप देखो ध्यान से, ये क्या है, एक्स से क्या है, एक्स प्लस पाई है, तो आपको याद आ रहा होगा, आपको याद आ रहा होगा ए से ए प्लस बी लिमिट है, तो इसको अपन किसमें कैलकुलेट कर लेते हैं, जीरो से बी में, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो से पाई आ जाएगा, तो जीरो से पाई एफ एक्स यानी क्या है कॉस की power four x four t d t, ठीक है। अब जीरो से पाई फोर टी डी टी, ये क्या है अपना जीरो से पाई, तो ये क्या बन गया अपना, ध्यान से देखो एक्स को मैंने किससे रिप्लेस कर दिया, पाई से, तो ये क्या बन गया अपना जी पाई, ये क्या आ जाएगा जी पाई, तो क्या आ रहा है इसका मतलब आंसर इसका g x plus g y, option number one आ जाएगा। करेक्ट है बात, ठीक है। चलें आगे, आसान था ये क्वेश्चन। हाँ भाई चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कह रहा है, suppose that the quadratic function this f x दे रखा है अपने को is non negative on the interval minus one से प्लस वन। तो माइनस वन से प्लस वन में क्या है, फंक्शन एफ एक्स कैसा है, नॉन नेगेटिव, इसका मतलब या तो पॉजिटिव होगा या जीरो हो सकता है। आगे क्या कह रहा है ये, then the area under the graph of f over the interval minus one से प्लस वन, तो कह रहा है कि एरिया निकालना है अपने को, area under this curve f x, और क्या कह रहा है, and the x axis is given by the formula. तो सबसे पहले अपन क्या करें बताओ, एक काम करते हैं छोटा सा, अपने को ये तो पता ही है कि ग्राफ क्या है, ऊपर है किससे, एक्स एक्सिस से, तो इसका मतलब क्या हो गया एफ एक्स डी एक्स, और लिमिट कहां से कहां तक लेनी है अपने को, माइनस वन से प्लस वन, और जो एफ एक्स है वो क्या है अपना a x square plus b x plus c, तो आराम से कर सकते हो आप, क्या हो जाएगा a x square plus b x plus c का आपको इंटीग्रेशन करना है माइनस वन से प्लस वन में डी एक्स, तो क्या हो जाएगा बताओ, लिमिट क्या आ रही है अपनी, ये एरिया ए है, लिमिट क्या है माइनस वन से प्लस वन, यानी कि माइनस ए से प्लस ए फॉर्मेट की लिमिट है। तो अपन क्या करेंगे बताओ, सबसे पहले एक ही काम करना है आपको कि जब भी जब भी आपके पास कोई फंक्शन लिखा हुआ है और माइनस ए से प्लस ए लिमिट है, तो ये चेक करो फंक्शन इवन है या ऑड है, क्योंकि ऑड होगा तो उसकी वैल्यू क्या होगी जीरो, इवन होगा तो क्या हो जाएगा ट्वाइस हो जाएगा जीरो से ए लिमिट के साथ। तो ये बीच वाला जो है बी एक्स वो कैसा है, ऑड फंक्शन है, तो ये तो क्या हो जाएगा जीरो, बचा कौन a x square plus c, इसको आप आराम से कर सकते हो, तो क्या हो जाएगा माइनस वन से प्लस वन, ऐसा करें लिमिट कर दूं मैं डबल सीधे, तो ट्वाइस हो जाएगा किसका a x square plus c का। कांस्टेंट का फंक्शन कैसा होता है, इवन ही होता है, तो एरिया क्या आ गया अपना twice of a x square plus c और बी एक्स वाला पार्ट क्या हो गया जीरो। अब इसको कर लो आप सिंप्लीफाई, क्या हो जाएगा बताओ, एरिया ए आ जाएगा अपना twice of A x cube upon three plus c x, और लिमिट क्या आ जाएगी जीरो से वन, तो क्या हो जाएगा ट्वाइस ऑफ वन रखा तो a upon three plus c, ये आ गया। अब अपन थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, एलसीएम ले लो, तो ए इक्वल टू कितना आ गया टू अपॉन थ्री, अंदर क्या आ गया ए प्लस थ्री सी। अब देखो अपने पास ऑप्शंस जो थे उसमें क्या था, जो एरिया ए है, अच्छा एफ वन और एफ जीरो की फॉर्मेट में दे रखा है, तो आप ये देखो पहले तो नीचे थ्री किसमें आ रहा है, फोर्थ ऑप्शन में आ रहा है, तो एक काम करते हैं पहले तो अपन टू को अंदर ले जाते हैं, तो उसके बाद देख लेंगे अपन जो भी ऑप्शन सेटिस्फाई करेगा। तो टी कितना हो गया two a plus six c. बस अब आपको कुछ नहीं करना, आपको f minus one, F one और एफ जीरो इन तीन की वैल्यू चेक करनी है, क्या ये आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं ना, आपको पता चल जाएगा ऑप्शन कौन सा सही है। तो कर लोगे आराम से इसको चेक कर सकते हो, कर लोगे ना ये तो काम। बताओ एफ जीरो की वैल्यू क्या आएगी, जीरो जीरो सी, तो एफ जीरो की वैल्यू आ गई सी। अब बताओ एफ वन की वैल्यू क्या आएगी, a plus b plus c, और एफ ऑफ माइनस वन की वैल्यू क्या आएगी, a minus b plus c, क्योंकि एक्स जहां पे ऑड पावर में वहां पे माइनस आ जाएगा और जहां इवन पावर है वहां प्लस आ जाएगा। तो इन तीनों को ऐड करके देखो आप, तो बी से बी कैंसिल आउट हो गया, सी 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 कितना हो गया थ्री सी, ए और ए कितना हो गया टू ए, तो इसका मतलब टू ए, तो two a plus six c आ रहा है, इसमें थ्री सी लिख रखा है, और ऑप्शन क्या था अपने पास, अच्छा एफ जीरो में फोर से मल्टीप्लाई किया हुआ है, तो एफ जीरो में फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा फोर सी, तो सिक्स सी हो गया और टू ए हो गया, सही है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड अपना करेक्ट होगा, ठीक है। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या कह रहा है देखो, इफ जीरो से एफ एक्स लिमिट के साथ t square d t equal to दे रखा है अपने को x cos pi x, then f dash nine की वैल्यू क्या होगी। तो एक काम करें पहले तो अपन एफ डैश नाइन की वैल्यू पूछ रहा है वो आपसे, तो ये जो अपने को फंक्शन दिखा है इसमें एफ डैश एक्स कब मिलेगा मेरे को, जब इसमें मैं लिबनिज रूल लगा लूं, पहली बात तो, तो लिबनिज रूल लगा दो आप, दोनों तरफ क्या कर दो आप डिफरेंशिएट, तो क्या मिल जाएगा आपको बताओ, एफ एक्स का whole square into f dash x equal to में क्या आ जाएगा बताओ, प्रोडक्ट रूल, एक्स का differentiation one into cos pi x plus x as it is, cos का क्या हो जाएगा साइन पाई एक्स अपॉन में पाई, कैसा साइन माइनस आ जाएगा, सही है। तो बस अब बताओ क्या कर रहे हैं अपन, एफ डैश नाइन निकालना है तो एक्स की जगह क्या रख दो आप नाइन रख दो, तो एफ डैश नाइन आ जाएगा आपका एफ नाइन का whole square equal to cos nine cos nine pi, cos nine pi का मतलब क्या हो गया कॉस ऑड पाई, और कॉस ऑड पाई की वैल्यू क्या होती है माइनस वन, माइनस एक्स की जगह क्या आ जाएगा नाइन, और नाइन पाई, नाइन पाई तो क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, साइन एन पाई क्या होता है जीरो होता है, तो ये तो क्या हो गया जीरो कंप्लीट। और यहाँ पे क्या बच गया देखो, अब एफ डैश नाइन चाहिए मेरे को, एफ नाइन की वैल्यू निकालनी है, तो बताओ एफ नाइन की वैल्यू निकालनी है तो एक्स की जगह क्या आ जाएगा नाइन आ जाएगा, तो एफ नाइन की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ से, तो ये हो गई आपकी कितना एफ डैश, तो कर लो, हो गया, ठीक है। कैसे हो गया बताओ जल्दी से, F zero sorry F nine, F nine की जो वैल्यू वो निकालनी है, तो आप सिंपली सीधे भी कर सकते हो क्या, टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या हो गया t cube by three, limit क्या है मेरे जीरो से f three equal to x cos pi x. तो क्या आ जाएगा एफ थ्री का whole cube, sorry f x का whole cube upon three equals to क्या आ जाएगा एक्स कॉस पाई एक्स। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आप नाइन रखोगे तो आपके पास एफ नाइन की वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ से एफ नाइन की वैल्यू यहाँ पुट कर देना, एफ डैश नाइन आ जाएगा आपके पास। कर लोगे आराम से, चलें आगे, ठीक है। कर पाओगे नहीं कर पाओगे बोलो ना, upper limit minus lower limit करना है बस, है ना। एफ एक्स का होल क्यूब हो जाएगा यहाँ पर अपॉन थ्री और इक्वल टू में आ जाएगा एक्स कॉस पाई एक्स। तो एक्स की जगह नाइन रख देना, तो एफ नाइन का होल क्यूब बराबर कितना हो जाएगा थ्री इंटू नाइन और कॉस नाइन पाई की वैल्यू हो जाएगी माइनस वन, तो माइनस का ट्वेंटी सेवन यानी कि माइनस का थ्री आ जाएगा, कौन, एफ ऑफ नाइन। ठीक है, कर लोगे, चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। देखो क्या करना है, सबसे पहले अपने को आई ए गिवन है और कह रहा है कि आई ए की अपने को मिनिमम वैल्यू निकालनी है फॉर सम पॉजिटिव ए। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करें अपन इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं। तो देखो क्या लिखा हुआ है, x upon a plus a sine x, x upon a plus a sine x का होल स्क्वायर, और लिमिट क्या है अपनी जीरो से पाई है क्या, यस जीरो से पाई। तो सबसे पहले आप होल स्क्वायर ओपन करोगे तो क्या आ जाएगा जीरो से pi x square upon a square plus a square sine square x plus two x sine x d x. ठीक है, ये इसका होल स्क्वायर ओपन कर लिया अपन ने। अब इसको आप इंटीग्रेट कर लो तो क्या आ जाएगा ये x cube upon three a square plus a square into sine square x का इंटीग्रेशन कैसे करते हैं बताओ, one minus cos two x लिख के, तो वन का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा x, one minus cos two x, cos two x का इंटीग्रेशन क्या होगा बताओ, sine two x upon two, तो ये हो जाएगा साइन टू एक्स अपॉन में टू, होल अपॉन में टू बाहर लिख दिया। ठीक है, लिमिट क्या है अपनी जीरो से पाई, लिमिट लगा देते हैं जीरो से pi plus two, x sine x का इंटीग्रेशन क्या होगा, इसको आप अलग से कर लोगे, एक्स साइन एक्स का इंटीग्रेशन होगा बेटा, इसको आप क्या करेंगे आईबीपी इंटीग्रेशन बाई पार्ट, इसको फर्स्ट मान लेना, इसको सेकंड मान लेना, तो इसकी जो लिमिट आएगी वो आएगी, इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी पाई। ठीक है, और अब आगे चलते हैं थोड़ा सा। अच्छा, इसमें लिमिट लगा दो जीरो से पाई, तो कितना आ गया ये, ये आ गया pi cube upon three a square plus यहाँ पर क्या आ जाएगा, पाई रखोगे तो ये पाई, ये जीरो और जीरो पे कंप्लीट जीरो, तो पाई बचेगा इसका मतलब, तो a square into pi by two बच गया। और लास्ट में क्या चल रहा है टू पाई। अब ये किसकी वैल्यू आई है बताओ, ये वैल्यू आई है अपनी आई ए। अब अपने को इसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी है तो क्या कर लें, डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं कि कहां पर मिनिमम वैल्यू होगी, है ना, value of a for which I a is minimum. तो आई ए जहां पे मिनिमम होगा वहां पे मिनिमम निकालने के लिए क्या करें, पहले पॉइंट निकाल लें कहां पर मिनिमम है। तो एक काम करो बस छोटा सा इसको डिफ्रेंशिएट कर लो आप, I dash ए निकाल लो। तो I dash ए कितना आ गया बताओ, वन अपॉन ए स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, minus two upon a cube, समझ गए ना कैसे, ए की power minus two, minus two आगे आ जाएगा और पावर में से एक कम, तो माइनस टू आगे आ गया और एक कम यानी कि ए क्यूब। टू पाई का तो जीरो हो जाएगा और बीच वाले का हो जाएगा two a, two a pi upon में टू है तो टू से टू कट जाएगा, इक्वल टू जीरो करेंगे तो क्या आ जाएगा, वहां से क्रिटिकल पॉइंट आ जाएंगे। तो यहाँ से ए की जो वैल्यू है ना, इसको सॉल्व करोगे आप तो ए की वैल्यू आ जाएगी plus minus under root of कितना, रूट कितना हो जाएगा, ए की वैल्यू चाहिए तो टू अपॉन थ्री यानी कि टू अपॉन थ्री और ए स्क्वायर का अंडर रूट ए यानी कि यहाँ पे आ जाएगा पाई स्क्वायर, पाई आ जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया अपना क्या, ए की वैल्यू जहां पे मिनिमम या मैक्सिमम होगा। तो अपन क्या करेंगे, अपने पास जो ऑप्शंस हैं ना उसमें कहीं भी नेगेटिव नहीं है तो आपको आगे जाने की जरूरत नहीं है कि अपन मैक्सिमम मिनिमम की कॉन्सेप्ट से निकाल रहे हैं, ठीक है ना। तो आपके पास क्या आ जाएगा, under the root of two upon three into pi. तो कौन सा ऑप्शन सही है, हम्म, देख लो कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर वन सही है शायद, है ना, चेक कर लेना आप आराम से। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 पर चलते हैं। Suppose f, f dash and f double dash are continuous on 0 से e and that f dash e बराबर ऐसा ऐसे दे रखा है, मतलब आपने वो पढ़ लिया आपने क्वेश्चन आराम से, है ना। क्या करेंगे देखो, जिसका वैल्यू निकालना है उसको देखो ध्यान से, और गिवन क्या है अपने को, ये जो गिवन है उसमें क्या है एफ एक्स है और जो फाइंड करना है उसमें एफ डबल डैश एक्स आ रहा है। तो मैं क्या करूं, इसमें इंटीग्रेशन बाई पार्ट लगा दूं, इसको सेकंड फंक्शन और इसको फर्स्ट फंक्शन मान के क्वेश्चन हो जाएगा बड़े आसानी से। तो क्या हो जाएगा बताओ, first function into integration of second, limit लगानी है कहां से कहां तक बताओ, 1 से ई माइनस, अब बताओ आगे क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ फर्स्ट का डिफरेंशिएशन इंटू सेकंड का इंटीग्रेशन, तो एफ डैश एक्स आ जाएगा डी एक्स, लिमिट क्या थी अपनी 1 से ई, ठीक है। चलो खत्म क्वेश्चन, देखो ई रखो आप, एल एन ई की वैल्यू कितनी हो गई 1, तो क्या बच गया f dash e minus L N one की वैल्यू क्या हो गई 0, तो कंप्लीट ये हो गया 0। यहां आ जाओ, अगेन वही काम कर लो आप, इसको मान लो आप सेकंड और इसको मान लो आप फर्स्ट फंक्शन, तो क्या हो जाएगा, दोबारा से करते हैं, ब्रैकेट यूज कर लेते हैं, first function into integration of second, तो क्या बच गया एफ एक्स, इसमें लिमिट चाहिए अपने को 1 से ई माइनस, अगेन वही फर्स्ट का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा इस बार बोलो, माइनस का 1 अपॉन एक्स स्क्वायर और सेकंड का integration f x d x, limit क्या है अपनी 1 से ई, ठीक है। अब देखो ध्यान से, आपको गिवन क्या था f x upon x square, 1 से ई लिमिट में क्या दे रखा था हाफ, तो इस लास्ट वाले की तो वैल्यू तो क्या होगी हाफ हो जाएगी, लेकिन इस माइनस एन को पहले बाहर निकाल लेना, तो ये प्लस का हाफ आ गया आपका, ठीक है। अब यहाँ जाओ, यहाँ पे रखो वैल्यू, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा 1 upon e into f e minus 1 रखोगे तो क्या हो जाएगा 1 अपॉन 1 इंटू एफ वन, सही है। तो ये आ गया माइनस एन बाहर है और यहाँ पे क्या है एफ डैश ई, तो एफ डैश ई की वैल्यू कितनी है बताओ, एफ, अच्छा F dash E, F E और एफ वन सब बराबर हैं और सब 1 के इक्वल हैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा 1, यहाँ 1, यहाँ 1, कर लोगे अब आगे सॉल्व आप, ठीक है। चलो चले नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, इसमें देखो क्या करना है अपने को। देखो ऊपर क्या देखा है अपने को, ई की पावर एक्स और नीचे भी ई की पावर एक्स में, तो क्या करो आप न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव में कन्वर्ट करो। तो आपको याद होगा अपन न्यूमरेटर को चेंज करते हैं किसमें, lambda times of denominator plus उसके डेरिवेटिव में, याद आ रहा है, है ना। तो बस वही कंसेप्ट लगाना है आपको, बस जरूरत ऐसा कोई जरूरी नहीं है, इसी को आप लगाओ। तो आप क्या करो, देखो सीधे सीधे इसको लिख सकते हो, कैसे, जीरो से एल एन टू, इसका डेरिवेटिव क्या आएगा नीचे वाले का बताओ, three e to the power three x, ठीक है, e to power two x का क्या होगा, plus two e to the power two x, minus e की पावर एक्स का क्या होगा, माइनस ई की पावर एक्स, वन का क्या हो जाएगा जीरो। तो ये तो आएगा ऊपर एक टर्म। अब बताओ इसके अलावा क्या बचा, थ्री ई की पावर थ्री एक्स है, यहाँ टू ई की पावर थ्री एक्स है, तो एक ज्यादा हो गया तो एक घटा दो इसमें से। नेक्स्ट टू ई की पावर टू एक्स है, यहाँ ई की पावर टू एक्स है, तो एक ई की पावर एक्स ज्यादा हो गया यहाँ भी, तो एक और घटा दो ई की पावर टू एक्स। यहाँ माइनस का ई की पावर एक्स है, यहाँ ई की पावर है ही नहीं, तो ये प्लस कर दो इसमें, ठीक है। तो ये आ गया अपना क्या, ये आ गया, और लास्ट में क्या है माइनस वन, वो चाहिए, वो इसमें हमने किया नहीं है तो इसमें माइनस वन कर लो, और नीचे क्या है सेम जो भी है, ठीक है। अब देखो ऊपर वाले में से माइनस साइन कॉमन ले लो, तो ये प्लस, ये प्लस, ये माइनस और ये plus, plus plus minus plus, तो कन्वर्ट हो गया पूरा का पूरा नीचे सेम। तो जब आप अलग अलग करोगे, सेग्रीगेट करो, अलग अलग करोगे, तो सेपरेट करने पे क्या होगा, ऊपर वाला नीचे वाले का डेरिवेटिव है, तो यहाँ तो क्या बन गया एफ एक्स अपॉन में, sorry f dash x upon में एफ एक्स का फॉर्मेट बन जाएगा, और माइनस साइन जब कॉमन लिया आपने जीरो से L N two, minus sign जब कॉमन लिया तो ये बन जाएगा तुम्हारा क्या वन, कैंसिल आउट हो जाएगा, है ना। तो कर लोगे आगे सॉल्व, यहाँ तो क्या आ गया एल एन ऑफ नीचे वाला क्या हो जाएगा बोलो, कर दूं इसको मैं, एल एन ऑफ नीचे, नीचे वाला कौन है बताओ, नीचे वाला आएगा e to the power three x plus e to the power two x minus e to the power x plus one, ठीक है ना। और यहाँ पर क्या है वन का इंटीग्रेशन एक्स, और लिमिट अपने को लगानी है जीरो से एल एन टू कंप्लीट उसमें, ठीक है ना, दोनों में। तो लगा लोगे आराम से, एल एन टू रख लोगे, है ना। यहाँ पर एल एन टू रखोगे तो क्या होगा, टू की पावर थ्री कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा। यहाँ पर रखोगे तो क्या होगा, टू की पावर टू यानी कि फोर आ जाएगा, माइनस यहाँ टू आएगा, यहाँ प्लस वन। समझ गए ना क्यों, क्योंकि ई की पावर में लॉग है और लॉग का बेस क्या है यहाँ पर ई, तो वो गायब हो जाएगा। माइनस में क्या बच गया लास्ट में एल एन टू, और बाकी जब जीरो रखोगे तो मुझे लग रहा है जीरो ही हो रहा है क्या, देखो चेक करो, जीरो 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 यानी कि वन और वन टू, वन और टू। अच्छा यहाँ बचेगा क्या बचेगा L N two minus L N two बचेगा, है ना, माइनस एल एन टू और ये माइनस का एल एन टू, और जीरो रखने पे जीरो हो गया, ठीक है। तो अब बताओ क्या हो जाएगा, ये ये तो हो गया चार और आठ और चार बारह, दस ग्यारह, तो ये आ रहा है कुल मिला के L N eleven minus two L N two, तो कितना जाएगा, टू टू जा फोर, ये आ रहा है L N eleven upon four आ रहा है। ऑप्शन क्या थे इसके? अच्छा e to the power t पूछ रहा था तो इलेवन अपॉन फोर आ जाएगा सीधे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, फोर्थ। कैलकुलेशन थोड़ी सी करनी पड़ती है ना, तो उसको आप ध्यान रखें, गलती ना हो वहां पर, है ना। Question number twenty, the value of definite integral this. देखो बेटा क्या करो आप, sine x plus cos x और ई की पावर एक्स मल्टीप्लाई में आ रहा हो तो ई की पावर एक्स साइन एक्स या ई की पावर एक्स कॉस एक्स को देखो कि क्या वो बन सकता है उसमें कहीं। तो मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे ऊपर है e to the power x, नीचे साइन एक्स है, तो ऊपर नीचे क्या करो, ई की पावर एक्स से मल्टीप्लाई कर लो रूट के अंदर, तो ये कुछ ऐसे कन्वर्ट हो जाएगा, sine x plus cos x into ऊपर तो रूट से बाहर आ जाएगा ई की पावर एक्स और नीचे हो जाएगा अंडर रूट ऑफ ई की power x into sine x d x, ठीक है। तो इससे क्या है, बहुत फायदा मिलेगा अभी आपको। देखो अब देखो e to the power x into sine x, इसको आप टी रखो तो ई की पावर एक्स का तो ई की पावर एक्स रहेगा, पहली बार में फंक्शन सेम रहेगा साइन एक्स और साइन का डेरिवेटिव कॉस, तो ई की power x into sine x plus cos x into d x क्या बन जाएगा, पूरा dt बन जाएगा। तो ये पूरा का पूरा जो ऊपर है ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, dt में। तो ऊपर तो हो गया dt और नीचे क्या हो गया, रूट टी। रूट टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, टू रूट टी, तो हो गया खत्म, कहानी खत्म, टू अंडर रूट टी। बताओ लिमिट चेंज करी आपने, नहीं करी, लिमिट चेंज कर लो। जीरो पे वैल्यू क्या आएगी, जीरो पे जीरो आ रही है और पाई बाई टू पे कितनी आएगी, ई की पावर पाई बाई टू, तो जीरो पर जीरो और e to the power pi by two. Solve कर लोगे आराम से। अब कितना आंसर जाएगा बताओ, two under root e to the power pi by four हो जाएगा। क्यों, क्योंकि पावर क्या है, t by pi by two क्या है, रूट में है, तो पाई बाई फोर हो जाएगा। तो कोई ऑप्शन है इसमें टू इंटू ई की पावर पाई बाई फोर, अच्छा नहीं, इन्होंने ऐसे लिख दिया direct, option number third match कर रहा है देखो। अच्छा इसमें कॉस वन भी है, वही मैं सोच रहा दोनों सेम कैसे लग रहे हैं, ठीक है। तो two into e to the power pi by two under root में, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस। If a plus b minus x equal to f x, पड़ी हुई है प्रॉपर्टी अच्छे से, है ना। तो यहाँ पर क्या रहा है, यदि ये एफ एक्स इक्वल है तो बताओ इसके बारे में क्या ख्याल है। तो सबसे पहले तो इसको यूज कर लेते हैं अपन, ए से बी एक्स एफ एक्स बना लिया डी एक्स, ठीक है। अब इसको ये क्या है, आई प्रॉपर्टी यूज कर ली अपन ने, तो I equal to क्या हो जाएगा, ए से b a plus b minus x into f of a plus b minus x d x, ठीक है। अब ये तो लौट के क्या बन जाएगा, पूरा एफ एक्स बन जाएगा और आगे जो है वो वैसे ही रहेगा a plus b minus x और लिमिट क्या है ए से बी आई। अब फर्स्ट और इसको आप क्या कर दो, ऐड कर दो दोनों को, दोनों को ऐड करोगे तो क्या हो जाएगा, टू आई बराबर ए प्लस बी बचेगा बस, बोलो, है ना, a plus b into f x बचेगा, क्योंकि माइनस एक्स एफ एक्स से प्लस एक्स एफ एक्स कट जाएगा, तो क्या बचेगा सिर्फ f x into d x. Limit क्या है अपनी ए से बी, तो टू कहाँ चला जाएगा, नीचे चला जाएगा, तो a plus b upon two into integral. तो कौन सा ऑप्शन आएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड आएगा। चलें आगे, हाँ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22, देखो क्या कह रहा है आपसे, इंटीग्रल की वैल्यू फाइंड करनी है, पावर क्या है, फोर्थ रूट है, यहाँ पर फोर्थ रूट है तो आप एक काम करो x की जगह रख दो t की पावर 4, तो यहाँ से dx बराबर क्या आ जाएगा अपने पास four t cube into d t, तो ये क्या बन गया, ये बन गया 1 से 16, लिमिट भी चेंज हो जाएगी, लिमिट चेंज होगी तो क्या बनेगी, तो 1 पे 1 आ रहा है और 16 पर कितना आ रहा है ये 2 है ना, फोर्थ रूट हो जाएगा तो 2, तो इसका मतलब ये किसमें चेंज हो गया 1 अपॉन, यहाँ आ जाएगा टी स्क्वायर और यहाँ आ गया टी, और ये क्या बन गया four t cube into d t. इसमें कोई दिक्कत नहीं है, सिंप्लीफाई कर लो थोड़ा सा और बताओ क्या बनेगा ये, 1 से 2, ऊपर क्या बच गया 4 तो बाहर निकाल लो, ऊपर बचेगा टी स्क्वायर, कॉमन ले लिया टी और कट कर दिया, ठीक है, ये आ गया। अब प्लस माइनस वन कर दो ऊपर, माइनस वन प्लस वन, तो ऊपर तो क्या आ जाएगा 1 से 2 में t plus one into t minus one, और नीचे क्या है t plus one plus one upon में टी प्लस वन अलग इंटू डी टी, सही है। तो टी प्लस वन से टी प्लस वन कट गया, टी माइनस वन का इंटीग्रेशन करो क्या आ जाएगा t square by two minus t plus में क्या आ जाएगा l n of t plus one, ठीक है। और लिमिट क्या लगानी है अपने को बताओ, लिमिट लगानी है अपने को 1 से 2, तो कर लोगे सॉल्व आराम से, अब रख लोगे वैल्यू, चलें आगे, चलो next question number 23, if the primitive of f x equal to this has the value 3 for x बराबर 1, इसका जो इंटीग्रल है ना f x equal to this का, इसका जो इंटीग्रल है वो क्या है, वैल्यू 3 रखता है x बराबर 1 पर। तो करते हैं, चलो पहले इसको इंटीग्रेट कर लें, तो integration of f x d x क्या आ जाएगा बताओ, इसका इंटीग्रेशन करना है तो क्या हो जाएगा pi cos pi x upon pi कैसा माइनस का, और टू एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन टू, तो x square upon two, two से टू कट गया, माइनस का फोर एक्स आ जाएगा, ठीक है, प्लस सी। अब ये क्या कह रहा है, x बराबर 1 पर जो इसका प्रिमिटिव है वो कितना है 3 है, तो प्रिमिटिव कितना आएगा 3 आएगा। जब x की वैल्यू कितनी रख दोगे आप 1, तो x की वैल्यू 1 रखो तो cos पाई की वैल्यू क्या होगी minus one, minus minus plus, ये पाई से पाई कट गया तो ये प्लस वन आ गया, यहाँ रखो 1 तो 1 का स्क्वायर 1 माइनस ये 4 प्लस सी, तो सी की वैल्यू कितनी आ रही है बताओ, सी की वैल्यू आ जाएगी वन और one two minus two plus two यानी कि फाइव, सी की वैल्यू बेटा आ गई 5। अब ये क्या कह रहा है, तो बताओ set of values of x for which the primitive of f x vanishes, मतलब क्या हो गया कि जो प्रिमिटिव है वो जीरो हो जाए, वो x की वैल्यू क्या होगी। तो एक काम करें अपन छोटा सा बताओ, primitive of f x zero जाना चाहिए, जीरो इक्वल टू क्या बच गया यहाँ पे माइनस का cos pi x plus x square minus का फोर एक्स और सी की वैल्यू आ गई 5। तो यहाँ पे अपने को x की वैल्यू निकालनी है, तो एक काम करो अपने पास क्या ऑप्शन दे रखे हैं 1 2 3 4, चार ऑप्शन है, आप रख के देख लो। तो x की वैल्यू 1 के लिए चेक कर लो पहले, x की वैल्यू 1 चेक करोगे तो क्या ये जीरो आ रहा है कि नहीं आ रहा, तो x की वैल्यू 1 रखी, cos पाई की माइनस वन यानी प्लस वन, ये one minus four plus five, नहीं जीरो नहीं आ रहा, वन बच गया। टू पे चेक कर लो, कॉस टू पाई की वैल्यू क्या होगी, प्लस वन, यानी कि ये आ जाएगा माइनस वन, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट प्लस फाइव, फाइव और फोर नाइन, नाइन, टू पर आ रहा है, टू पर आ रहा है, इसका मतलब ऑप्शन नंबर थ्री भी सही हो सकता है। अच्छा टू सब में आ रहा है, तो एक काम करो आप, ये तो इंटरवल दे रखा है टू से थ्री, ये तो इंटरवल दे रखा है टू से थ्री है ना, बाकी आप इस तरीके से चेक कर लोगे थ्री और फोर के लिए भी, ठीक है। वैसे इसका ऑप्शन नंबर थ्री सही है, ठीक है। चलते हैं आगे, थ्री पे नहीं आएगा है ना, थ्री पर नहीं आएगा, चेक कर लेना आप, नहीं आएगा। और वैसे भी वन पर नहीं आ रहा था ना, वन पर नहीं आ रहा था, मतलब ना तो ये ये सही है और ना ही ये सही है, ठीक है। तो इसका मतलब थर्ड सही है या फिर ये, तो ये भी ओपन इंटरवल में है, इसका मतलब थर्ड ऑप्शन इसका सही होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, देखो क्या कह रहा है, द वैल्यू ऑफ द, अच्छा सिंपल क्वेश्चन है एकदम, डेफिनेट इंटीग्रल है, उसकी वैल्यू पूछी है, तो बताओ क्या किया जाए। जीरो से वन दोनों को अलग अलग कर दें, plus x into e to the power e to power x into e power x d x, ठीक है। दोनों को मैंने क्या कर दिया, अलग अलग कर दिया, सही है। अब इसको आप मान लो फर्स्ट फंक्शन, इसको मान लो सेकंड फंक्शन, इस पूरे को, तो क्या हो जाएगा बताओ, first function into integration of second, आपको दिख रहा है इसका ये डेरिवेटिव बैठा है यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा, e की पावर e की पावर x हो जाएगा सीधे सीधे, समझ में आ गया कैसे, e की पावर x को t रखा तो e की power x into D x तो क्या बन जाएगा dt, और e की पावर t का इंटीग्रेशन क्या होगा, e की पावर t, तो लौट के क्या आ जाएगा, e की पावर e की पावर x। अच्छा आगे क्या है, ये तो आगे लिमिट जीरो से वन माइनस फर्स्ट का differentiation one into integration of second into d x, और लिमिट क्या है जीरो से वन। अब देखो ये और ये दोनों सेम हो गए, तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा इससे, और क्या बच गया ये, इसमें वैल्यू पुट कर लो वन इंटू ई की पावर ई माइनस जीरो, तो ई की पावर ई आंसर आ रहा है इसका मतलब, ठीक है। चेक कर लेना अच्छे से, जीरो जीरो, ठीक है, तो ई की पावर ई आंसर आ जाएगा, इसका मतलब ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा इसका। चलें आगे, चलो question number twenty five, the value of the definite integral this, क्या करोगे बताओ, एक काम करो x को जग, x की जगह tan थीटा रख दो आप, ठीक है। तो x की जगह tan थीटा रखोगे तो कितना हो जाएगा, सिक्सटीन अपॉन में फोर प्लस, अच्छा टेन से काम नहीं चल रहा, क्या रखना पड़ेगा, टू टेन थीटा, क्यों, क्योंकि आगे फोर भी है, याद है ना, a square plus x square में एक्स की जगह रखते हैं अपन ए टेन थीटा, जिससे कि क्या हो ए स्क्वायर कॉमन आ जाए बाद में, है ना। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे फोर टेन स्क्वायर थीटा हो गया। अब बोलो गलत तो नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को। अब बताओ x की जगह ए टू टेन थीटा रखा है तो dx की जगह क्या आ जाएगा, two sec square theta d theta बन जाएगा ये, कोई दिक्कत नहीं है। लिमिट किसमें चेंज होगी बताओ, जीरो पे तो जीरो आ जाएगा, और two into two plus root three पे क्या आ जाएगा, चेक करें, टेन थीटा बराबर two into two plus root three, यानी कि टू प्लस रूट थ्री। तो टेन थीटा की value two plus two plus root three कहाँ पर होती है, ये वैल्यू होती है अपनी पंद्रह डिग्री, यानी कि सेवेंटी फाइव डिग्री पर। और सेवेंटी फाइव डिग्री बोले तो कितना हो गया, सेवेंटी फाइव डिग्री का मतलब हो गया आपका कितना, five pi by six, five pi by twelve हो गया है ना, फाइव पाई बाई ट्वेल्व। चलो आगे सॉल्व करें, फोर कॉमन ले लोगे, सोलह सोलह कट जाएगा, तो वन प्लस टेन स्क्वायर क्या बन गया, सेक स्क्वायर। सेक स्क्वायर का स्क्वायर हो गया, यानी कि सेक की पावर फोर नीचे आ रही है और ऊपर क्या आ रहा है, सेक स्क्वायर। तो क्या बचेगा बताओ, ये बचेगा टू अपॉन में only sec square theta d theta. तो जीरो से क्या आ गई लिमिट, फाइव पाई बाई ट्वेल्व, और यहाँ सेक स्क्वायर थीटा का उल्टा क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा। तो टू तो बाहर निकाल दो या टू को अंदर रहने दो, टू कॉस स्क्वायर थीटा में क्या लगा लोगे आप, one plus cos two theta, और वन प्लस कॉस थीटा का इंटीग्रेशन आपको अच्छे से आता है, अब आराम से कर लोगे इसको सॉल्व। टू से five pi by twelve, one का इंटीग्रेशन होगा थीटा, कॉस का होगा sine two theta upon two, limit लगानी है जीरो से फाइव पाई बाई ट्वेल्व, तो upper limit five pi by twelve रखोगे कितना हो जाएगा, five pi by six. Sine five pi by six की वैल्यू क्या होती है, sine pi minus pi by six, यानी कि साइन पाई बाई सिक्स, तो वन बाई टू हो जाएगी। तो पहले से टू नीचे है तो वन बाई फोर हो गया, माइनस जीरो तो जीरो हो रहा है, तो ये आ गया इसका answer five pi by twelve plus one by four, five pi by twelve plus one by four, one by four आ रहा है ना, और इसमें कितना आ रहा है, फाइव प्लस थ्री पाई। हम्म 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 एक बार चेक कर लो कैलकुलेशन में कहीं दिक्कत हुई कुछ, एक बार देखो, और कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं हुई है तो चेक कर लो कुछ ना कुछ। कितना आ रहा है, एलसीएम लेंगे तो आ रहा है twelve, five pi plus three, और ऑप्शन क्या दे रखा है, अच्छा ठीक है ना, five pi by three, option number four आ जाएगा। चलें आगे, चलो नेक्स्ट देखो section B, part section B, section B का पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, इंटीजर टाइप का, the value of limit t tending to zero. इसका सबसे पहले क्या करो आप, देखो प्यार से इसको लिख लो, L N limit t tending to zero integral zero से t one plus two sine three x whole to the power four upon x, upon में क्या है टी डी एक्स। तो आप देखो जब टी जीरो को टेंड करेगा तो जीरो से जीरो, ऊपर भी जीरो आ गया न्यूमरेटर और नीचे भी क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। So the limit is of the form zero by zero. तो बताओ क्या किया जाए, जीरो बाई जीरो का फॉर्म है, इसका मतलब क्या करें अपन, एल एच रूल लगा लें। एल हॉपिटल रूल क्या कहता है, ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन अलग और नीचे वाले का अलग। तो क्या हो जाएगा, limit t tending to zero t tending to zero, ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन के लिए क्या हो जाएगा, लिबनिज रूल यूज कर लो, तो क्या हो जाएगा one plus two sine three t whole to the power four upon t, और टी का डिफरेंशिएशन वन और नीचे नीचे भी डिफरेंशिएशन वन। अब आ जाओ आगे, अब आप जीरो पुट करोगे तो क्या आ रहा है यहाँ पे देखो, ये तो जीरो हो गया, तो वन, वन टू the power क्या आ रहा है इन्फिनाइट, और वन की पावर इन्फिनाइट की फॉर्म होती है तो अपन क्या करते हैं पता है आपको, एल एन क्या लिखते हैं, ई टू दी पावर जो भी बेस में था one plus two sine three t, इसमें माइनस वन करना है इनटू पावर यानी कि फोर अपॉन टी। लिमिट क्या आएगी बोलो, टी टेंडिंग टू कितना जीरो। ठीक है, दोबारा लिख दूं एक बार मैं इसको, समझ में आ गई बात, आ चुकी है समझ में, तो चलें आगे फिर। बोलो क्या हो जाएगा, limit t tending to zero, एक काम करो वन से तो वन कैंसिल आउट हो गया, क्या बच गया फोर इंटू फोर टू जा eight, eight sine three t upon t, ये आ गया। और अपने को पता है sine x upon x limit x tending to zero हो तो क्या वैल्यू होती है वन, बट यहाँ पर जो फंक्शन है वो क्या है थ्री टी है, तो उसको थ्री से क्या कर लो आप पहले मल्टीप्लाई और डिवाइड, तो देखो sine three t upon three t तो कितना हो गया वन, थ्री एट जा कितना हो गया ट्वेंटी फोर, तो ई की पावर कितना हो गया ट्वेंटी फोर, और ये किसमें था एल एन के अंदर, तो लॉग ई की वैल्यू क्या हो जाएगी वन हो जाएगी, तो क्या आ गया आंसर अपना twenty four, so answer is twenty four. तो आपको फिल करना है बेटा टू फोर ट्वेंटी फोर है ना। चलें आगे, second question, let g x equal to this where f x is continuous on R, if f zero की वैल्यू वन है, जी जीरो की जी जीरो की वैल्यू भी वन है, तो जी डैश जीरो बताना है अपने को। एक काम करो, जी डैश जीरो निकालना है ना, तो पहले तो क्या करो आप इसको एवेल्युएट कर लो जी डैश। अच्छा एक बात और छोटी सी, आपके पास जो इंटीग्रेशन के अंदर है वो क्या है e to the power x and this, तो एक काम करो आप छोटा सा, इसको मान लो सेकंड फंक्शन और इसको मान लो आप फर्स्ट फंक्शन, तो जी एक्स की वैल्यू क्या आएगी बताना जरा मेरे को, देखो देख के क्या होता है तरीका, फर्स्ट फंक्शन जीरो से x f t d t plus f x, ठीक है ये हो गया, into integration of second same रहेगा ई की पावर एक्स माइनस, अब अगेन इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड का तो इंटीग्रेशन करना है तो उसको पहले कर लेते हैं अपन, आसान है। अब फर्स्ट का क्या करना है डिफरेंशिएशन, तो इसमें क्या लगाते हैं अपन लिबनिज रूल, तो क्या हो जाएगा बताओ, ये हो जाएगा एफ एक्स इंटू वन हो जाएगा और एफ एक्स का क्या हो जाएगा एफ डैश एक्स, सही है। अब ध्यान से देखो आप, ये जो इंटीग्रल है ये क्या बन गया ई की power x into f x plus f dash x, तो इसका इंटीग्रेशन तो क्या आ गया सीधे सीधे ई की power x into f x आ गया, माइनस यहाँ पे क्या आ गया ई की पावर एक्स को मल्टीप्लाई करो इससे, तो ई की power x into f x plus e की पावर एक्स को इसमें मल्टीप्लाई करो तो क्या हो जाएगा ई की power x into limit zero से x f t d t.
तो बोलो ये तो कैंसिल आउट हो गया इससे, क्या बच गया अपने पास, ई की पावर एक्स इंटू ये, और ये किसकी वैल्यू आ रही है अभी, जी एक्स की, ठीक है, ये वैल्यू आ गई जी एक्स की। अब जी एक्स आ गया आपके पास, अब आपको क्या चाहिए बताओ, अपने पास क्या क्या है, जी जीरो की वैल्यू तो क्या है जीरो, सही बात है, और प्लस सी, इसका मतलब जी जीरो की वैल्यू तो जी आ जाएगी, इसका मतलब क्या हो गया, इसमें जो सी आया था कि इसमें, इस वाले इंटीग्रल में जो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन आया था, जी जीरो की वैल्यू यदि जीरो दे रखी है तो जी जीरो ये क्या हो गया, जीरो से जीरो में जीरो प्लस सी, तो सी की वैल्यू तो क्या आ गई यहाँ से, ये जीरो है तो जीरो आ गई, तो ये कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन तो क्या हो गया गायब। अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं, सी की वैल्यू जीरो आ चुकी है, अपने पास है जी एक्स और बात हो रही है एफ जीरो की, तो एक काम करें अपन इसमें बताओ जी डैश एक्स निकालना है इसका, तो जी डैश एक्स कितना आएगा बताओ, फर्स्ट फंक्शन इसको मान लो, इसको मान लो कंप्लीट सेकंड फंक्शन, तो फर्स्ट का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, ई की power x into second function zero से x f t d t plus e की power x as it is, second का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा एफ एक्स, तो यहां आ जाएगा एफ एक्स प्लस सी, ये आ गया। ये अपने क्या डेरिवेटिव निकालना है ना, तो फिर कोई जरूरत नहीं प्लस सी की, ठीक है। अब ये बताओ जी डैश एक्स आ गया, अपने को क्या पूछ रहा था, जी डैश जीरो की वैल्यू पूछ रहा है, तो एक्स की जगह आप जीरो रख दो, तो यहां रख दूं मैं, तो जी डैश जीरो बताओ क्या आ जाएगा, जहां जहां एक्स वहां वहां जीरो, तो पहला वाला तो टर्म पूरा जीरो हो गया, सेकंड में क्या आ जाएगा बताओ, e to the power zero into f zero, और एफ जीरो की वैल्यू इन्होंने दे रखी थी अपने को वन, तो वन इंटू ई की पावर जीरो कितना हो गया वन, तो वन आ गया, इसका मतलब क्या आ गया, इसका आंसर आएगा जीरो वन। समझ में आई बात, पहले जी एक्स फाइंड कर लिया अपन ने, उसके बाद उसका डिफरेंशिएशन किया तो जी डैश एक्स आ गया, जी डैश एक्स में एक्स की वैल्यू जीरो रखेंगे तो अपने को जी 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 डैश जीरो की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। चलें आगे, चलो next question number three, for f x equal to this, I one is this and I two is this, then I one upon I two क्या होगा, चलो करते हैं। तो पहले तो ये बताओ मेरे को आप, ये I one है, दोनों का रेशियो निकालना है, तो एक काम करो पहले ये जीरो से पाई बाई टू है तो आप आई टू को चेंज कर लेते हैं जीरो से ए वाली प्रॉपर्टी से, क्या बन जाएगा ये बताओ, एफ ऑफ कॉस एक्स बन गया dx। और जैसा कि मैं यहां पर देख पा रहा हूं ये कैसा है, इवन फंक्शन है cos, cos of pi minus x, देखो लिख के दिखाता हूं, जीरो से पाई, पाई माइनस एक्स, तो क्या बन जाएगा, माइनस का कॉस एक्स आ गया। और ये एफ एक्स जो फंक्शन था वो क्या था, एक्स की power four plus mod x, तो माइनस कॉस एक्स आप जब आप रखोगे तो लौट के क्या आ जाएगा, कॉस एक्स ही आ जाएगा लौट के, क्योंकि लौट के फंक्शन वही आ जाएगा ना, f of minus cos x इसमें रखोगे आप तो लौट के क्या आ जाएगा, कॉस की power four plus cos x का मॉड, यानी पॉजिटिव हो जाएगा वो भी। तो इसका मतलब क्या हो गया, f of minus cos x लौट के क्या आ जाएगा, एफ ऑफ कॉस एक्स, तो ये लौट के क्या आ रहा है, एफ ऑफ कॉस एक्स, तो इसका मतलब क्या हो गया, जीरो से टू ए वाली प्रॉपर्टी अपने इसमें यूज कर ली, तो if f of two a minus x लौट के क्या आ जाए एफ एक्स, तो क्या हो जाएगा ट्वाइस ऑफ लिमिट जीरो से हाफ सीधे कर दो, है ना, तो पाई बाई टू। तो आप दोनों का रेशियो लेना है, तो ये I one है आपके सामने, ये आई टू है, तो I one upon I two बताओ कितना आ जाएगा, टू अपॉन वन आ जाएगा। तो क्या आ गया अपना बताओ, टू इस टू वन, तो क्या आंसर आ जाएगा बेटा, जीरो टू। ठीक है, चलें आगे, next question number four. Let a n equal to this, then limit n tending to infinite के लिए ए एन अपॉन एन की वैल्यू क्या होगी। एक काम करते हैं, पहले सिंप्लीफाई कर लेते हैं इंटीग्रल को। तो देखो एक काम करो, वन माइनस साइन टी को आप रख दो इसमें पहले टी या यू मान लो यू, तो minus cos t d t क्या हो जाएगा डी यू. तो क्या आ गया यहां से u to the power n, ये क्या हो जाएगा two sine t cos t, तो cos t into d t तो क्या बन जाएगा तुम्हारा माइनस का डी यू, तो इसको लिख लूं माइनस का डी यू, और जो टू साइन टी है तो उसकी जगह आ जाएगा two into sine t, sine t की जगह आ जाएगा तो one minus u, sine t की जगह आ जाएगा वन माइनस यू. और लिमिट चेंज कर लेते हैं तो जीरो पे क्या आएगा बताओ, जीरो पे तो आ जाएगा वन और पाई बाई टू पे कितना आ जाएगा जीरो। तो ऐसा करो ये माइनस साइन आ रहा है तो लिमिट को आप इंटरचेंज कर लो, तो क्या हो जाएगा जीरो से वन, बोलो क्या आ गया टू तो बाहर निकाल लो, u की पावर n माइनस यू की पावर n प्लस वन। इसको करना है अपने को integrate with respect to u। चलो तो चल करते हैं। सबसे पहले क्या हो जाएगा बताओ, यहां पर आ गया टू इंटू यू की power n plus one upon n plus one minus u की power n plus two upon n plus two. ठीक है, ये आ गया। ये कौन आया है बताओ, ये मेरा, ये मेरा आया है वैल्यू ऑफ, ये मेरा आया है कभी अभी कौन, ए एन, ये मेरे चल रहा है ए एन। चलो तो करें जल्दी आगे शुरू, थोड़ा सा और आगे चलते हैं। लिमिट क्या है अपनी, जीरो से वन है तो पुट कर दो, तो क्या आ जाएगा बताओ, वन रखोगे तो आएगा one upon n plus one minus one upon n plus two. Zero पे तो क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो ये आ गया अपना ए एन। अब ए एन आ चुका है तो क्या निकालना है, ए एन अपॉन एन, तो ए एन अपॉन एन क्या हो जाएगा बताओ, डिवाइड कर दो इसको एन से, तो इसको जब एन से डिवाइड करोगे आप तो ये कंप्लीट चेंज हो गया बताओ किसमें, a n upon n equal to हो जाएगा टू इंटू, इसको लिख सकते हो आप पता है क्या, n plus one minus n whole upon में n into n plus one, है ना, difference of terms in denominator, minus इस टू को इसमें मल्टीप्लाई कर दो टू, तो इन दोनों में डिफरेंस कितने का है, टू का है, इसलिए मैं इस टू को अंदर ले जा रहा हूं, तो ये क्या हो जाएगा बताओ, ये तो ब्रैकेट क्लोज हो गया, पहले वाला अलग, अब बाद वाला, बाद वाले क्या लिख दोगे इसको आप, n plus two minus n upon में कितना आ गया बताओ, n into n plus two, सही है। इसको आप सेपरेट करो दोनों के नीचे अलग अलग, तो टू इंटू तो क्या आ जाएगा बताओ, वन अपॉन में n minus one upon n plus one, ठीक है, माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा वन अपॉन एन और प्लस का हो जाएगा one upon n plus two, ठीक है। तो एक काम करो, इसको आप सिंप्लीफाई कर लो, एन की value sorry a n upon n है ना, इसमें आपको क्या चाहिए, एन की वैल्यू कहाँ तक टेंड करिए, इन्फिनाइट तक, तो एन की वैल्यू वन से लेके इन्फिनाइट तक आपको पुट करनी है, आप सॉल्व कर लोगे। यहाँ पे तो पता है क्या बचेगा, वन से लेके इन्फिनाइट तक पुट करोगे आप तो ये वन वन का डिफरेंस है ना, तो यहाँ तो वन बचेगा, और यहाँ पता है क्या बचने वाला है, यहाँ बचेगा आपका एक तो one upon one, one upon three, तो one upon three minus one upon one, फिर वन अपॉन टू रखोगे तो वन अपॉन, चलो कर देता हूँ थोड़ा सा मैं, है ना, आ जाओ थोड़ा सा कर दूं मैं, तो ये तो हो गया टू इंटू वन, उसमें रखते हैं ना, तो देखो क्या आ रहा है, one upon n plus two minus one upon n, इसमें रखना है, ठीक है ना। तो क्या आ रहा है देखो, one upon three minus one upon one, one रख दिया, अब टू रखोगे तो one upon four minus one upon two, फिर one upon five minus one upon three, तो यहां से कैंसिल आउट होना शुरू होगा ये, ठीक है ना। तो कौन बच गए यहाँ पर, वन और वन अपॉन टू बच गए, तो यहाँ पे टू इंटू वन माइनस कितना बच जाएगा, थ्री बाई टू, तो कितनी वैल्यू आएगी इसकी, हाफ आएगी, तो half into two, two into lambda पूछ रहा है आपसे, तो टू लेमडा की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। इसका आंसर क्या आएगा बेटा, वन आएगा। इसमें आंसर की में हो सकता है आपको टू आंसर मिले, बट टू नहीं है, वो वन कर दिया गया है उसको, ठीक है ना। तो आपकी जो की चेक होगी वो वन के हिसाब से चेक होगी, तो उसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपका आंसर सही है जीरो वन, ठीक है, करेक्ट कर दिया गया है। चलते हैं आगे, आपको आंसर की में हो सकता है ना जीरो टू मिले, बट आप टेंशन मत लेना है ना, आपकी की चेकिंग वही होगी। हमें देखो next and the last question, question number five, the value of this. तो देखो क्या दिखा है रूट के अंदर आपको वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो आप एक्स की जगह रख दो साइन थीटा, है ना, माइनस ए से ए लिमिट तो है बट उसका कोई फायदा नहीं हो रहा उसमें, है ना। तो एक्स की जगह साइन थीटा रखोगे तो कितना हो जाएगा, डी एक्स बराबर cos theta into d theta, तो ऊपर तो क्या आ गया यहाँ पर cos theta into d theta, और नीचे क्या आ गया बताओ, टू माइनस एक्स यानी कि two minus sine theta into cos theta आ जाएगा रूट से बाहर, ठीक है। तो कॉस से कॉस कट गया। अच्छा लिमिट कहाँ चेंज हो जाएगी, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू, सही है। वन अपॉन में क्या आ गया, टू माइनस साइन आ गया, ठीक है। और लिमिट क्या है अपनी जो भी है, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू। अब साइन की जगह आप हाफ एंगल फॉर्मूला यूज कर लेंगे टेन के टर्म्स में, तो बताओ क्या आ जाएगा, साइन थीटा का क्या होता है conversion, two tan theta by two upon one plus tan square theta by two, तो one plus tan square theta by two ऊपर आ जाएगा, तो one plus tan square theta by two ऊपर आ गया, और एलसीएम लेंगे तो टू कॉमन ले लो, one plus tan square theta by two minus tan theta by two, मैंने टू कॉमन ले लिया, ठीक है, मैंने क्या करा, टू कॉमन ले लिया। ये क्या है, माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू। अब एक काम करो, टेन थीटा बाई टू को आप टी पुट कर दो, तो ऊपर तो क्या आ जाएगा टू डी टी, सही है। टेन थीटा बाई टू को टी पर रखोगे तो क्या हो जाएगा, sec square theta by two into d theta बराबर टू डी टी, तो ये हो गया टू डी टी, और नीचे क्या हो जाएगा two into one plus t square minus t, तो टू से तो टू कट गया। अच्छा लिमिट क्या आ जाएगी, माइनस वन से plus one. Tan theta by two को टी रख रहे हो आप, तो थीटा बाई टू का मतलब कितना हो गया, पाई बाई फोर, तो माइनस पाई बाई फोर पे माइनस वन और प्लस पाई फोर पे प्लस वन दे देगा टेन, तो क्या हो गया, ये हो गया। तो वन अपॉन में क्वाड्रेटिक आ रहा है, इसको आप सॉल्व कर लोगे आसान से, इसका निकाल लोगे वैल्यू। चलो तो कर लेना इसको, वन अपॉन में क्वाड्रेटिक है minus t plus one d t, ठीक है, माइनस वन से प्लस वन कर लोगे इसको सॉल्व, तो इसका जो ऑप्शन है, अच्छा इसका जो आंसर है पी का वैल्यू आ जाएगा। तो ये आपका था Math-Chem 17, इसको अच्छे से कर लें आप, ठीक है। बाकी अगली बार मेहनत करते रहो। Thank you.
Hello students, कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं सब अच्छे होंगे। तो आपके Math-Chem का टेस्ट नंबर 17 का सॉल्यूशन हम देखने जा रहे हैं। केमिकल काइनेटिक्स का टॉपिक है, उम्मीद करते हैं आपका टेस्ट अच्छा गया होगा। देखिएगा, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। A radioactive element gets spilled over the floor of a room. भाई कोई रेडियो एक्टिव पदार्थ है जो कि एक कमरे के फर्श पर फैल गया है। Its half life period is 30 days. If the initial activity is 10 times the permissible value, after how many days will it be safe to enter the room? ठीक है, तो आपको ये बोल रहा है कि भैया अगर इसकी प्रारंभिक सक्रियता अधिकतम अनुमतित मान के 10 गुना है तो कितने दिनों पश्चात कमरे में जाना शेष रहेगा। आपको पता होना चाहिए कि जो भी रेडियो एक्टिव अभिक्रियाएं होती है, रेडियो एक्टिव पदार्थों के विघटन की जो भी रिएक्शंस है वो सारी की सारी फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक को फॉलो करती है। तो अब इस लाइन का आपको पहले मीनिंग समझना है कि इस लाइन का जो है वो हमें मीनिंग समझना है कि यदि इसकी प्रारंभिक सक्रियता अधिकतम अनुमतित मान की 10 गुना है, कि भैया मान लो प्रारंभिक सक्रियता जो है वो कितनी है, एक्स है, अधिकतम अनुमतित मान कितना है, 10x है, ठीक है। तो अब इस लाइन का मतलब यह है कि जब कंसंट्रेशन 10x से घटती घटती जो है वो कितनी हो जाएगी, x हो जाएगी ना, ठीक है, क्योंकि ये अधिकतम अनुमतित मान है, x अधिकतम अनुमतित मान है, यानी कि अगर x तक उसमें रेडियो एक्टिव पदार्थ पड़ा है, x सांद्रता तक पड़ा है, तब कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका मतलब यह है कि भैया हमें सांद्रता करनी है 10x से कहां तक, x लेके जाना है। तो अब मैं ये बोलूंगा फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक के लिए KT is equal to 2.303 और ये log A naught, initial concentration तो कितनी ले लेते हैं 10x, और कितनी करनी है x, 10x से घटकर x होगी तब कमरे में जाना सेफ रहेगा। तो मुझे t निकालना है, अब t के लिए k की जरूरत पड़ेगी और k जो है वो अर्धायुकाल आपको दे रखा है कितना, 30 डेज। तो इन this case k जो है वो हमारे पास हो जाएगी जी 0.693 और डिवाइड बाय कितना आ जाएगा, 30 आ जाएगा। तो यहाँ रख के इसको सॉल्व कर लेते हैं तो t बराबर मेरे पास आएगा 2.303, ये तो कितना हो जाएगा log 10, log 10 की वैल्यू 1, और यहाँ से जो है k की वैल्यू रखूंगा तो मल्टीप्लाई बाय 30 और नीचे जो है वो हमारे पास जो है वो कितना आ जाएगा 0.693, और इसको सॉल्व करोगे तो अप्रोक्सीमेटली ये अपने पास निकल के आएगा कितना, 100 डेज, यानी कि 100 दिनों के पश्चात जो है वो 10x से कहाँ तक आ जाएगा, x तक आ जाएगा। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो भैया अगला क्वेश्चन है अपने पास क्वेश्चन नंबर सेकंड, देखिएगा।
कि आपको ये बोल रहा है कि कंसिडर the reaction, एक रिएक्शन है two A plus B is converting into product, ठीक है। When the concentration of B along was doubled the half life did not change. इसका मतलब ये कि बी की कंसंट्रेशन पर हाफ लाइफ जो है वो डिपेंड नहीं करता है, यानी कि बी की कंसंट्रेशन पर हाफ लाइफ डिपेंड नहीं करता है, और ऐसा तो किसमें होता है, फर्स्ट ऑर्डर में। इसका मतलब बी के रेस्पेक्ट में ऑर्डर कौन सा होगा रिएक्शन का, फर्स्ट ऑर्डर होगा। When the concentration of A alone was doubled the rate increased by two times, ठीक है भैया, ए की कंसंट्रेशन को डबल कर दिया तो रेट जो है वो दो गुना हो गई। इसका मतलब यह है कि भैया ए के रेस्पेक्ट में कौन सी होगी, फर्स्ट ऑर्डर होगी, कि कंसंट्रेशन डबल तो रेट डबल, तो इसका मतलब ए के रेस्पेक्ट में ऑर्डर कौन सा होगा, फर्स्ट होगा। The unit of rate constant, तो इसका मतलब ऑर्डर रिएक्शन का कितना आ गया भैया जी, ऑर्डर रिएक्शन आ गया, सेकंड ऑर्डर की रिएक्शन हो गई। और सेकंड ऑर्डर की रिएक्शन के लिए देखो, किसी भी रिएक्शन के लिए हम बोलते हैं कि जो रेट अपने पास आती है, रेट निकालने का तरीका क्या होता है, mole one minus N litre N minus one, और ये नीचे क्या आ जाएगा सेकंड इनवर्स, यही होता है। तो अब जो है वो सेकंड ऑर्डर के लिए क्या आ जाएगा, मोल इनवर्स, और यहाँ पर क्या आ जाएगा लीटर, और ये क्या आ जाएगा सेकंड इनवर्स, ठीक है। तो ऐसा कोई जो है वो अपने पास ऑप्शन होना चाहिए, और ऐसा एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर कौन सा, फर्स्ट वाला। क्लियर है बात। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन आपको बोल रहा है क्वेश्चन नंबर थर्ड, ये है हमारे पास the rate equation for the reaction two A plus B is converting into C is found to be rate R equal to, आपको ये बोल रखा है आर इक्वल टू है भैया जी के ए की कंसंट्रेशन और इनटू बी की concentration. The correct statement in relation to this reaction is that the, तो इस रिएक्शन के लिए आपको सही स्टेटमेंट पूछा है। सबसे पहला है कि unit of K must be, भैया जी ये कौन से ऑर्डर की रिएक्शन हो गई, आपको रेट लॉ एक्सप्रेशन दे रखा, तो ये सेकंड ऑर्डर की रिएक्शन हो गई, और सेकंड ऑर्डर के लिए अभी हमने बात करा था के की यूनिट जो है वो ये नहीं होती है, ये तो फर्स्ट ऑर्डर के लिए होती है। नेक्स्ट जो है वो आपको बोला value of K is independent of the initial concentration of A and B. भैया जी के की जो वैल्यू है वो ए और बी की इनिशियल कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं करती है, आपको ये बोल रखा है। भैया के जो है वो एक कांस्टेंट होता है, और k is equal to हमारे पास होता है किसी भी रिएक्शन के लिए ए ई की power minus E A upon R T, तो ये डिपेंड करता है टेम्परेचर और दूसरा एक्टिवेशन एनर्जी पर डिपेंड करता है। अगला बोल रहा है rate of formation of C is twice the rate of disappearance of A. भैया जी इसके लिए मुझे चाहिए क्या, रिएक्शन, और इस रिएक्शन के लिए मैं ऐसा बोल सकता हूं माइनस वन बाई टू और ये है D A by D T is equal to, मैं बोलूंगा इसके लिए क्या, minus D B by D T, और ये इक्वल होगा जी plus D C by D T, ऐसा ही होगा ना, ठीक है। तो अब आपको ये बोल रखा है कि rate of disappearance, rate of formation of C is twice the rate of disappearance of A. क्या ये ठीक लग रहा है आपको कि भैया rate of formation of C, ये तो है rate of formation of C, और ये क्या है, rate of disappearance of A, तो रेट ऑफ फॉर्मेशन तो रेट ऑफ डिसअपीयरेंस का क्या है, आधा है, ठीक है, तो ये भी ठीक नहीं है। टी हाफ इज कांस्टेंट, भैया जी ये सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है और सेकंड ऑर्डर रिएक्शन के लिए या किसी भी ऑर्डर रिएक्शन के लिए हम बोलते हैं T half equal to N naught की पावर कितना होता है जी, एन माइनस वन। तो यहाँ पर जो है वो टी हाफ अगर जो है वो इनिशियल कंसंट्रेशन पर डिपेंड कर रहा है तो हम बोलेंगे कि भैया टी हाफ कांस्टेंट नहीं हो सकता, ठीक है। तो अब आपको ये बोल रहा है कि विच, uh, रिलेशन is correct, ठीक है, तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो इनमें से जो है वो केवल सेकंड वाला ठीक रहेगा, क्योंकि ये जो है वो प्रारंभिक सांद्रता पर के की वैल्यू डिपेंड नहीं करती, ये डिपेंड करता है किस पर, एक्टिवेशन एनर्जी पर, दूसरा टेम्परेचर पर। एक्टिवेशन एनर्जी डिपेंड करती है कैटलिस्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। तो भैया जी अगला क्वेश्चन है अपने पास क्वेश्चन नंबर 4, देखिएगा क्या कह रहा है कि the rate of a certain reaction is given by rate is equal to R is equal to आपको दिया भैया के, और ये है H plus की पावर कितनी एन, ठीक। अब आपको बोल रहा है the rate increase 100 times when the pH changes from 3 to 1, कि भैया पीएच को जो है ना, पीएच को आपने जो है वो कहां से कहां तक कर दिया, 3 से 1 तक कर दिया। आप सोचो जरा 3 से 1 तक करूंगा तो H plus ion concentration जो है वो ten to the power minus three to ten to the power minus one होगी, है ना। तो अब आपको ये बोला है कि the order of reaction is, N की वैल्यू पूछी है, मैं ऐसा बोल सकता हूं भैया R one by R two is equal to यहां से आ जाएगा भैया H plus one upon H plus two और इसकी पावर कितनी आ जाएगी, एन आ जाएगी। अब रेट जो है वो क्या हो जाती है भैया, 100 टाइम्स हो जाती है, तो आर वन ये आ जाएगा कितना, hundred R one is equal to, कब, जब आपने H plus की कंसंट्रेशन को पहले थी कितनी ten to the power minus three, फिर हो गई टेन टू the power कितनी माइनस वन, तो ये जो है वो एन कैंसिल हो जाएगा हमारे पास, इधर तो आएगा जी वन बाई हंड्रेड, ये कैंसिल हुआ, इधर जो है वो क्या जाएगा अपने पास ten to the power minus two, यानी कि बोले तो वन बाई हंड्रेड ही होता है ten to the power minus two, तो वन बाई हंड्रेड की पावर कितनी एन, और ये जो है वो कितना एन, तो एन इक्वल टू कितना निकल के आएगा हमारे पास 1, यानी कि ये एक फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है H plus के रेस्पेक्ट में। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट समझ में आया होगा। तो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 5, देखिएगा क्या कह रहा है कि the concentration of the reactant A in the reaction A is converting into B at different time are given below, ठीक है, आपको अलग-अलग टाइम पर जो है वो एक तरीके से कंसंट्रेशन दे रखी है और टाइम दे रखी है कि the rate constant of the reaction according to the correct order of the reaction. आपको एक तो ऑर्डर पूछा है, दूसरा रेट कांस्टेंट भी पूछा है। तो इस क्वेश्चन में आपको रेट कांस्टेंट कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि रेट कांस्टेंट की वैल्यू सब में क्या है, सेम ही है। हमें तो ऑर्डर चेक करना है, तो ऑर्डर जो है वो किससे आएगा, आप ध्यान से देखना, ऑर्डर के आगे जो है वो ऑर्डर हम चेक करेंगे किससे, यूनिट से। अब कैसे चेक करेंगे, तो आपको कंसंट्रेशन दे रखी है, टाइम दे रखा है। यहाँ पर टाइम चेंज कितना आया, टाइम चेंज आया भैया 17, यहां पर टाइम चेंज कितना आया 17, और यहां पर भी टाइम चेंज कितना आया 17, ठीक है, यानी 17-17 मिनट के गैप पर आपको जो है वो कंसंट्रेशन दे रखी है। यहां पर कंसंट्रेशन चेंज कितना आया, ये आया भैया 0.017, यहां कंसंट्रेशन चेंज 0.017 और यहां कंसंट्रेशन चेंज कितना 0.017। भैया एक चीज देखना कि समय में परिवर्तन नियत है और सांद्रता में परिवर्तन भी क्या आ रहा है, नियत आ रहा है। समय में परिवर्तन नियत, सांद्रता में परिवर्तन नियत, ऐसा केवल जो है वो एक ही ऑर्डर की रिएक्शन में होता है और वो कौन सा जीरो ऑर्डर रिएक्शन में होता है, और जीरो ऑर्डर का जो है वो अपने पास हो जाएगा मोलर पर मिनट, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है भैया हमारे पास, तो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। यह आपको बोल रहा कि acid hydrolysis of ester is first order reaction and rate constant is given by, यानी कि एसिड हाइड्रोलाइसिस जो है वो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन और आपको ये रेट कांस्टेंट की वैल्यू दे रखी है we not और वी टी और we infinite की टर्म में, जहां पर we not, V T और V infinite are the volume of standard NaOH required to neutralize acid present at given time. जो भी एसिड है उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए जितना NaOH काम में आ रहा है वो है। If ester is 50% neutralize then, ठीक है भैया देखना जरा कि एस्टर का हाइड्रोलाइसिस हमें करवाना है, तो हाइड्रोलाइसिस जो होता है ये आपको पता होना चाहिए एस्टर का, ये एसिडिक मीडियम में होता है और एसिडिक मीडियम में जब हाइड्रोलाइसिस होगा तो हमारे पास यहां पर आएगा C H three C O O H और साथ में आएगा जी सी टू एच फाइव और साथ में ओ एच, ऐसा होगा। अब T is equal to zero पर मैं कहता हूं कि इसकी कंसंट्रेशन ए नोट है, ये तो एक्सेस में हुआ, ये जीरो, ये जीरो, और जब ये 50% जो है वो न्यूट्रलाइज हो गया या 50% हाइड्रोलाइज हो गया, ये न्यूट्रलाइज का मतलब एक तरीके से यहाँ पर हाइड्रोलाइज होना है, तो at T is equal to 50% तो ये हमारे पास आ जाएगा कितना, ए नोट बाई टू बचेगा, हम्म? इसके एक से एक बनता है तो इसका ए नोट बाई टू, ठीक। और जब इनफाइनाइट आ गया तो ये तो जीरो हो जाएगा और ये कितना आ जाएगा, ये ए नोट आ जाएगा, ऐसा ही होगा। अब ध्यान से समझना कि इनिशियल जो we note होगा, इनिशियली, इनिशियली तो कोई एसिड यहां पर प्रेजेंट होगा नहीं, तो इनिशियली जो NaOH का वॉल्यूम होगा वो किसके लिए होगा, वो इस H plus को न्यूट्रलाइज करने के लिए होगा। क्लियर है बात। फिर जब टी टाइम आएगा तो टी टाइम पर कितना वॉल्यूम काम में आ रहा है, VT, है ना, तो टी टाइम पर जो VT होगा ना, ये वास्तव में किस किस की वजह से होगा, ये N naught by two plus H plus, मतलब इन दोनों की वजह से जो है वो VT अपने पास होगा। तो अब एक चीज मैं ऐसा बोल सकता हूं यहां से कि जो ए नोट बाई टू है ना, ये अपने पास प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके, we not, या फिर मैं इसको ऐसे भी बोल सकता हूं एक चीज कि जो VT है, VT क्या है कि टी टाइम तक जितना टोटल वॉल्यूम काम में आ चुका है, यानी कि इसके कारण प्लस इसके कारण, इन दोनों के कारण, उसको मैं क्या बोलूंगा, उसको मैं VT बोलूंगा। तो VT is equal to इसके कारण कितना आयतन काम में आया, V naught, और फिर जो है वो इसके कारण जो है वो कितना आयतन काम में आएगा, मान लो ए नोट बाय टू, ठीक है, इतना आयतन अपने पास काम में आएगा। तो यहाँ से मैं ऐसा बोल सकता हूँ, इसको जो है थोड़ा सा हम सॉल्व कर लेते हैं। तो V T minus V naught, ठीक है, और टू इज इक्वल टू क्या आ जाएगा अपने पास, ए नोट। एक तो ये रिलेशन आया। फिर जो है वो यहाँ पर देखना कि ए नोट, अब ये क्या है, ये इनफाइनाइट पर, तो इनफाइनाइट पर जो भी अपने पास एक्चुअल में ये वॉल्यूम काम में आएगा वो किस किस के कारण आएगा, तो वो आएगा भैया इस H plus और इस ए नोट के कारण। तो मैं बोलूँगा कि V infinite, ठीक, यहाँ से अपने पास आ जाएगा A naught plus H plus के कारण कितना है, we note. तो यहाँ पर मैं ए नोट की वैल्यू पुट कर देता हूँ, तो ए नोट की वैल्यू पुट करूँगा तो V infinite is equal to A naught is equal to two V T minus two V naught plus कितना आ जाएगा we not, ये कैंसिल होगा तो हमारे पास आएगा भैया जी टू वी टी माइनस कितना we not. तो ये अपने पास we infinite की वैल्यू निकल के आएगी। तो ये ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, थर्ड। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो भैया क्वेश्चन नंबर सात देखिएगा आपको क्या कह रहा है। सात नंबर क्वेश्चन जो है वो आपको ये बोल रहा है कि भैया कंसिडर द फॉलोइंग रिएक्शन, ठीक है, रिएक्शन दे रखी है कि the reaction is of first order in each direction, यानी कि ये भी फर्स्ट ऑर्डर है और ये भी फर्स्ट ऑर्डर है, with the, with an equilibrium constant of ten to the power four for the conversion of chair form to boat form. मतलब ये है कि चेयर फॉर्म से बोट फॉर्म में जाने के लिए जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, यानी ये एक्चुअल में पीछे की तरफ की बात कर रहा है, ठीक है। तो ये इक्विलिब्रियम कांस्टेंट जो है वो आपको दे दिया chair form to boat form, ठीक है। फिर आपको आगे बोल रखा है कि भैया ई की पावर माइनस का E A upon R T की वैल्यू आपको दे दी at 298 kelvin with pre exponential factor of ten to the power twelve, यानी कि ए की वैल्यू भी आपको दे दी है, ठीक है। Apparent rate constant K A at 298 kelvin is, K is equal to हमारे पास होता है भैया ए ई की power minus E A upon R T, ठीक है। अब यहाँ पर के की वैल्यू जो है वो आपको एक्चुअल में क्या पूछा है, rate constant is equal to K A, ठीक है। आपको फॉरवर्ड रिएक्शन का रेट कांस्टेंट पूछा है, ठीक। तो यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ भैया, ये रेट कांस्टेंट है मान लो फॉरवर्ड रिएक्शन का, अब सारी चीजें आपको दी है तो डेटा अगर मैं यहाँ पर रखूँगा तो मेरे पास ये आएगा, ए की वैल्यू तो आपको दे दी कितनी, टेन टू the power twelve, और ई की power minus E A upon R T, ये सीधा सीधा दिया है three point four point three five into ten to the power minus eight, ठीक है। अब समस्या ये है कि भैया ये के कौन सा है, ये जो है वो के ए है या के बी है। तो देखिएगा, तो अब देखना कि इसको पहले मैं थोड़ा सा सॉल्व कर लेता हूं, तो ये कैंसिल होगा, ये मेरे पास आ जाएगा भैया चार पॉइंट तीन पाँच और ये गुणा दस की घात कितना आएगा चार, ठीक है। अब ये के कौन सा है, ये के ए है या के बी है, तो समझिएगा आपको ये बोल रखा है कि the reaction is of first order in each direction with an equilibrium constant of ten to the power four.
यानी आपको इस रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दिया है और इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के इक्विलिब्रियम हम जानते हैं क्या होता है, ये होता है भैया जी के ए अपॉन के बी, है ना, यही होता है। तो अब आपको तो के ए की वैल्यू पूछी है, तो के ए इज इक्वल टू मेरे पास निकल के आएगा के इक्विलिब्रियम इंटू के बी, यही होगा। तो के इक्विलिब्रियम है ten to the power four into K B. तो एक्चुअल में जो है ना, अब आपको आगे वाली लाइन में लिखा है for the conversion of chair form to boat form, इस रिएक्शन से इस रिएक्शन के लिए जो है वो ई की पावर दे रखी है, इस रिएक्शन से इस रिएक्शन के लिए आपको ए की वैल्यू दे रखी है। इसका मतलब ये जो वैल्यू आई है ये एक्चुअल में किसकी है, ये केबी की वैल्यू है, क्योंकि आपको ये दोनों डेटा जो है बैकवर्ड रिएक्शन के लिए दे रखे हैं। तो मैं यहाँ पर जो है वो वैल्यू पुट कर देता हूँ, क्योंकि मुझे तो के ए की वैल्यू निकालनी है। तो केबी की वैल्यू ये आ गई मेरे पास कितनी, four point three five into ten to the power four, और मेरे पास जो के ए इज इक्वल टू इतना है, तो यहाँ पर रखूंगा तो कितना आ जाएगा ten to the power minus eight, और ऐसा एक ही ऑप्शन है, option number second. Next question की तरफ हम बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर देखिएगा आठ, आठ नंबर क्वेश्चन जो है वो आपको ये बोल रहा है कि एक chemical reaction was carried out at 300 kelvin and 280 kelvin, the rate constant were found to be K one and K two respectively. ठीक है, अब आपको ये बोल रहा है कि देखो एक तो 300 केल्विन पर रिएक्शन करवाई तो 300 केल्विन पर कितना है, K1 है, फिर जो है वो रिएक्शन ओके 300 केल्विन पर तो K2 है, 280 केल्विन पर करवाई तो है कितना K1, और K1 और K2 का रिलेशन जो है वो आपसे पूछ रहा है। तो भैया इस केस में आपको ये पता होना चाहिए कि अगर हम क्या करते हैं, किसी भी रिएक्शन का टेम्परेचर 10 डिग्री सेंटीग्रेड या 10 केल्विन से बढ़ाते हैं तो रिएक्शन की रेट क्या हो जाती है, डबल हो जाती है। तो इस केस में हम ये बोलेंगे भैया जी K two by K one is equal to mu, और ये आ जाएगा T two minus T one by कितना 10, और म्यू की वैल्यू कितनी लेंगे 2, तो यहाँ पर मेरे पास आएगा भैया K two by K one is equal to mu, mu की वैल्यू तो आ गई 2, और डिफरेंस कितना है T two by T one का, यह है ट्वेंटी बाय टेन, तो ये हमारे पास कैंसिल होगा। तो मैं ऐसा बोलूंगा कि K two is equal to, ये मेरे पास निकल के आ गया भैया कितना फोर के वन। ओके, देखो जरा कि फोर के वन ये आना चाहिए, लेकिन थोड़ा सा जो है वो हिंदी में देखा तो पता चला क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा आपने के वन के टू को जो है ठीक नहीं लिया, जो पहले सही लिया था वो ही सही था। मैं एक बार क्वेश्चन को वापस से रिपीट कर देता हूं। A chemical reaction was carried out at 300 kelvin, यानी कि 300 केल्विन पर कितना है के वन है, और 280 केल्विन पर कितना है के टू है। इसका मतलब के टू की वैल्यू क्या होगी, कम ही होगी। और यहां पर मैं ऐसा बोलूंगा इस बार कि K one by K two is equal to mu की पावर, और यहां पर आ जाएगा T one minus T two by ten. ठीक है, तो अब ये आएगा तो K one by K two is equal to दो, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी बाई टेन, यानी कि मैं ऐसा बोलूंगा कि K one is equal to four K two या K two is equal to आ जाएगा हमारे पास कितना पॉइंट टू फाइव के वन। ठीक है ना, ये साइन जो है वो उल्टा पुल्टा ले लिया था तो इसकी वजह से जो आंसर गड़बड़ आ रहा था। तो भैया ये अपने पास जो है वो कौन सा होगा, थर्ड वाला जो है वो इसमें ठीक रहेगा। कंसेप्ट इसका ये है कि भैया प्रत्येक 10 डिग्री सेंटीग्रेड या 10 केल्विन बढ़ाने पर एक तरीके से रिएक्शन की रेट जो है वो क्या हो जाती है, डबल हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन अपने पास है भैया क्वेश्चन नंबर 9। देखिएगा, in a reaction 2A plus B is converting into 3C, the concentration of A decreases from 0.5 mole per liter to 0.3 mole per liter in 10 minute. 10 minute में कंसंट्रेशन इतनी से इतनी हो गई। The rate of production of C during the period, ठीक है, आपको ये बोल रखा है देखना कि A की कंसंट्रेशन जो है, यानी कि मैं एक काम करता हूँ dA by dt निकाल लेता हूँ। तो dA by dt कैसे निकालूंगा, change in concentration upon change in time. तो चेंज इन कंसंट्रेशन कितना है, 0.2 divide by change in time कितना आ गया अपने पास, 10 आ गया। तो dA by dt की वैल्यू अपने पास निकल के आ गई। अब आपको बोल रहा है the rate of production of C, तो इसके लिए रिलेशन क्या आएगा, minus half dA by dt is equal to plus one by three D C by D T. और आपको वैल्यू जो है वो इसकी पूछा है dc by dt की, है ना। तो rate of production of C, तो plus dc by dt is equal to ये मेरे पास आ जाएगा भैया three by two minus d A by D T, ठीक है। और इसकी वैल्यू जो है वो अभी हमने निकाली है कितनी, 0.2, ठीक है, बाय 10, और ये कितना आ जाएगा मल्टीप्लाई बाय थ्री बाय टू, तो ये कैंसिल हुआ, कितना आ जाएगा three into ten to the power minus two, या फिर बोल दो point zero three mole litre inverse, और ये साथ में minute inverse, option number fourth. Next question की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो है वो अपने पास है भैया क्वेश्चन नंबर 10। देखिएगा क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 10 है इन द फॉलोइंग ग्राफ, ये ग्राफ आपको दे रखा है, ठीक है, और फिर the slope of line A B give the information of, भैया ये ग्राफ हमें बनाना है, तो आप सोचो जरा कि कैसे बनाएंगे। रिलेशन ये कहता है कि log K is equal to log A minus E A upon दो पॉइंट तीन सौ तीन और ये आर और ये वन बाय टी। तो भैया ये ग्राफ जो है वो लॉग के और वन बाय टी के बीच में है, तो ये वाला क्या हो जाएगा, स्लोप हो जाएगा। तो स्लोप अपने पास कितना आया, माइनस का ई ए अपॉन two point three zero three R, ये हमारे पास स्लोप आया है, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा, थर्ड is correct. अगर इसी क्वेश्चन में जो है वो यहाँ पर ग्राफ जो है वो एल एन के के बीच में होता और उधर जो है वन बाई टी होता, तो यहाँ पर दो पॉइंट तीन सौ तीन नहीं आता, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन अपने पास है भैया क्वेश्चन नंबर 11। देखिएगा क्या कह रहा है कि for a reaction P A plus Q B, ठीक है, product the rate law expression is, आपको इसका ये रेट लॉ दे रखा है। तो अब आपको ये बोल रखा है कि देखो इसकी मॉलिक्यूलरिटी तो हो जाएगी कितनी, पी प्लस क्यू, और इसकी ऑर्डर जो है वो हो जाएगा कितना, वन प्लस एम। तो भैया अगर ये सरल अभिक्रिया है तो, तो दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे, और जटिल अभिक्रिया के लिए दोनों बराबर हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। तो ये तो चीज डिपेंड करती है किस पर, मैकेनिज्म पर। तो यानी P plus Q और वन प्लस एम ये बराबर हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते, तो मे बी और नॉट मे बी जो है वो इक्वल हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है भैया क्वेश्चन नंबर 12। देखिएगा क्या कह रहा है बारह नंबर है कि graph between the concentration of product and time of A is converting into B. ठीक है, graph between concentration of the product, कहने का मतलब है ये प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन है, एक्स क्या है, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन। तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन टाइम के साथ क्या हो रही है, लीनियरली बढ़ रही है, स्ट्रेट लाइन। तो ऐसा किसमें होता है, x is equal to K T, यानी x proportional to t, ये आता है भैया जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए। और जीरो ऑर्डर रिएक्शन की जो रेट है ना वो टाइम के साथ साथ क्या रहती है, हमेशा कांस्टेंट रहती है। तो इसका मतलब ये है कि भैया जीरो ऑर्डर की रेट जो है वो टाइम के साथ कांस्टेंट रहनी चाहिए, minus D A by D T की वैल्यू कांस्टेंट रहनी चाहिए, और ऐसा एक ही ग्राफ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिएगा थर्टीन, आपको ये बोल रहा है कि भैया जी formation of NO2F from NO2 and F2 as per the reaction is a second order reaction. ठीक है, is a second order reaction, ये ओवरऑल रिएक्शन जो है वो सेकंड ऑर्डर की है। ठीक है, और इनमें से बोल रहा है first order with respect to NO2 and first order with respect to fluorine. तो यानी कि R is equal to हमारे पास आ जाएगा भैया फ्लोरीन की पावर वन और यहां पर आ जाएगा NO2 की पावर कितनी, one. If NO2 and fluorine are present in a closed vessel in ratio two ratio one, ये दोनों जो है वो इनिशियली दो रेशियो वन के रेशियो में कंटेनर में है। फिर आपको ये बोल रहा है at a constant temperature with an initial total pressure of three ATM, total दोनों का मिला के थ्री एटीएम और दोनों टू रेशियो वन में है, इसका मतलब दो एटीएम तो किसका है, NO2 का, और एक एटीएम किसके कारण है, फ्लोरीन के कारण है। फिर आपको आगे बोल रहा है क्या, what will be the total pressure in the vessel after the reaction is complete, कि अगर रिएक्शन जो है वो कंप्लीट हो गई तो उसके पश्चात जो वो टोटल प्रेशर जो है वो कितना हो जाएगा। तो भैया सीधा सा काम इधर देखिएगा जरा कि हम ये बोलेंगे कि two N O two plus F two is converting into two N O two F. अभी इसका प्रेशर दो एटीएम, इसका प्रेशर कितना एक एटीएम, ये कितना होगा जीरो। और भैया इसका दो इसके एक के साथ कंप्लीटली रिएक्शन कर रहा है, तो जब ये जीरो हो जाएगा और ये जीरो हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा दो, यानी कि कुछ है ही नहीं इस क्वेश्चन में। एक्चुअल में ये तो मोल कंसेप्ट जैसा क्वेश्चन है, कितना हो जाएगा भैया प्रेशर दो एटीएम हो जाएगा जब रिएक्शन क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है भैया क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, देखिएगा क्या कह रहा है कि how much faster would a reaction proceed at 25 degree centigrade than 0 degree centigrade if the activation energy is 65 kilo joule. ठीक है भैया, टेम्परेचर दे रखा है, इसके साथ ही आपको एक्टिवेशन एनर्जी दे रखी है, तो कंसेप्ट हम लगाएंगे log K2 by K1 is equal to, ये आएगा भैया हमारे पास EA upon 2.303 आर, और यहाँ पर अंदर आ जाएगा one by T one minus one by T two. इस कंसेप्ट से हम सॉल्व करेंगे। आपको क्या करना है, केवल K two by K one की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पर जो है ई ए की वैल्यू दे रखी है सिक्सटी फाइव किलो, किलो का मतलब कितना हो गया थाउजेंड, और ये हो गया जी दो पॉइंट तीन सौ तीन। आर की वैल्यू कितनी ले लूँ, पच्चीस बटे तीन ले लेता हूँ, अप्रोक्सीमेटली आंसर आ ही जाएगा। टी वन जो है वो इनिशियली टेम्परेचर कितना है भैया, जीरो डिग्री है, तो यानी कि T one is two seventy three, या इसको जो है वो डायरेक्टली मैं लिख देता हूँ, तो नीचे तो हमारे पास आ जाएगा भैया two seventy three into two ninety eight, क्योंकि जीरो से कितना कर दिया पच्चीस, और डिफरेंस कितने का आया ट्वेंटी फाइव का आया, ठीक है। तो भैया इसको जो है वो सॉल्व करते हैं तो ये ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव कैंसिल हुआ, ठीक है, और बाकी इसको सॉल्व करोगे तो ये अप्रोक्सीमेटली आएगा वन पॉइंट जीरो वन टू कुछ इस तरीके का फिगर आएगा। तो यहाँ से लॉग हटाओगे तो एग्जैक्टली हटाओगे तो K two by K one की वैल्यू हमारे पास निकल के आएगी कितनी, इलेवन, ठीक है। तो ये है अपना क्वेश्चन नंबर कौन सा, फोर्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, तो अगला देखिएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ये आपको क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है भैया, consider the elementary reaction sequence shown in the figure, ठीक है। ये हर एक रिएक्शन जो है वो कैसी है, एलिमेंट्री रिएक्शन है। फिर आपको ये बोला कि which of the following question are correct, इनमें से कौन सी ठीक है, है ना। तो यहाँ पर देखिएगा ए से बी में गया तो के वन, बी से सी में गया तो के टू, ठीक है। फिर ए से डी में गया तो के फोर, और इधर जो है वो गया तो अपने पास के थ्री, ठीक है। तो अब आपको ये बोल रखा है कि D A by D T, है ना, D A by D T, D C by D T, या फिर आपको जो है वो D D by D T, इन सब की वैल्यूज क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है। तो यहां से देखना जरा कि D A by D T, ठीक, यानी कि एक तरीके से ये अपने पास हो गया minus D A by D T, A के विलुप्त होने की दर, ठीक। ए जो है वो इधर भी जा रहा है और ए इधर भी आ रहा है, दोनों तरफ जा रहा है, यानी कि एक तरीके से आप ऐसा बोल सकते हो A is converting to B and A is converting into D. ये के वन हो गया, ये के फोर हो गया, ठीक है। तो इस रिएक्शन के लिए मैं बोलूंगा ओवरऑल, ओवरऑल ए के विलुप्त होने की दर क्या है, तो भैया ये इधर भी विलुप्त हो रहा है और ये इधर भी विलुप्त हो रहा है, दोनों डायरेक्शन में विलुप्त हो रहा है। तो अब इसने देखो एक लाइन बोली है कि ये रिएक्शन कैसी एलिमेंट्री रिएक्शन है। तो एलिमेंट्री रिएक्शन इसका मतलब ये कौन सी होगी, फर्स्ट ऑर्डर की हो गई, क्योंकि ये यहाँ पर मॉलिक्यूलरिटी ए की कितनी है, वन है। तो अब इसके लिए मैं बोल सकता हूँ ओवरऑल ए के डिस मतलब ए के टूटने की जो रेट है वो किस किस के बराबर होगी, यहाँ अगर आर वन है, यहाँ अगर are to है, तो दोनों के ऐड के बराबर होगी। तो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि भैया देखो माइनस का, या फिर आप ऐसा बोल सकते हो कि R one is equal to K one और कंसंट्रेशन ऑफ ए, और R two is equal to यहाँ पर क्या आ जाएगा के फोर और कंसंट्रेशन ऑफ कितना आ जाएगा ए आ जाएगा, एक तरीके से ऐसे ही कंडीशन आएगी। और इस रिएक्शन के लिए जो ओवरऑल ऑर्डर होगा हमारे पास वो, या ओवरऑल रेट होगी, जिसको मैं क्या बोल रहा हूँ minus D A by D T, तो वो इन दोनों के सम के बराबर आना चाहिए, यानी K one of A प्लस क्या आना चाहिए, के फोर ऑफ ए, ऐसा आना चाहिए। माइनस को इधर मैं भेज देता हूं तो D A by D T is equal to हमारे पास निकल के आएगा क्या, माइनस का के वन ए और यहां पर आ जाएगा माइनस का के फोर ए। ऐसा एक्सप्रेशन आएगा D A by D T के लिए, ठीक है। और D A by D T के लिए आपको रिलेशन ऐसा दे रखा है, तो भैया ये वाला रिलेशन क्या है, गलत है, क्योंकि यहाँ पर क्या आना चाहिए, बीच में माइनस आना चाहिए था। फिर नेक्स्ट जो है वो अपन उसको चेक करते हैं, D C by D T को चेक करते हैं। तो भैया देखो जरा डी सी और डी टी, ठीक है, इसको चेक करेंगे। तो आप एक चीज देखना कि सी जो है वो बन रहा है, कुछ ऐसी कंडीशन आ रही है, एक तो डी से सी आ रहा है यानी के थ्री, और दूसरा जो है वो बी से सी आ रहा है, और ये किससे आ रहा है, के टू से। तो वो जो क्योंकि सी बन रहा है तो डीसी बाय डी टी ये किस किस के बराबर होना चाहिए, इधर वाली रेट प्लस इधर वाली रेट दोनों के। इसको मैं बोल देता हूं भैया आर वन, इसको मैं अगेन बोल देता हूं are to, तो ये किसके बराबर होना चाहिए, ये R one plus R two के बराबर होना चाहिए, है कि नहीं। तो अब मैं जो है वो आर वन के लिए ऐसा लिखूंगा, R one is equal to K three और कंसंट्रेशन ऑफ डी, और R two is equal to K two और कंसंट्रेशन ऑफ बी। तो यहां पर हमारे पास एक्सप्रेशन आएगा जी D C by D T is equal to K three D plus K two B. क्या ऐसा ही एक्सप्रेशन आ रहा है, K three D plus K two B, बिल्कुल ऐसा ही एक्सप्रेशन आ रहा है, ठीक है। फिर जो है वो अपने पास डी के लिए कैलकुलेट करते हैं, तो भैया डी के लिए कुछ ऐसी कंडीशन है कि ये तो के फोर, ये डी, और फिर ये के थ्री और ये सी। इसको मैं आर वन बोल देता हूँ, इसको are to बोल देता हूँ। तो अब एक चीज देखना जरा कि आर वन से तो बन रहा है और are to से टूट रहा है, तो ओवरऑल रेट कितनी होगी, R two minus R one कर दूंगा, है ना। तो मैं ऐसा बोलूंगा भैया D D by D T is equal to क्या होना चाहिए, R two minus R one होना चाहिए। तो अब R two is equal to तो मैं बोलूंगा भैया के थ्री इंटू डी, और R one is equal to मैं बोलूंगा क्या, के फोर इंटू ए, है ना। तो मेरे पास आएगा भैया जी D D by D T is equal to R two minus R one, यानी K three D minus K four A. ऐसा कोई एक्सप्रेशन जो है वो यहां से निकल के आना चाहिए था, जबकि ऐसा कोई एक्सप्रेशन यहां पर नहीं है। तो केवल कौन सा ठीक होगा, बी वाला ठीक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, तो क्वेश्चन नंबर 16 देखिएगा क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 16 जो है वो आपको ये बोल रखा है कि भैया given that for a reaction of order n the integrated, यानी ये nth order reaction के लिए इंटीग्रेट, इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन आपको दी है, ठीक है, where C naught and C are the values of reactant concentration at the start and of t time, where is the relationship between T three by four and T one by two ठीक है, तो where T three by four time required to C to become, मतलब ये है कि टी थ्री बाई क्या है कि सी जो है वो घटकर सी नोट बाई फोर हो जाए वो टाइम है, और टी हाफ जो अपने पास नॉर्मली होता है वो ही टाइम है। यानी कि किसी भी एंथ ऑर्डर रिएक्शन के लिए आपको टी थ्री बाई फोर और टी वन बाई टू के बीच में क्या पूछा है, रिलेशन पूछा है। तो पहले तो मैं इसको टी थ्री बाई फोर निकाल लेता हूं, तो के is equal to आ जाएगा वन बाई टी, ये आ जाएगा कौन सा थ्री बाई फोर, और ये आ जाएगा एन माइनस वन, और यहाँ पर आ जाएगा वन बाय, अब सी की वैल्यू जो है वो कितनी कर दी, सी नॉट बाय फोर कर दी, तो इसकी जगह जो है वो सी नॉट बाय फोर और इसकी पावर कितनी आ जाएगी एन माइनस वन, फिर माइनस, और ये आ जाएगा भैया सी नॉट, ठीक है, ये आ जाएगा अपने पास क्या, ओके सी नॉट और इसकी पावर कितनी एन माइनस वन। तो ये तो आ गया अपने पास टी थ्री बाई फोर। दूसरा है टी हाफ, तो टी हाफ के लिए बोलूंगा K is equal to one by T one by two, ठीक है, और ये आ जाएगा एन माइनस वन, और फिर इधर जो है वो दूसरा अपने पास बचेगा वन बाय, जब टी हाफ है तो सी कितना हो जाएगा, सी नॉट बाई टू हो जाएगा, तो ये हो जाएगा भैया जी सी नॉट बाई टू की पावर कितनी एन माइनस वन, और माइनस यहाँ आ जाएगा वन बाई सी की पावर कितनी N minus one, one by C naught की पावर एन माइनस वन। दो इक्वेशन है, दोनों को जो है क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं, या फिर दोनों का के तो क्या रहेगा, इक्वल ही रहेगा, तो दोनों इक्वेशन को हम क्या कर देते हैं, इक्वल कर देते हैं। तो ये इक्वल और ये इक्वल, दोनों इक्वेशन जो है अगर इक्वल हो गई तो यहाँ से n minus one, n minus one से क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे पास जो एक्सप्रेशन निकल के आएगा, मुझे आगे ब्लैंक पेज की जरूरत पड़ेगी, तो इसको जो है मैं आगे निकाल लेता हूँ, वापस से एक बार देखना पड़ेगा कि भैया हमारे पास जो इक्वेशन थी k is equal to one by T, और यहाँ था एन माइनस वन, और यहाँ पर अपने पास आया वन बाय सी की पावर कितनी n minus one minus one by C naught की पावर कितनी एन माइनस वन, ठीक है। ऐसे ही इक्वेशन थी। अब जो है वो दो इक्वेशन बनानी है, तो एक इक्वेशन में तो हमारे पास one by T three by four, ठीक है, और यहाँ पर हमारे पास देखो इसको मैं डायरेक्टली सॉल्व कर रहा हूँ, तो ये कितना हो गया सी नॉट बाई फोर, तो सी नॉट की पावर एन माइनस वन और ऊपर चार की पावर हो जाएगी कितनी एन माइनस वन, फिर minus one by C naught की पावर अगेन कितनी हो गई एन माइनस वन, और ये इक्वल होगा भैया वन बाय टी हाफ के, है ना, और यहाँ पर अपने पास हो जाएगा दो की पावर कितनी एन माइनस वन, और नीचे सी नॉट की पावर कितनी n minus one minus one by C naught की पावर कितनी एन माइनस वन। मैंने डायरेक्टली लिख दिया। यहाँ पर जो है जो चीज कॉमन आ रही है तो ध्यान से देखना, वन बाय सी नॉट की पावर एन माइनस वन, ये चीज क्या आ रही है, कॉमन आ रही है, तो इसको कॉमन लेके कैंसिल कर देता हूँ, तो one by T three by four is equal to, अंदर तो यहाँ पर तो मेरे पास बचेगा यहां पर तो मेरे पास बचेगा फोर की पावर क्या, एन माइनस वन और माइनस वन, ठीक, इज इक्वल टू दूसरी तरफ one by T half is equal to, और यहां पर जो है मेरे पास बचेगा दो की पावर कितनी, एन माइनस वन और ये कितना, माइनस वन। तो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि भैया जी T half is equal to, यहां पर तो मेरे पास आ रहा है टू की power n minus one minus one और नीचे आ रहा है फोर की power n minus one minus one, ठीक, और T three by four into T three by four. देखो जरा ऐसा ही कुछ एक्सप्रेशन अपने पास अपन को देखने को मिल रहा है। और भाई इसको मैं सॉल्व करूंगा तो ये मेरे पास निकल के आएगा। देखो आपको आंसर जो है वो टी थ्री बाई फोर के टर्म में निकालना है, तो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि T three by four is equal to T one by two और यहां पर आ जाएगा चार की पावर कितनी, एन माइनस वन और माइनस वन डिवाइड बाय दो की पावर कितनी, n minus one minus one, और इसको हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा भैया दो की power n minus one plus one. ऐसा कुछ एक्सप्रेशन आना चाहिए कि T three by four equal to T half into two की power n minus one plus one, ठीक है। और ऐसा चेक करते हैं कि कोई एक्सप्रेशन है या नहीं है। तो भैया क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में T three by four is equal to two की power n minus one plus one, ऐसा T three n minus one plus one, ऐसा ये रहा। ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो अपने पास क्या जा रहा है भैया, ठीक जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है क्या रहेगा, सही रहेगा। ये है भैया अपने पास क्वेश्चन नंबर कौन सा, सिक्सटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपको कि if for a reaction in which A converts to B, the reaction carried out at constant volume and T temperature T, ठीक है भैया, result into following reaction, partial pressure जो है, ध्यान से देखना कि ए का जो पार्शियल प्रेशर है या बी का पार्शियल प्रेशर लीनियरली इंक्रीज हो रहा है और ए का जो पार्शियल प्रेशर है वो लीनियरली डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। और आगे क्योंकि तीनों ही ऑप्शन में आपको रिएक्शन जो है वो ऐसी दे रखी है, A is converting into three B, तो मान लिया कि भैया रिएक्शन तो चलो ये ही रहेगी, ठीक है। अब पार्शियल प्रेशर लीनियरली इंक्रीज हो रहा है और पार्शियल प्रेशर लीनियरली डिक्रीज हो रहा है, तो ऐसा किसमें आता है, अभी मैंने कहा था भैया इसका पार्शियल प्रेशर ले लो या इसकी कंसंट्रेशन ले लो, x equal to या x proportional to T, x equal to K T, तो लीनियर का रिलेशन जो है वो केवल और केवल किसमें आता है, जीरो ऑर्डर रिएक्शन में आता है, बाकी कहीं पर भी लीनियर का जो रिलेशन है वो नहीं आएगा। तो भैया ये रिएक्शन कैसी होगी, रिएक्शन जो जीरो ऑर्डर की होनी चाहिए क्योंकि बाकी कहीं पर भी लीनियर रिलेशनशिप नहीं आता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन देखिएगा।
क्वेश्चन नंबर 18 जो है वो आपको कह रहा है कि भैया एक रिएक्शन है A is converting to B और इसके लिए आपको दे रखा के ए। तो एक तो मेरे को दे रखा भैया K A is equal to ten to the power fifteen और ये आया ई की power minus two thousand divide by T, और एक आपको दे रखा है C is converting to D, इसको आपने बोल रखा है K C ten to the power fourteen और ई की power minus thousand by T. Clear? अब आपको बोल रहा है temperature T kelvin at which K A is equal to K C, है ना। तो भैया दोनों को इक्वल कर देते हैं, तो ये आएगा ten to the power fifteen E की पावर माइनस का two thousand by T is equal to ten to the power fourteen E की पावर माइनस का थाउजेंड बाय टी। ये कैंसिल हुआ तो ये कितना आया टेन और ई की पावर माइनस का टू थाउजेंड बाय टी और ये आया ई की पावर माइनस का थाउजेंड बाय टी। ठीक है, दोनों तरफ लॉग ले लेते हैं, तो लॉग लूंगा तो ये हमारे पास आएगा भैया L N ten minus two thousand by T is equal to इधर आएगा माइनस का थाउजेंड बाय टी। अब इसको जो है वो क्या करेंगे, टेन बेस पर तो हम कोई कैलकुलेशन करते नहीं है, तो इसको जो है वो मैं लॉग मतलब ई बेस पर कैलकुलेशन नहीं करते तो टेन बेस पर बदलूंगा तो ये आ जाएगा दो पॉइंट तीन सौ तीन और यहाँ पर क्या आएगा लॉग टेन, और इसको जो है वो मैं अगर इधर लेके चला जाऊं तो मेरे पास जो है वो ओवरऑल वैल्यू निकल के आएगी two thousand T minus thousand T. तो ये हमारे पास कितना बचेगा, ये आ जाएगा भैया थाउजेंड बाय टी, और यहाँ से लॉग दस कितना होता है, एक होता है, तो टी बराबर हमारे पास आ गया thousand upon two point three zero three और ये क्या आएगा केल्विन। ठीक है ना, तो ऑप्शन नंबर जो है वो फोर्थ सही है। तो उम्मीद करते हैं आपने क्वेश्चन ठीक किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 19 देखिएगा क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 19 है फॉर the reaction, एक रिएक्शन आपको दे रखी है NO2 plus CO और आपको आगे बोल रहा है एक्सपेरिमेंटल रेट एक्सप्रेशन, यानी ओवरऑल सेकंड ऑर्डर की रिएक्शन है ये और NO2 के <clears throat> respect में। इसका मतलब इस रिएक्शन में हो सकता है CO जो है वो कोई इंटरमीडिएट हो। ठीक है, तो the number of molecules of CO involve in the slowest step, सबसे स्लो स्टेप पे CO के कितने मॉलिक्यूल आएंगे, तो भैया ये तो हम बता नहीं सकते बिना मैकेनिज्म के, ये चीज जो है वो मैकेनिज्म पर डिपेंड करती है, है ना। तो हम कैसे बता पाएंगे मैकेनिज्म के बगैर, नहीं बता पाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर 19 के बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number 20, the chemical reaction, आपको एक रिएक्शन दी है two O three is converting into three O two produces as follows. तो भैया इसका स्लो स्टेप ये है और स्लो स्टेप से मैं बोलूंगा R equal to K O three और ये क्या आएगा O की कंसंट्रेशन। अब आप देखना जरा मेन रिएक्शन में कहीं पर भी O नहीं है, इसका मतलब ये जो O है ये क्या है, एक इंटरमीडिएट है, और इंटरमीडिएट की कंसंट्रेशन कभी भी रेट लो एक्सप्रेशन में नहीं लिखी जाती है। तो अब इस इंटरमीडिएट को आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से हटाना पड़ेगा। तो ऊपर वाले रिएक्शन में मैं के इक्विलिब्रियम की वैल्यू अगर मैं लिखूं तो के इक्विलिब्रियम इक्वल टू आएगा concentration of O two concentration of O divide by concentration of O three. तो यहाँ से मैं O की कंसंट्रेशन निकल के मेरे पास आएगी K equilibrium into O three डिवाइड बाय क्या आएगा, O2 आएगा। यहाँ रख देते हैं तो आर इक्वल टू मेरे पास आएगा भैया जी के इक्विलिब्रियम, ठीक है, और के एक पहले से है, O3 एक पहले से है, O की जगह मैं लिख सकता हूँ भैया O3 divide by क्या आ जाएगा, O2 की कंसंट्रेशन, है ना, यही आएगा। तो अब मैं इसको जो है वो एक नया कांस्टेंट बोल देता हूँ, मान लो के डैश बोल दिया, O3 O3 जो है वो क्या हो गया, O3 का स्क्वायर, और ये हो गया भैया O2 minus one. Overall rate expression हमारे पास कुछ ये वाला आने वाला है, यानी कि option number second is correct. Next question की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है भैया क्वेश्चन नंबर 21। तो क्वेश्चन नंबर 21 आपको बोल रहा है rate constant of reaction can be expressed by Arrhenius equation as, ये रेट कांस्टेंट है। In this equation EA represent, EA किसको प्रदर्शित करता है, तो आपको the energy above which all the colliding molecules will react, इससे ज्यादा एनर्जी पर सारे के सारे टकराने वाले अणु जो है वो रिएक्ट करेंगे। तो भैया ऐसा कभी नहीं होता है, सारे के सारे टकराने वाले अणु के बीच में रिएक्शन नहीं होती है, रिएक्शन वही होती है या फिर प्रोडक्ट वही बनता है जहां पर मॉलिक्यूल्स की जो टक्कर है या जो कोलेजन है वो एक सही डायरेक्शन में हो और सही ओरिएंटेशन में हो, है ना। तो ये वाला तो ठीक नहीं है। The energy below which colliding molecules will not react, बिल्कुल भैया EA होता क्या है, EA से ज्यादा एनर्जी है तब तो टकराने वाले मॉलिक्यूल जो रिएक्ट कर सकते हैं, EA से कम एनर्जी है तो टकराने वाले मॉलिक्यूल जो है वो कभी भी रिएक्ट नहीं करेंगे। तो the energy below which colliding molecules will not react. Total energy of reacting molecules at a temperature T, भैया टोटल एनर्जी को तो क्या बोलते हैं हम, थ्रेशोल्ड एनर्जी बोलते हैं। फिर जो है वो the fraction of molecules with energy greater than the activation energy of the reaction, तो ये जो फ्रैक्शन है ये तो हमारे पास होता है भैया ई की पावर माइनस का E A upon R T, ये होता है fraction of molecule which is colliding और which is converting into product, ठीक है ना। तो नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है भैया जी क्वेश्चन नंबर 22। तो क्वेश्चन नंबर 22 देखिएगा, एक रिएक्शन आपको दे रखी है, ठीक है, बेंजीन डाइएजोनियम सॉल्ट है ये, कॉपर के साथ हीट किया तो क्लोरोबेंजीन और N2 जो है वो बन रहा है। Half life is independent of concentration of reactant, इसका मतलब ऑर्डर जो है वो रिएक्शन का कौन सा होगा, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन होगा, है ना। After 10 minute volume of N2 gas is 10 litre and after complete reaction it is 50 litre, कि भैया 10 मिनट बाद में जो है वो इसका वॉल्यूम 10 लीटर हो जाता है और जब रिएक्शन पूरी हो जाती है तो ये कितना हो जाता है, 50 लीटर हो जाता है। तो आप देखना जरा कि रिएक्शन हमारे पास ऐसी है और आपको जो है पूछा क्या है इसमें, आपको तो रेट कांस्टेंट पूछा है। तो हमारे पास रिएक्शन ये है, इसको कॉपर के साथ हीट किया तो एक तो हमारे पास बना क्या, क्लोरोबेंजीन, और साथ में जो है वो नाइट्रोजन गैस यहाँ से क्या हो गई, बाहर हो गई। तो अब t is equal to zero पर मैं कहता हूँ जी इसकी कंसंट्रेशन ए नोट है, ये जीरो रहेगा, ये जीरो रहेगा। फिर जब 10 मिनट की बात कर रहा है at t is equal to 10, तो मैं कह देता हूँ ये हो गया ए नोट माइनस एक्स, ये हो जाएगा एक्स और ये हो जाएगा एक्स। तो कहने का मतलब ये है कि एक्स इज प्रोपोर्शनल टू 10, है ना। क्यों? क्योंकि x क्या है, नाइट्रोजन का वॉल्यूम है, तो x प्रोपोर्शनल टू 10। फिर जो वो एट इनफाइनाइट पर t इक्वल टू इनफाइनाइट, क्योंकि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है तो इनफाइनाइट पर खत्म होगी, तो ये तो जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा ए नोट और ये ए नोट, तो ए नोट प्रोपोर्शनल टू कितना, 50, क्योंकि जब रिएक्शन खत्म हो जाती है तो वॉल्यूम कितना होता है, 50 होता है। अब मुझे तो k निकालना है, तो K T is equal to होता है जी 2.303 लॉग, यहाँ तो आएगा ए नोट और नीचे आएगा ए नोट माइनस एक्स, यही होता है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए। तो ए नोट, तो एक काम करता हूँ, इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट बोल देता हूँ, इसको सेकंड बोल देता हूँ, है ना। और एक काम करेंगे कि फर्स्ट में से सेकंड घटा देंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा भैया ए नोट माइनस एक्स, ये प्रोपोर्शनल आ जाएगा कितना, 40 के। तो दो चीजें चाहिए, एक तो ए नोट चाहिए, एक ए नोट माइनस एक्स की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर जो है वो मैं बोलूंगा k is equal to 2.303 और जो है वो t कितना दे दिया 10, और लॉग ए नोट तो कितना है 50 divide by A naught minus x कितना आ जाएगा, 40 आ जाएगा, है ना। तो ये कैंसिल, लॉग फाइव बाई फोर और लॉग फाइव बाई फोर बोले तो कितना आ जाएगा 1.25। Option number second is correct. तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 देखिएगा क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 23 आपके पास है कि भैया consider the reaction A is converting into B, ठीक है, कि the concentration of both the reactant and the product varies exponentially with time. दोनों के दोनों जो है वो एक्सपोनेंशियली चेंज हो रहे हैं टाइम के साथ साथ। आप खुद सोचना कि ए की कंसंट्रेशन तो एक्सपोनेंशियल डिक्रीज होगी और बी की कंसंट्रेशन एक्सपोनेंशियल क्या हो सकती है, इंक्रीज हो सकती है। ऐसा ही ग्राफ आ सकता है। Which of the following figure correctly describe the change in the concentration of reactant and product with time. भैया देखना जरा, ए की कंसंट्रेशन जो है वो डिक्रीज हो रही है और बी की कंसंट्रेशन जो है एक्सपोनेंशियली इंक्रीज हो रही है, लेकिन ये इस तरीके से इंक्रीज हो रही है, ठीक है। अब एक चीज देखना, रिएक्शन जो है वो कैसी है, रिएक्शन तो रिवर्सिबल है और रिवर्सिबल रिएक्शन है तो इक्विलिब्रियम भी आना चाहिए और इक्विलिब्रियम के बाद में कंसंट्रेशन चेंज नहीं आना चाहिए, जबकि यहाँ पर जो है लगातार इनकी कंसंट्रेशन इसके अकॉर्डिंग जो है क्या होगी, ये इधर चेंज होगा और ये इस तरफ चेंज होगा। तो भैया ये वाला ग्राफ जो है पॉसिबल नहीं होगा, है तो ये भी एक्सपोनेंशियली, लेकिन ये ग्राफ पॉसिबल नहीं है क्योंकि कंसंट्रेशन जो है वो थोड़ी देर बाद में इक्विलिब्रियम आना चाहिए, थोड़ी देर बाद में कंसंट्रेशन कांस्टेंट हो जानी चाहिए। और भैया इसमें देखना टाइम चेंज हो रहा है लेकिन थोड़ी देर बाद में कंसंट्रेशन चेंज नहीं हो रही है, ये एक्सपोनेंशियल इंक्रीज हो रहा है, ये एक्सपोनेंशियली डिक्रीज हो रहा है। यहाँ पर जो है ये लीनियरली इंक्रीज हो रहा है और यहाँ पर ये लीनियरली डिक्रीज हो रहा है, तो इसलिए जो केवल कौन सा जाएगा, option number second is correct. Next question की तरफ बढ़ते हैं। तो भैया क्वेश्चन नंबर 24 देखिएगा, आपको ये बोल रहा है कि the rate constant K one for the reaction is 2.3 into ten to the power minus two second inverse. अच्छा जी, यानी कि एक फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। फिर आपको बोल रहा है which equation give below describes the change of N two O five with time, ठीक है। तो एन टू ओ फाइव और टाइम का जो है वो सही कौन सा है रिलेशन, तो आपने विलहेल्म इक्वेशन का नाम सुना होगा, क्या होती है, A T is equal to A naught E की पावर माइनस क्या होता है, के टी होता है, है ना। या फिर आप इसको ऐसे भी बोल सकते हो A naught is equal to A T और ई की पावर क्या आ जाएगा, के टी आ जाएगा, ऐसे भी बोल सकता हूँ। तो ए नोट है वो तो है जीरो पर कंसंट्रेशन, ए टी जो है वो है टी टाइम पर कंसंट्रेशन। तो इसको मैं ऐसे लिख दूंगा कि N two O five naught is equal to N two O five at T time E की पावर जो है कितना आ जाएगा, के टी। आप चाहो तो जो है वो दोनों तरफ लॉग ले सकते हो, या फिर जो है इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ concentration of N two O five naught divide by N two O five T is equal to E की पावर कितना, के टी। दोनों तरफ लॉग ले लेंगे तो हमारे पास आएगा भैया जी एल एन, और यहाँ एल एन आ जाएगा तो ये जो है वो पावर किधर आ जाएगी, पावर जो है वो सामने आ जाएगी, यानी कि अपने पास ऐसी कंडीशन आएगी के टी। तो एक तो ये वाला एक्सप्रेशन है, है ना, या फिर आप इसको इस एक्सप्रेशन के फॉर्म में भी लिख सकते हो। तो भैया ये वाला एक्सप्रेशन तो होगा नहीं, क्योंकि यहाँ पर क्या दे रखा है, ए की पावर माइनस के टी दे रखा है, तो ये तो होगा नहीं, केवल कौन सा होगा, फोर्थ वाला ठीक रहेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो भैया क्वेश्चन नंबर 25 देखते हैं कि for a certain reaction of order n the time the time of half change T half is given by this equation where K is rate constant and C naught is initial concentration. भैया एक चीज देखना, हमें ये पता है कि किसी भी रिएक्शन के लिए जो टी हाफ होता है, कोई भी रिएक्शन हो तो किसी भी रिएक्शन के लिए टी हाफ की जो वैल्यू है ये प्रोपोर्शनल होती है वन बाई ए नोट की पावर क्या, एन माइनस वन, है ना। या फिर मैं इसको ऐसे भी बोल सकता हूं कि ये प्रोपोर्शनल होगा ए नोट की पावर कितनी, वन माइनस एन के, है कि नहीं। तो यहां पर देखना ये वाली पूरी चीज तो क्या है, कांस्टेंट है, तो मैं यहां पर बोल सकता हूं कि टी हाफ जो है ये प्रोपोर्शनल आ रहा है भैया सी नोट की पावर वन बाई टू, ठीक है, सी नोट या ए नोट बोल दो। तो यहाँ पर जो है पावर क्या हो जाएगी हमारे पास, हमारे पास one minus n equal to कितना हो जाएगा ये point one minus n is equal to point five, ठीक है ना, one minus n equal to कितना आएगा पॉइंट फाइव। तो यहाँ से एन की वैल्यू निकल के आ जाएगी हमारे पास कितनी, जीरो पॉइंट फाइव, है ना। तो option number fourth is correct. Next question की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 देखिएगा। 26 नंबर क्वेश्चन जो है इसमें आपको जो है तीन अलग अलग रिएक्टेंट दे रखे हैं और तीनों के रेस्पेक्ट में चेंज इन कंसंट्रेशन है, अलग अलग एक्सपेरिमेंट में इनकी कंसंट्रेशन और फिर रेट भी दे रखी है। अब आपको करना क्या है, आपको जो है एबीसी के रेस्पेक्ट में रेट कैलकुलेट करनी है। तो आप देखिएगा कैसे करेंगे। तो भाई सबसे पहले जो है मैं कोई भी वो दो एक्सपेरिमेंट ले लेता हूं जिनमें जो है ए और बी या कोई भी दो रिएक्टेंट कांस्टेंट हो। तो फर्स्ट एंड फोर्थ में देखना, फर्स्ट एंड फोर्थ में ए भी कांस्टेंट है, बी भी कांस्टेंट है, यानी कि रिएक्शन की रेट जो है वो केवल किस पर डिपेंड करेगी, रिएक्शन की रेट केवल सी पर डिपेंड करेगी। तो आर जो है ये प्रोपोर्शनल है भैया जी सी की कंसंट्रेशन की पावर कितनी, एन के। तो यहां से जो है वो पहले मेरे पास रेट है कितनी, 8.08 और नीचे आ जाएगा सिक्स पॉइंट फोर सिक्स फोर, ठीक है, और ये आ जाएगा हमारे पास ten to the power minus three और ये आ जाएगा ten to the power minus two. कब कंसंट्रेशन को कर दिया पॉइंट जीरो टू से पॉइंट जीरो एट, कंसंट्रेशन को कर दिया पॉइंट जीरो टू से पॉइंट जीरो एट, ठीक है, और इसकी पावर जो है वो कितनी हो जाएगी हमारे पास, एन हो जाएगी। क्लियर है बात? तो ये मेरे पास जो है वो क्या हुआ, कैंसिल हुआ। ये जो है वो कितना, आठ ट्वेंटी चौसठ, तो one by eight is equal to one by four की पावर कितना आएगा हमारे पास, एन आएगा, है ना। तो इसको जो है मैं ऐसे लिख सकता हूँ वन बाय टू की पावर कितना, थ्री, और इधर जो है वन बाय टू की पावर कितना हो जाएगा, टू एन, तो टू एन इक्वल टू कितना, थ्री, तो एन इक्वल टू आ जाएगा कितना, थ्री बाय टू। तो सी के रेस्पेक्ट में जो है वो ऑर्डर आएगा थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू इसमें तो है नहीं, थ्री बाई टू इसमें तो है नहीं, तो या तो ये होगा या फिर ये होगा। तो बाकी के दो भी मैं चेक कर लेता हूँ। तो भैया जी देखना जरा कि नेक्स्ट जो है यानी कि सी के रेस्पेक्ट में तो आ गया थ्री बाई टू। अब कोई भी जो है वो दो एक्सपेरिमेंट ऐसे ले लेते हैं जिनमें सी कांस्टेंट रहे और ए, या तो सी और बी कांस्टेंट रहे या फिर ए और सी कांस्टेंट रहे, ऐसे कोई दो एक्सपेरिमेंट है क्या? तो भैया देखना जरा, इसमें यहाँ से यहाँ पर सी कांस्टेंट है, लेकिन यहाँ पर जो है वो ए और बी दोनों चेंज हो रहे हैं, तो ये तो मैं ले नहीं सकता। फिर जो कोई दूसरा एक्सपेरिमेंट देखते हैं, ये और ये ले लेता हूं मैं, दूसरा और तीसरा। कैसे, इसमें ए कांस्टेंट है, सी के लिए मुझे पता है इसकी वैल्यू कितनी होगी, इसका ऑर्डर होगा कितना, थ्री बाई टू, तो बी के लिए ऑर्डर आ जाएगा। तो इन दोनों एक्सपेरिमेंट से मैं बोलूंगा आर प्रोपोर्शनल बी की पावर जो है मान लो ऑर्डर एक्स है और सी की पावर कितना, सी का ऑर्डर है कितना, थ्री बाई टू। तो वही चीज है कि भैया आर वन पहले मेरे पास है, ये है जी टू पॉइंट जीरो वन, ये है six point zero three, ten to the power minus ten to the power minus three से कैंसिल हो जाएगा। बी की कंसंट्रेशन हो रही है भैया जीरो पॉइंट दो से कितना, एक पॉइंट आठ, और पावर कितनी एक्स, और सी की कंसंट्रेशन जो है पॉइंट जीरो दो से पॉइंट एक आठ, और पावर कितनी हो जाएगी इसकी, थ्री बाय टू हो जाएगी। क्लियर है बात? तो अब देखिएगा ये कितनी बार कैंसिल होगा, तीन बार कैंसिल होगा, और ये जो है वो कितनी बार जाएगा, ये नौ बार जाएगा, और ये जो है वो कितनी बार, ये भी नाइन बार। तो हमारे पास जो है ये आ जाएगा one by three is equal to one by nine की पावर कितनी एक्स, और ये आ जाएगा वन बाई नाइन की पावर कितनी थ्री बाय टू। तो भैया पावर जो है ऐड हो जाएगी, तो one by three is equal to one by nine की पावर कितनी आ जाएगी वन पॉइंट फाइव प्लस एक्स। तो इसको जो है मैं ऐसा लिख सकता हूँ, ध्यान से देखना कि one by three is equal to one by three की पावर ये कितनी आ जाएगी two one point five plus x. तो दोनों है जो बेस बराबर है तो पावर भी क्या होगी बराबर होगी, तो two one point five plus x is equal to कितना आ जाएगा वन आ जाएगा। तो यानी one point five plus x is equal to कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो इसको इधर ले जाओ तो हमारे पास x is equal to आ जाएगा भैया point five minus one point five, बोले तो कितना बचेगा माइनस का एक बचेगा। तो ओवरऑल जो है वो b के रेस्पेक्ट में ऑर्डर आ गया कितना माइनस एक। तो भैया b के रेस्पेक्ट में माइनस एक इसमें नहीं है, ये तो पहले ही काट दिया था, तो कौन सा बचा फोर्थ वाला बचा। आप चाहो तो आप a के रेस्पेक्ट में भी ऑर्डर कैलकुलेट कर सकते हो। तो ये है भैया अपने पास क्वेश्चन नंबर कौन सा ट्वेंटी सिक्स। फिर आएगा हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, देखिए क्या कह रहा है।
क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि the inversion of cane sugar produces with half life of 500 minute at pH 5 for any concentration of sugar. However if pH is 6 the half life changes to 50 minute. आपको ये बोल रहा है शुगर की कुछ भी कंसंट्रेशन रखो, ठीक है, पीएच 5 पर ये जो है वो कितनी है 500, यानी कि शुगर की कोई भी कंसंट्रेशन है जो टी हाफ है वो कितना हो रहा है 500 मिनट हो रहा है। तो इसका मतलब यह है कि टी हाफ जो है वो शुगर की कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं कर रहा है। इसका मतलब शुगर के रेस्पेक्ट में ऑर्डर कौन सा होगा, फर्स्ट होगा। तो इसका मतलब शुगर के रेस्पेक्ट में फर्स्ट ऑर्डर, वैसे तो एक ही ऑप्शन है अपने पास शुगर के रेस्पेक्ट में जिसपे फर्स्ट ऑर्डर है। फिर जो ये भी चेक कर लेते हैं कि जब पीएच 5 था पहले, फिर पीएच 6 कर दिया तो हाफ लाइफ 500 से जो कितना हो गया, 500 से 50 हो गया। तो अब चेक कर लेते हैं। अभी मैंने आपको कहा था कि भैया टी हाफ ये प्रोपोर्शनल होता है वन बाय एन नोट की पावर कितना, एन माइनस वन के, है ना। या फिर इसको मैं ऐसा भी बोल सकता हूं, ये प्रोपोर्शनल होगा एन नोट की पावर कितनी, वन माइनस एन के, है ना। तो यहां पर मैं बोलूंगा पहले टी हाफ कितना था 500, फिर कितना हो गया 50। कब, जब H plus की कंसंट्रेशन पीएच 5 का मतलब कितना है concentration ten to the power minus five, फिर पीएच 6 कर दिया यानी ten to the power minus six कर दी, ये हो गया वन माइनस एन, ये कैंसिल हो गया, कितना आएगा 10, ये कैंसिल हो गया, ये हमारे पास आ जाएगा भैया ten to the power minus one. तो ओवरऑल ये यहाँ पर कितना हो जाएगा एन माइनस वन हो जाएगा। तो n minus one is equal to कितना वन, तो एन इक्वल टू कितना आएगा हमारे पास एन इक्वल टू, ओके, तो इसको थोड़ा सा ठीक से सॉल्व कर लेते हैं। तो भैया ये मेरे पास आ रहा है कितना 10, और ये जो है नीचे कितना बचेगा एक बटा दस की घात माइनस एक, तो दस की घात माइनस एक का मतलब कितना हो गया, ऊपर जाएगा तो 10 और वन माइनस एन, तो one minus n equal to कितना वन, कैंसिल, तो एन इक्वल टू कितना आएगा भैया जी जीरो आएगा। तो भैया ये अपने पास कौन सा ऑप्शन जाएगा, second option is correct. Next question की तरफ बढ़ते हैं। तो भैया अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, देखिएगा क्या कह रहा है। 28 नंबर क्वेश्चन है, for the reaction two N two O five is converting into four N O plus O two, the concentration of N O two increases by two point four into ten to the power minus two litre inverse mole litre inverse in 6 second. ठीक है, तो मैं काम करता हूँ NO2 के रेस्पेक्ट में रेट निकाल लेता हूँ। तो NO2 की, की प्रोडक्ट है तो मेरे पास आएगा plus D N O two by D T is equal to change in concentration कितना आ रहा है 2.4 गुणा दस की घात माइनस दो upon change in time, time कितना आ रहा है 6 सेकंड आ रहा है। ठीक है, तो ये हमारे पास आ जाएगा भैया ये 10, तो ये हमारे पास आएगा 4 गुणा दस की घात माइनस तीन। ठीक है, तो भैया NO2 के रेस्पेक्ट में या NO2 के जो अपीयरेंस की रेट है, ठीक है, वो तो मेरे पास आई four into ten to the power minus three. तो ऐसा कोई ऑप्शन है क्या, the rate of appearance of NO2 चार गुणा दस की घात माइनस तीन, ऐसा एक ही ऑप्शन है। फिर भी आगे देख लेते हैं, the rate of disappearance of N two O five, ये भी हम चेक कर ही लेते हैं। तो ये मेरे पास आएगा भैया minus half D N two O five by D T is equal to, ये आएगा भैया plus one by four D N O two by D T, ठीक है। तो ये कैंसिल हुआ, ये दो बार कैंसिल होगा, तो हमारे पास जो है ये कितना आया, रेट ऑफ डिसअपीयरेंस, यानी यही चीज पूछ रहा है। और ये वाली वैल्यू जो है वो मेरे पास कितनी है, चार गुणा दस की घात माइनस तीन, तो ये जो है इसके रेट ऑफ डिसअपीयरेंस, इसकी जो है वो रेट ऑफ फॉर्मेशन से क्या आ रही है, आधी आ रही है, तो ये वाली वैल्यू आएगी दो गुणा दस की घात माइनस तीन। और भैया इस ऑप्शन में दोनों चीजें मैच कर रही है, इसका मतलब fourth option is correct. Next question की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है भैया क्वेश्चन नंबर 29, आपके एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है as it is. The half life for radioactive decay of carbon 14 is 5730 years, ठीक है भैया, हाफ लाइफ दे दिया, तो एक काम करता हूं मैं पहले तो टी हाफ निकाल लेता हूं। टी हाफ दिया है कितना, 5730 ईयर्स, तो मैं यहां से के की वैल्यू निकाल सकता हूं 0.693 डिवाइड बाई कितना आ जाएगा 5730, ठीक। फिर आपको ये बोल रहा है कि भैया an archaeological artifact content would had only 80% of the carbon 14 found in a living tree. भैया उसमें जो 80% ही है कार्बन, यानी कि 20% क्या हो चुका है, डिकम्पोज हो चुका है। और अब आपको पूछा कि the age of the sample is, तो भैया आप देख लो कि कितने टाइम में जो 20% डिक्रीज हुआ है, तो जितने टाइम में 20% डिक्रीज हुआ वही उसकी क्या हो जाएगी, एज हो जाएगी। तो सीधा सा है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, क्योंकि radioactive decay first order reaction होती है, K T equal to two point three zero three, और यहाँ पर क्या आएगा log A naught by eighty, पहले 100 था अब 80% उसमें बच गया। यहाँ पर के की वैल्यू जो है वो 0.693 और डिवाइड बाई 5730, और ये टी बराबर दो पॉइंट तीन सौ तीन, और ये आ जाएगा लॉग, ये कितना आया भैया पांच बटे चार, और इसको सॉल्व करोगे तो टी की वैल्यू यहाँ से निकल के आएगी अप्रोक्सीमेटली 1845 साल, यानी कि option number second is correct. तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 30 देखिएगा क्या कह रहा है कि the question number 30 है भैया कि the incorrect, ये इनकरेक्ट है, ठीक है, the incorrect statement regarding order of reaction is, तो रिएक्शन के ऑर्डर के संदर्भ में जो है वो गलत स्टेटमेंट कौन सा है, order is not influenced by the stoichiometric coefficient of the reactant, ठीक है, कि ऑर्डर जो है वो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट पर डिपेंड नहीं करता है, ये तो ठीक बात है क्योंकि ऑर्डर जो है वो कैसा होता है, एक्सपेरिमेंटल होता है। Order of reaction is the sum of power to the concentration terms of reactant to expressed in the rate of reaction. जो रेट लो होता है उसमें जो भी कंसंट्रेशन टर्म होती है उनकी पावर का सम ही तो क्या है, ऑर्डर है, ये भी ठीक है। Order of reaction is always whole number, ये गलत है भैया। ऑर्डर जो है वो एक्सपेरिमेंटल वैल्यू होती है, वो कुछ भी हो सकती है, वो प्लस भी हो सकती है, माइनस, फ्रैक्शनल, जीरो, कुछ भी हो सकती है, ठीक है। Order can be determined by experiment only, ये ठीक है। तो गलत कौन सा है, थर्ड स्टेटमेंट जो है वो गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो भैया अपने पास है सेक्शन बी, इंटीजर सेक्शन, देखिएगा, स्टार्ट करते हैं। आपको ये बोल रहा है कि if D N S three by D T is thirty four gram per hour, ठीक है, ग्राम पर आवर में दिया है, यानी कि एक तरीके से rate of formation of ammonia दे रखा है और आपको जो है वो D H two by D T जो है वो उसकी वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है। यानी कि ये जो है वो हम अगर यहाँ पर नहीं दे रखा है तो हम ये चीज मान के चलेंगे कि यहाँ पर क्या है, साथ में माइनस है, rate of disappearance of hydrogen आपसे पूछा है। तो यहाँ पर मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि पहले तो इसको मैं मोल में बदल लेता हूँ, तो D N H three by D T, तो मोल में बदलूंगा तो ये हमारे पास कितना आएगा, टू मोल, और ये क्या आएगा, आवर इनवर्स, ठीक है, या टू मोलर या मोल पर लीटर आवर इनवर्स, ये हमारे पास ये जो है निकल के आएगा। अब जो है वो इस रिएक्शन के लिए मैं ऐसा लिखूंगा एन एच थ्री और हाइड्रोजन के बीच में रिलेशन है minus one by three D H two by D T is equal to one by two D N H three by D T, है ना। तो यहाँ पर डी एन एच थ्री जो है वो आपको दे रखा है कितना, टू, टू से टू क्या हो जाएगा कैंसिल, तो minus D H two by D T, ये हमारे पास कितना निकल के आएगा, ये आएगा थ्री, लेकिन ये तो किसमें है, मोल में है और आपको ग्राम पर आवर में ही पूछा है, तो इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा कितने, दो से, तो ये आएगा छह ग्राम आवर इनवर्स, है ना। तो आंसर में जो है वो कितना भरेंगे हम, जीरो सिक्स भरेंगे, ठीक है ना। तो ये है भैया question number first. Next question की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिएगा क्या कह रहा है आपको। ये बोल रहा है भैया consider a reaction A G plus B H is converting into product when concentration of both the reactant G and H are double. जब दोनों की कंसंट्रेशन को डबल कर दिया the rate increase by eight time. R proportional है भैया कंसंट्रेशन ऑफ G की पावर मान लो X और H की पावर जो है Y। अब इसको भी डबल कर दिया, इसको भी डबल कर दिया, तो रेट जो है ओवरऑल एट टाइम्स हो गई। When concentration of G is double keeping the concentration of H fix, इसको डबल कर दिया, तो अब आपको बोल रहा है रेट is double, तो इसको डबल करने पर रेट डबल हो गई। इसका मतलब ये है कि भैया G के रेस्पेक्ट में तो ऑर्डर कितना आएगा, वन आएगा। तो अब देखो इसको जो है मैं ऐसा बोल सकता हूँ R one is equal to G के रेस्पेक्ट में तो ऑर्डर वन है, है ना, तो X की वैल्यू तो निकाल ही चुके हैं हम, तो R one by R two is equal to, अब दोनों को डबल किया तो रेट जो है वो कितनी हो गई, आठ गुना हो गई, तो टू जी मतलब जी था, जी था हमारे पास, जी से जो है वो इसको कंसंट्रेशन को जी पहले था कितना कर दिया, टू जी कर दिया, इसकी पावर कितनी आएगी वन, ये एच था इसको कितना कर दिया टू एच कर दिया, इसकी पावर कितनी आएगी वाई, ठीक। और यहाँ पर रेट कितनी हो गई, आठ गुना हो गई जब दोनों को डबल किया, तो ये कैंसिल हुआ, तो यहाँ पर तो आएगा वन बाई एट, ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, तो ये आएगा वन बाई टू और यहाँ पर आएगा वन बाई टू की पावर कितनी आ जाएगी वाई, ये कैंसिल हुआ, तो हमारे पास आएगा भैया वन बाई फोर और one by four equal to one by two की पावर कितनी वाई, तो इसको मैं ऐसा बोल सकता हूँ वन बाई टू का square equal to one by two की पावर कितनी वाई, तो वाई इक्वल टू कितना निकल के आएगा, वाई इक्वल टू दो निकल के आएगा। तो अब आपको पूछा है द ओवरऑल ऑर्डर, तो एक्स की वैल्यू वन, वाई की वैल्यू दो, तो ओवरऑल ऑर्डर कितना आ गया, जीरो थ्री आ गया। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट आपके समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो भैया अगला क्वेश्चन जो है वो हमारे पास है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, देखिएगा आपको क्या कह रहा है। ये बोल रहा है straight line was obtained on plotting log 10 dx by dt versus log 10, एक तरीके से आपको दिया है a minus x की पावर n, ठीक है, with an intercept of log dx by dt axis 2.6021, तो the rate constant of reaction is, ठीक है, ये कोई nth order reaction हो सकती है। अब हमें ये पहचानना है कि भैया कौन सा ऑर्डर है रिएक्शन का। आपको एक ग्राफ दे रखा है और ग्राफ जो है वो ऐसा है कि log 10 और भैया dx by dt, change in concentration upon change in time, ठीक है, और दूसरी तरफ जो है वो आपको है log 10 और ये है भैया a minus x की पावर कितनी n, और आपको जो है वो एक ऐसा ग्राफ दे रखा है, ठीक है। अब आपको जो है ये बोल रखा है कि भैया ये जो इंटरसेप्ट है इसकी वैल्यू जो है वो है भैया 0.6021, ठीक है। हो सकता है ये ग्राफ नीचे की तरफ हो, है ना, नीचे की तरफ भी तो स्ट्रेट लाइन हो सकता है, तो वहां पर भी इंटरसेप्ट इतना ही है। बस हमें तो जो है पहले तो ऑर्डर पहचानेंगे, फिर जो है वो हम n की वैल्यू जो दर नियतांक है k उसकी वैल्यू बताएंगे। तो देखिएगा, तो भैया देखना यहाँ पर जो है वो dx by dt ये क्या है, change in concentration upon change in time, तो ये तो है रेट। कोई भी रिएक्शन है nth order की उसके लिए रेट जो है वो हम ऐसे लिखते हैं, मान लो कंसंट्रेशन जो है वो जितनी भी है अपने पास ए की कंसंट्रेशन की पावर n, ठीक है, किसी भी nth order reaction के लिए हम ये एक्सप्रेशन लिखेंगे। तो आर को जो है मैं ऐसा लिख रहा हूं, मान लो dx by dt, ठीक है, कोई रिएक्शन हो सकती है मेरे पास, है ना, तो dx by dt is equal to k, और जो है ये a क्या है, a है t time पर कंसंट्रेशन, तो इनिशियली मान लो कंसंट्रेशन a थी और t time आते आते कितनी बची, a note minus x बची, तो a minus x की पावर कितनी n, और दोनों तरफ लॉग ले लेता हूं तो ये मेरे पास आएगा log dx by dt is equal to log k plus n log, और ये क्या आ जाएगा a minus x. अब देखिएगा जो इंटरसेप्ट है ना वो किसको बता रहा है, log k को बता रहा है, तो यहां पर मेरे पास आएगा भैया जी log k is equal to point six zero two one, तो यहां से मैं निकालूंगा k की वैल्यू आएगी 10 की घात point six zero two one, तो यानी इसकी वैल्यू कितनी होती है, ये होती है 4। तो भैया मेरे पास जो आंसर आएगा कितना, 0 4। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन का सब समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 देखिएगा कि the half life period of a reaction become 16 times, ठीक है, when reactant concentration is held. जब क्रियाकारकों की सांद्रता आधी कर दी तो टी हाफ जो है वो 16 गुना हो गया। ये तो कंसेप्ट भैया हमने इसी पेपर में बार बार काम में लिया है। टी हाफ प्रोपोर्शनल होता है वन बाई ए नोट की पावर कितनी, एन माइनस वन बोल दो, या फिर बोल दो ए नोट की पावर कितनी, वन माइनस एन बोल दो, है कि नहीं। तो मैं बोलूंगा भैया T half one divide by T half two is equal to यहाँ पर तो आ जाएगा एन नोट वन और यहाँ पर आ जाएगा एन नोट टू की पावर कितनी हो जाएगी वन माइनस एन। तो अब जो है क्रियाकारकों की सांद्रता आधी करने पर ये कितना हो गया, ये सोलह गुना हो गया, यानी कि यहाँ तो हो जाएगा हमारे पास कितना वन बाई सिक्सटीन और यहाँ मेरे पास आएगा पहले मान लो एक था फिर जो आधी कर दी तो वन बाई टू हो जाएगा और पावर कितनी हो जाएगी वन माइनस एन हो जाएगा, है ना। तो इसको जो है वो मैं ऐसा लिख सकता हूँ, ध्यान से देखना कि वन बाई सिक्सटीन को मैं लिखूंगा वन बाई टू की पावर कितनी आ जाएगा फोर, है ना, और फिर जो है वो is equal to ये आ जाएगा टू की पावर कितनी वन माइनस एन, और इसको जो है मैं लिख सकता हूँ टू की पावर माइनस का फोर, ठीक है, is equal to to की पावर जो है वन माइनस एन, तो दोनों बराबर कर देते हैं, minus four is equal to this, तो एन की वैल्यू जो है वो निकल के आ जाएगी हमारे पास कितनी जीरो फाइव, ये हमारे पास जो है वो एन की वैल्यू निकल के आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया क्वेश्चन नंबर फाइव, देखिएगा क्या कह रहा है। ये कह रहा है कि for the decomposition of H I at thousand kelvin reaction आपको दी है, following data were obtained, the order of reaction is. भैया देखना ये चेंज कितना हुआ, चेंज इन कंसंट्रेशन पॉइंट वन, और यहाँ पर है भैया rate of decomposition of H I, H I के टूटने के लिए जो रेट है वो आपको इतनी दे रखी है, है ना। तो अब आपको पूछा है कि भैया ये ऑर्डर कौन सा होगा, तो मैं ऐसे बोलूंगा आर is equal to देखो के, और ये एच आई की कंसंट्रेशन के रेस्पेक्ट में ऑर्डर पूछा है कौन सा, एक्स पूछा है आपको, है ना। तो देखिएगा तो भैया इनमें आप कोई भी दो कंसंट्रेशन ले सकते हो, जैसे मैं मान लो ये वाले दोनों लेता हूं, तो यहाँ पर रेट पहले वाले में कितनी है दो पॉइंट सात पांच गुणा दस की घात माइनस आठ है, और ये के और एच आई की कंसंट्रेशन इसके रेस्पेक्ट में है पॉइंट वन की पावर कितनी एक्स, इसको बोल देता हूँ इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक। फिर सेकंड में जो है वो रेट दे दी ग्यारह गुणा दस की घात माइनस आठ बराबर के, और यहाँ पर है मेरे पास कितना पॉइंट दो और ऑर्डर है कितना एक्स, ये हो गई इक्वेशन नंबर सेकंड। तो मैं काम करता हूँ फर्स्ट बाय सेकंड कर देता हूँ, तो equation number first divide by second, तो ये तो सब कुछ कैंसिल हो जाएगा, मेरे पास आएगा भैया जी दो पॉइंट सात पांच डिवाइड बाय ग्यारह और दूसरी तरफ आएगा पॉइंट एक बटे पॉइंट दो और पावर कितनी आ जाएगी एक्स। तो यहाँ से सॉल्व करोगे तो एक्स की वैल्यू हमारे पास निकल के आएगी कितनी दो। ये सेकंड ऑर्डर रिएक्शन होगी किसके रेस्पेक्ट में, एच आई के रेस्पेक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो भैया अगला क्वेश्चन है अपने पास क्वेश्चन नंबर सिक्स, देखिएगा क्या कह रहा है कि if the rate of reaction is two point six into ten to the power minus three mole litre inverse second inverse at fifty degree and seven point zero two into ten to the power minus two at eighty degree, ठीक है भैया रेट ऑफ रिएक्शन आपको दे रखी है, रेट ऑफ रिएक्शन, और दूसरा ये वाली जो रेट है ये तो है पचास पर और ये वाली रेट है कितने पर, अस्सी पर, ठीक है। What will be the temperature coefficient of the reaction? Temperature coefficient निकालने के लिए आपको रिलेशन पता होना चाहिए भैया, K two by K one is equal to mu और ये आ जाएगा T two minus T one by कितना टेन, ठीक। तो के टू की वैल्यू तो दे रखी है भैया सात पॉइंट जीरो टू गुणा दस की घात माइनस का कितना दो, और ये आपको दे रखा है दो पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस का कितना तीन, और म्यू की वैल्यू पूछी है, T two minus T one कितना हो जाएगा तीस, और तीस बटे दस बोले तो कितना तीन। तो यहाँ से जो है वो आपको किसकी वैल्यू निकालनी है, म्यू की वैल्यू निकालनी है। तो भैया यहाँ से जो है वो इसको सॉल्व कर लेता हूँ, तो ये कितना आएगा दस की घात माइनस एक, तो ये चला जाएगा ऊपर सत्तर पॉइंट दो गुणा दो पॉइंट छः, और यहाँ पर नीचे आ जाएगा हमारे पास कितना म्यू की पावर तीन। सॉल्व करोगे तो म्यू निकल के आएगा हमारे पास कितना भैया तीन निकल के आएगा। तो ये है भैया अपने पास question number six. Next question की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिएगा सात। सात नंबर क्वेश्चन बोल रहा है energy of activation for the reversible reaction is six kilo calorie, ठीक है। फॉरवर्ड रिएक्शन की enthalpy of reaction is this, the energy of activation backward. तो एक्टिवेशन एनर्जी और डेल्टा एच में रिलेशन होता है, delta H equal to E A forward minus होता है भैया ई ए बैकवर्ड, ठीक है। तो डेल्टा एच आपको दे रखा है कितना तीन, और ई ए फॉरवर्ड आपको दे रखा है कितना छह, ठीक है। और फिर जो है वो आपको जो है वो क्या पूछा है, ई ए बैकवर्ड पूछा है, तो सीधा सा है यहाँ से जो है वो हम ई ए बैकवर्ड निकाल सकते हैं, कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा भैया नाइन, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला है question number eight. Question number eight जो है वो आपको क्या बोल रहा है, देखिएगा कि a reaction occurs in n parallel path for each path having energy of activation as E, 2E, 3E, NE, ठीक है, and rate constant is K, 2K, 3K and NK respectively. If E average is 3E then N is। देखो जी कि हमारे पास कंडीशन ऐसी है कि जो पैरेलल रिएक्शन होती है उसके लिए जो है वो ई एवरेज ये निकालने का तरीका होता है भैया अपने पास E A one K one plus E A two K two plus E A three K three, और ये चलता जाएगा डिवाइड बाय नीचे आ जाएगा भैया K one plus K two plus K three से, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के कई तरीके हैं। ई एवरेज आपको दे रखा है कितना थ्री ई, तो पहले ई ए वन दे रखा है कितना ई, और ये कितना आ जाएगा के, फिर जो है यहाँ पर जो है वो टू ई और ये कितना हो जाएगा फोर ई, और ये कितना हो जाएगा के, फिर जो है ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइन ई और ये हो जाएगा कितना के, ठीक है। फिर इसके बाद में जो है वो कितना हो जाएगा, आगे से आगे जो है ये चलता चला जाएगा, ठीक है ना। तो ये लास्ट में होगा भैया एन स्क्वायर और ये हो जाएगा ई के डिवाइड बाय नीचे आएगा देखो जरा कि k plus two K plus three K, K plus two K plus three K और अप टू ये चलता जा, चला जाएगा क्या एन के। तो यहाँ से जो है वो अपने पास जो ई के की वैल्यू क्या आ रही है, एक तरीके से कॉमन आ रही है, तो थ्री, और नीचे जो है वो के की वैल्यू कॉमन आ रही है तो ई अपॉन के, ठीक है। और अंदर तो हमारे पास बच रहा है भैया वन अंदर हमारे पास बच रहा है one plus four plus nine, और यह कहाँ तक चला गया भैया, एन स्क्वायर तक चला गया। नीचे हमारे पास आ रहा है one plus two plus three, और ये जो है वो कहाँ तक चला जाएगा, ये एन तक चला जाएगा। ई से ई जो है वो हमारे पास क्या हो गया, कैंसिल हो गया। अब आपको जो है क्या पूछा है, एन की वैल्यू पूछी है, ठीक है ना। तो भैया एन की वैल्यू, अच्छा यहाँ पर ऊपर जो है वो क्या है, ई के कॉमन आया था ना, ई के, ई के, तो के से के भी क्या हो गया, कैंसिल हो गया। अब एक चीज देखो, आप इसको जो है वो ओपन कर सकते हो, ठीक है, या तो इसको ऐसे कर लो, इसको ओपन करके जो है वो एन की वैल्यू निकाल लो, या दूसरा तरीका जो है वो आप ऐसे भी ले सकते हो, क्योंकि हमें पता है एवरेज कितना निकालना है, तीन निकालना है। तो पहले जो है मैंने एक स्टेप दो स्टेप रखा, चेक किया एवरेज तीन आता है कि नहीं आता है। जैसे एग्जांपल, या तो देखो इस इक्वेशन को ओपन कर लो। दूसरा एक तरीका और ये भी है कि ई एवरेज मुझे पता है, ई एवरेज मुझे कितना करना है, थ्री ई करना है, ठीक है। तो एन की वैल्यू मान लो दो स्टेप है, तो दो स्टेप है तो मैं यहाँ पर दो तक लेता हूं, तो ये मेरे पास आ जाएगा E K plus four E K divide by नीचे आ जाएगा थ्री के, ठीक है। तो ये तो कैंसिल हुआ, ई से ई, के से के जो है वो सब कैंसिल हो जाएगा। तो चेक करते हैं ये कितना आ रहा है, ये फाइव बाई थ्री आ रहा है, तो फाइव बाई थ्री तो नहीं आता क्योंकि तीन लेके आना है। तीन स्टेप में चेक करते हैं, तो तीन स्टेप में चेक करूंगा तो मेरे पास आएगा E K plus four E K plus nine E K और डिवाइड बाय टोटल नीचे हमारे पास कितना हो जाएगा सिक्स के, ठीक है। तो चेक करते हैं ई से ई कॉमन आके कैंसिल, के से के क्या हो गया कैंसिल, तो वन प्लस फोर कितना हो गया फाइव, फाइव और नाइन जो है वो अपने पास कितना हो रहा है फोर्टीन बाई सिक्स आ रहा है, तो ये भी भैया थ्री नहीं आ रहा। तो चार स्टेप चेक करके देखते हैं, तो ये हमारे पास आ जाएगा भैया E K plus four E K plus nine E K plus ये कितना आ जाएगा सिक्सटीन ई के और प्लस नीचे कितना आ जाएगा दस के आ जाएगा, क्योंकि K two K three K four K है ना। तो इसको सॉल्व करके देखते हैं, तो ये हमारे पास आ रहा है one plus four plus nine plus कितना सोलह डिवाइड बाई कितना टेन, तो ये दस और कितना छब्बीस, छब्बीस और चार तीस, तीस बटे दस बोले तो कितना आ रहा है तीन आ रहा है। तो एवरेज जो वो तीन ही आना चाहिए था, है ना। तो इसका मतलब एन की वैल्यू कितनी हो सकती है, एन की वैल्यू जो है वो चार हो सकती है। तो इस क्वेश्चन को दोनों तरीके से सॉल्व किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा। आपको ये बोल रहा है the half life of two parallel path reaction four and twelve hour respectively, the average life for the decay of A is. तो ए के लिए जो है वो एवरेज लाइफ जो है वो कितनी होगी, एवरेज लाइफ बोले तो 63% जो है पार्ट कंप्लीट हो जाए लगभग, तो एवरेज लाइफ निकल के आती है। तो यहाँ से देख लो ये जो है वो दोनों के दोनों फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, और अगर मैं ए का जो है वो टी हाफ निकालूं, है ना, तो T half is equal to हम बोलते हैं जी point six nine three by K, है ना। तो अब अगर मैं इसके लिए के वन और इसके लिए के टू बोलूं तो के is equal to हमारे पास आता है K one plus K two. तो यहां से मैं ऐसा लिख सकता हूं point six nine three upon T half is equal to point six nine three upon T half one, ठीक है, plus point six nine three upon T half two.
ऐसा ही होएगा, है ना। तो ये तो कैंसिल हुआ, सॉरी, तो one by T half is equal to one by T half one, एक का तो कितना है चार घंटे, एक का कितना है बारह घंटे, ठीक है। तो मेरे पास एक तरीके से यहाँ से जो क्या निकल के आ रहा है, टी हाफ निकल के आ रहा है। अब इसी टी हाफ को मेरे को एवरेज एज में बदलना है, देखिएगा। तो भैया यहाँ से जो इसको हम सॉल्व करें तो ये मेरे पास निकल के आएगा टी हाफ इक्वल टू कितना, थ्री आवर। अब आपको पूछ रहा है कि भैया इस रिएक्शन का टी एवरेज कितना होगा, तो टी एवरेज और टी हाफ में रिलेशन होता है T average equal to one point four four times of T half, ठीक है। तो टी एवरेज अगर निकालना हो तो इससे मल्टीप्लाई कर दो, तो ऑप्शन जो है वो, अच्छा आपको पूछ रहा है द एवरेज हाफ लाइफ, आपको एवरेज लाइफ नहीं पूछ रहा है, द एवरेज हाफ लाइफ पूछ रहा है। तो ये जो आया है अपने पास ये क्या है, ये एवरेज हाफ लाइफ ही तो है, एक ही एवरेज हाफ लाइफ हो जाएगी कितनी, थ्री आवर, ठीक है ना। तो आंसर आ गया कितना, थ्री। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास, तो लास्ट क्वेश्चन जो है वो है भैया the following reaction was carried out in water, ठीक है। The initial concentration of I minus is point two five mole per litre and the concentration after ten minute was point two three mole per litre. देखो जी कि आपको आई माइनस की कंसंट्रेशन दे रखी है कि पहले तो इनिशियली कितनी है पॉइंट टू फाइव, फिर कितनी कर दी पॉइंट टू थ्री कर दी। तो मैं काम करता हूं माइनस का D I minus Y D T, ये चीज निकाल लेता हूं। तो चेंज इन कंसंट्रेशन, तो चेंज इन कंसंट्रेशन हमारे पास कितना आएगा, ये आ जाएगा पॉइंट जीरो टू डिवाइड बाय कितना टेन, ठीक है, मिनट में तो इतना ही आएगा। तो कहने का मतलब ये हो गया हमारे पास आ गया भैया दो गुणा दस की घात माइनस का तीन, ठीक है। फिर आपको ये बोल रखा है कि the rate of disappearance of I minus is Y into ten to the power minus three. तो आई माइनस के लिए रेट ऑफ डिसअपीयरेंस, तो ये जो मैंने निकाला है ये क्या है, रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ही है। तो यानी कि y की वैल्यू तो मेरे पास निकल के आ गई कितनी, दो। फिर आपको बोल रहा है and rate of appearance of I two, ठीक है, और आई टू के प्रकट होने की दर, तो आई टू के लिए जो मैं ऐसा लिखूंगा कि minus one by two D I minus divide by D T is equal to plus D I two divide by कितना डी टी। और ये वाली वैल्यू जो है वो आपको दे रखी है कितनी है, two into ten to power minus three. तो मेरे पास जो है वो D I two by D T ये हमारे पास निकल के आ जाएगा। देखो टू से टू क्या हो गया कैंसिल, तो one into ten to power minus three. तो कहने का मतलब है कि x की जो वैल्यू है तो x इक्वल टू निकल के आएगा कितना one. Then what is the sum of x and y, तो भैया x प्लस वाई हमारे पास कितना निकल के आएगा तीन। तो आंसर है कितना तीन। तो ये था भैया आपका पेपर। उम्मीद करते हैं आपने पेपर अच्छा किया होगा। पूरा पेपर एनसीईआरटी बेस्ड था, ठीक है, कहीं पर जो है वो कोई भी ऐसे नहीं है। रेडियो एक्टिविटी का छोटा सा पोर्शन है तो आपको पता है JEE में रेडियो एक्टिविटी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बाकी आपका जो भी स्कोर रहा हो आप कमेंट बॉक्स में बिल्कुल जरूर लिखिएगा। CLC के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.